Hello everyone and welcome to digital marketing course by WS Cube Tech. Myself Umar Taskeer. Guys main digital marketing सीखने से पहले बहुत सारी चीज़ें हम लोग इस कोर्स में सीखेंगे, बहुत सारे मॉड्यूल्स हैं, बहुत सारी एडवांस टेक्निक सीखेंगे कि आखिर digital marketing क्या होती है, किस तरीके से हम करते हैं digital marketing, paid digital marketing क्या होती है, नॉन पेड digital marketing क्या होती है। बहुत सारी चीज़ें जो है हम लोग इस पर्टिकुलर कोर्स में कवर करने वाले हैं, बहुत ज़्यादा चीज़ें सीखने वाले हैं। इसके बाद हम लोग इसका प्रैक्टिकल इंप्लीमेंटेशन देखेंगे, देखेंगे कि हम लोग digital marketing की आज के टाइम में जॉब के पॉइंट ऑफ व्यू से क्या रिक्वायरमेंट है, अगर हमारे पास digital marketing की स्किल है तो किस तरीके से हम अर्न कर सकते हैं, किस तरीके से अलग-अलग जॉब्स हैं, कौन सी कंपनीज हैं जो digital marketing के लिए हायरिंग करती हैं। ऐसे बहुत सारी चीज़ें जो हम लोग इस पर्टिकुलर कोर्स में सीखने वाले हैं और समझने वाले हैं। गाइस बट कोर्स के मेन कंटेंट को स्टार्ट करने से पहले, यानी कि मेन जो हमारे मॉड्यूल्स हैं, जो कोर्स कंटेंट है, उसको स्टार्ट करने से पहले थोड़ा सा हम लोग एक बार कोर्स के स्ट्रक्चर को समझ लें कि आखिर इस कोर्स में कितने मॉड्यूल्स होंगे और उन मॉड्यूल्स में क्या-क्या चीज़ें होंगी, और भी बहुत सारी चीज़ें जो इस कोर्स से रिलेटेड है, जैसे नोट्स हैं, क्विजेस हैं, असाइनमेंट्स हैं, वो किस तरीके से आपको मिलेंगे। तो इन सारी चीज़ों की भी हम लोग इन्फॉर्मेशन ले लेते हैं। तो गाइज ये हमारा जो पहला वीडियो है ये इंट्रोडक्टरी वीडियो है। यहाँ पर हम लोग इसी चीज़ की बात करने वाले हैं कि ये जो कोर्स है digital marketing का जो फाउंडेशन कोर्स है, ये बिल्कुल हम लोग जीरो लेवल से स्टार्ट करने वाले हैं। अगर आपको कोई भी नॉलेज नहीं है, बिल्कुल भी नॉलेज नहीं है digital marketing के बारे में, तो कोई भी परेशान होने की जरूरत नहीं, क्योंकि हम लोग बिल्कुल ही बेसिक से, बिल्कुल digital marketing की डेफिनेशन से स्टार्ट करेंगे और बहुत ही अच्छे एडवांस और जो प्रैक्टिकली इंप्लीमेंट होने वाले कॉन्सेप्ट्स हैं उन सभी को कवर करेंगे। तो बहुत ही डिटेल्ड कोर्स है ये और सा-, पूरा का पूरा कोर्स ये मॉड्यूल्स में डिवाइडेड है। सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि इस कोर्स में कौन-कौन से मॉड्यूल्स हैं और किस तरीके से ये काम करेंगे। सो गाइज अगर हम बात करें मॉड्यूल्स की, तो इस कोर्स के स्ट्रक्चर को 10 मॉड्यूल्स में डिवाइड किया गया है, 10 मॉड्यूल्स में। तो गाइज मॉड्यूल्स को हम यहाँ पर ये समझ सकते हैं कि मॉड्यूल्स हमारे चैप्टर्स हैं और हर मॉड्यूल के अंदर हम लोग कुछ सेट ऑफ वीडियोस देखेंगे। वो वीडियोस टॉपिक वाइज वीडियोस होते हैं, राइट। तो 10 मॉड्यूल्स होंगे, हर मॉड्यूल के अंदर हमारे पास कुछ सेट ऑफ वीडियोस होंगे, राइट। तो यहाँ पर आप देखो तो जैसे 10 मॉड्यूल्स हैं, तो ये digital marketing के कोर्स में ये first, second, third, fourth, fifth और उसके बाद यहाँ पर हम लोग देखें तो sixth, seventh, eighth and ninth and tenth, 10 ये हमारे मॉड्यूल्स हैं। अब ये मॉड्यूल्स हमारे कौन-कौन से हैं? पहला है हमारा इंट्रोडक्शन टू digital marketing. यहाँ पर हम बेसिक समझने वाले हैं, बहुत ही सिंपल लैंग्वेज में digital marketing क्या होती है, ये किस तरीके से जो हमारी ट्रेडिशनल मार्केटिंग है, नॉर्मल जो हमारी मार्केटिंग होती है उससे किस तरीके से अलग है, आज के टाइम में इसका स्कोप क्या है, फ्यूचर क्या है, 2020 में इसका फ्यूचर क्या है और 2020 के बाद इसका फ्यूचर क्या है। तो इन सारी चीज़ों को हम लोग कवर करेंगे। ये जो हमारा बेसिक फर्स्ट वाला मॉड्यूल है इंट्रोडक्शन टू digital marketing, इसमें और इसमें ये सारे वीडियोस आपको मिलेंगे। देन सेकंड मॉड्यूल में हम लोग बात करेंगे वर्डप्रेस के बारे में। गाइस वर्डप्रेस बहुत ही इंपॉर्टेंट है। द रीजन इज कि जब कभी भी हम digital marketing की बात करते हैं या आप डिजिटलाइजेशन की ही बात कर लो, आप कई बार इस वर्ड को सुनते होंगे कि हमें अपने बिजनेस का डिजिटलाइजेशन करना है। तो जब कभी भी वर्ड यूज होता है डिजिटलाइजेशन, हमारे दिमाग में सबसे पहले क्या चीज आती है कि हमारे बिजनेस की एक वेबसाइट होनी चाहिए। अब वेबसाइट बनाने के अलग-अलग तरीके हैं भाई, आपको वेब डेवलपर भी होना सक-, पड़ सकता है वेबसाइट बनाने के लिए। अगर आप बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड वेबसाइट बनाना चाहते हो तो आपको वेब डेवलपर होना पड़ सकता है। अगर आपको कोडिंग की और वो सब जो टेक्निकल कॉम्प्लेक्सिटीज होती हैं उनकी अगर आपको नॉलेज नहीं है, आप बड़े ईजी तरीके से जो है वेबसाइट क्रिएट करना चाहते हो तो आपके पास एक ऐसा प्लेटफॉर्म होता है, एक ऐसा टूल होता है। अभी बहुत ज्यादा आप इस पे ध्यान ना दें क्योंकि मैं केवल अभी आपको मॉड्यूल्स बता रहा हूँ। ये सारी चीजें एक-एक करके हम लोग अलग-अलग वीडियोस में बहुत सारी, अ, चीजें कवर करेंगे। तो अभी आप ये मत सोचो कि यहाँ पर ये वर्डप्रेस क्या लिखा है। अभी हम लोग ये समझते हैं कि इस मॉड्यूल में बेसिकली हम लोग एक वेबसाइट बनाना सीखेंगे, क्योंकि जब हम digital marketing की बात करें, जब हम डिजिटलाइजेशन की बात करें, तो ऐसा नहीं कि डिजिटलाइजेशन या digital marketing हमारे बिजनेस की बिना किसी वेबसाइट की हो जाएगी। तो जो पहला स्टेप होता है वो होता है वेबसाइट, यानी हमारे पास वेबसाइट होनी चाहिए। अब वेबसाइट बनाने के लिए भाई हम तो, अ, नॉर्मल बंदे हैं या हमारे पास कोई टेक्निकल नॉलेज नहीं या पर प्रोग्रामिंग नॉलेज नहीं, हम मार्केटिंग के हैं, हम कोई बिजनेसमैन हैं, हम कोई आर्ट्स के स्टूडेंट हैं, मान लेते हैं आर्ट्स के स्टूडेंट, आपके पास आर्ट्स के सब्जेक्ट हैं, इन दैट केस ऑल्सो आप वेबसाइट बनाना सीख सकते हैं। ऐसा नहीं है कि उसके लिए आपको कोडिंग सीखने की जरूरत होगी, राइट। ऐसा नहीं कि कोडिंग या वेब डेवलपमेंट हमें सीखने की जरूरत होगी। तो वर्डप्रेस हमें वो फैसिलिटी प्रोवाइड करता है। वर्डप्रेस एक ऐसा टूल है, एक ऐसा सॉफ्टवेयर आप समझ लो, एक ऐसा मीडियम है जो हमें बड़ी ही ईजी तरीके से वेबसाइट बनाने में हेल्प करता है। हम लोग देखेंगे आगे आने वाले वीडियोस में किस तरीके से हम वर्डप्रेस के थ्रू वेबसाइट बना सकते हैं। उसके बाद हम सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन सीखेंगे। सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन हम ये सीखते हैं कि गूगल के ऊपर कोई भी अगर कुछ क्वेरी करता है, आप लोगों को भी बहुत सारे, अ, क्वेश्चंस रहते होंगे, बहुत सारे डाउट्स रहते होंगे, आप सीधे जाते हो कि गूगल के ऊपर जाते हो और गूगल के ऊपर अपनी प्रॉब्लम वहां पर टाइप करते हो, अपनी क्वेरी वहां पर टाइप करते हो। जब आप अपनी क्वेरी वहां पर टाइप करते हो तो क्या होता है, बड़े सारे रिजल्ट्स आपको दिखाई देते हैं, गूगल बहुत सारे आपको रिजल्ट दे देता है। अब आप क्या चाहते हो कि आपका बिजनेस उस रिजल्ट में टॉप पे दिखे। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे कि कोई अगर सर्च कर रहा है best coaching for IAS exam in Delhi, एक एग्जाम्पल, भाई बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जो सर्च करते होंगे, तो कोई अगर सर्च कर रहा है best IAS coaching for, uh, best coaching for IAS in Delhi, तो अगर कोई कोचिंग जो आपकी है तो आप क्या चाहोगे कि गूगल में वो ऊपर दिखाई दे, राइट। तो जो गूगल में रैंकिंग, जो वो रैंकिंग्स होती हैं, वो जो रिजल्ट दिखते हैं, उनमें अगर हम अपनी वेबसाइट को टॉप पे दिखाना चाहते हैं तो उसके लिए हमें बड़ी सारी चीजें करनी पड़ती हैं, बड़े सारे एफर्ट्स करने पड़ते हैं। वो सारी चीजें, वो सारी एक्टिविटीज जो हम अपनी वेबसाइट को गूगल में टॉप पे दिखाना चाहते हैं, वो सारी एक्टिविटीज सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन में हम लोग सीखते हैं कि सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन हम किस तरीके से करते हैं। Then social media optimization, social media optimization क्या है कि हमारी जो सोशल मीडिया की प्रोफाइल्स है, हमारी जो फेसबुक है, हमारा जो लिंक्डइन है, हमारा जो ट्विटर है, हमारा जो इंस्टाग्राम है, वो हमारे बिजनेस को रिप्रेजेंट करना चाहिए। प्रॉपर वहाँ पे पोस्ट जानी चाहिए, प्रॉपर जो वहाँ पर डिटेल्स ज़रूरी हैं वहाँ पर मेंशन होनी चाहिए, वहाँ पर चैट का सपोर्ट होना चाहिए। कोई अगर आता है फेसबुक के ऊपर हमसे चैट करना चाहता है तो वहाँ पर चैट का सिस्टम डेवलप्ड है या नहीं है, तो ये सारी चीज़ें हमारी कवर होती हैं सोशल मीडिया ऑप्टिमाइजेशन में। उसके बाद हम लोग सीखेंगे फेसबुक एड्स किस तरीके से रन करते हैं। गाइस आप लोगों ने देखा होगा कि कभी भी आप अपने फेसबुक के ऊपर ब्राउज कर रहे होते हैं, नहीं फेसबुक नॉर्मली आप चला रहे होगे तो बीच-बीच में आपको बड़े सारे एड्स दिखाई देते हैं, स्पॉन्सर्ड लिखा होता है उसके ऊपर, वो बड़े सारे एड्स होते हैं। तो किस तरीके से हम आप अपने बिजनेस का एड वहां पर शो कर सकते हैं, यानी किसी दूसरे की फीड में जो हम स्क्रॉल करते हैं जब फेसबुक में तो हम उसे फीड बोलते हैं, तो किसी दूसरे की फीड में या फेसबुक में दूसरे पर्सन के सामने हम किस तरीके से अपना ऐड दिखा सकते हैं, अपने बिजनेस का ऐड दिखा सकते हैं। तो इस चीज को हम लोग फेसबुक एड्स में सीखेंगे। उसके बाद सेम गूगल एड्स में आप लोग देखते होंगे कि जब कभी भी आप अभी भी अगर आप जाओगे और इस चीज़ को सर्च करोगे तो आप देखोगे कि जैसे गूगल के ऊपर आप कुछ भी सर्च करें, जैसे आपने सर्च किया best coaching, best coachings in Delhi, ये चीज़ आपने सर्च करी तो आप देखोगे कि बड़े सारे रिजल्ट्स आते हैं। उनमें कुछ टॉप पे आपको रिजल्ट दिखता होगा जिसमें लिखा होता है छोटा सा ऐड, ऐड ऐड करके छोटा सा लिखा रहता है, तो वो होते हैं हमारे पेड एड्स, यानी वो गूगल के थ्रू रन होते हैं। तो अगर हमारा कोई बिजनेस है तो हम भी अपना ऐड उस तरीके से वहां पर शो करा सकते हैं। तो ये सारी जो चीजें हैं ये हम गूगल एड्स में सीखेंगे। हम कंटेंट मार्केटिंग सीखेंगे, किस तरीके से कंटेंट हम प्रिपेयर करते हैं, किस तरीके से कंटेंट बनाते हैं, क्योंकि हर जगह हमें कंटेंट की जरूरत पड़ेगी। इस बात को इस तरीके से समझते हैं, जैसे आपको सोशल मीडिया पे कोई पोस्ट करनी है, तो कोई पोस्ट करनी है तो पोस्ट के साथ आपके पोस्ट के लिए आपके साथ आपके पास जो है इमेज होनी चाहिए, इमेज के साथ आपके पास कुछ कंटेंट होना चाहिए। तो वो इमेज का होना, वो कंटेंट का होना, कैसा इमेज चाहिए वहां पर, कैसा वहां पर कंटेंट चाहिए, ये सारी चीजें हमारी किस चीज से कवर होंगी, कंटेंट मार्केटिंग से। तो हमें इस बात को समझना पड़ेगा कि हमें अपनी सोशल मीडिया के ऊपर किस टाइप का कंटेंट डालना है, जिसको पढ़ के, जिसको समझ के लोग इंप्रेस हो और हमारे बिजनेस से कांटेक्ट करें। हमारी वेबसाइट के ऊपर किस टाइप का कंटेंट होना चाहिए, अगर हम ब्लॉग लिख रहे हैं, आर्टिकल लिख रहे हैं, तो वो सारा कंटेंट हमारा किस तरीके का होना चाहिए। अगर हम हमारा कंटेंट जो हम वीडियो के फॉर्म में पब्लिश कर रहे हैं वो किस तरीके का होना चाहिए। तो ये सारी चीजें हमारी किस मॉड्यूल में कवर होती हैं गाइस, ये सारी हमारी चीजें जो है कंटेंट मार्केटिंग में कवर होती है। उसके बाद हम लोग सीखेंगे कि ब्लॉगिंग क्या होती है, किस तरीके से हम ब्लॉग बना सकते हैं, किस तरीके से आप ब्लॉग से अर्निंग कर सकते हो, वो सारी चीजें हम लोग ब्लॉगिंग वाले मॉड्यूल में कवर करेंगे, जो कि है हमारा मॉड्यूल नंबर एट।
उसके बाद नाइन्थ मॉड्यूल में हम लोग बात करेंगे ईमेल मार्केटिंग की। हम लोग समझेंगे ईमेल मार्केटिंग क्या होती है। आप लोग भी देखते होंगे कि बहुत सारे जो ईमेल्स हैं वो आपके इनबॉक्स में आते हैं, बहुत सारे प्रमोशनल ईमेल्स जो हैं वो आपके इनबॉक्स में आते हैं, बड़े सारे ऑफर्स के ईमेल जो हैं वो आपके इनबॉक्स में आते हैं। तो किस तरीके से हम उन ईमेल्स को क्रिएट कर सकते हैं, किस तरीके से उन ईमेल्स को सेंड करते हैं थ्रू डिफरेंट सॉफ्टवेयर्स, तो उन सारी सॉफ्टवेयर्स की ट्रेनिंग हम लोग इस पर्टिकुलर मॉड्यूल में लेंगे जो कि हमारा ईमेल मार्केटिंग का मॉड्यूल है। और उसके बाद हम लोग लेंगे फ्रीलांसिंग वाला मॉड्यूल, इसको हम लोग कवर करेंगे। गाइस फ्रीलांसिंग के मॉड्यूल में हम लोग क्या डिस्कस करने वाले हैं? गाइस जैसे आपने इतनी सारी चीजें सीखी, आपने गूगल एड्स चलाना सीखा, आपने फेसबुक एड्स चलाना सीखा, आपने एसईओ भी करना सीख लिया। अब आपको लगता है कि आपको इस फील्ड में कुछ अर्निंग करनी चाहिए। देखो अर्निंग के दो तरीके हैं, या तो आप खुद से अपना काम शुरू कर दो या आप किसी कंपनी में जाओ, इंटरव्यू दो और वहां पर आपको जॉब मिल जाए। तो दो तरीकों से आप अर्निंग कर सकते हो। हम बात कर रहे हैं फ्रीलांसिंग, यानी आपने चीजें सीख ली, अब ये चाहते हो आप कि आपको खुद कुछ क्लाइंट्स मिल जाएं, ठीक है, कुछ खुद आपको कुछ क्लाइंट्स मिल जाएं और उनके लिए आप काम करो। तो उन सारी चीजों की हम लोग बात करेंगे कि आखिर फ्रीलांसिंग क्या होती है, इसमें आपको किस तरीके से क्लाइंट्स मिल सकते हैं, क्योंकि चीजें तो आपने सीख ली, आपने गूगल एड्स चलाना सीख लिया, आपने कंटेंट मार्केटिंग सीख ली, अब कोई बिजनेस है जो आपसे कह रहा है कि भाई हमारे लिए गूगल एड्स चला दो, हम आपको कुछ इतना amount of money per month दे देंगे, तो दैट इज बेसिकली फ्रीलांसिंग. तो इस चीज के लिए आप किस तरीके से क्लाइंट से अप्रोच करते हैं, किस तरीके से प्रपोजल्स बनते हैं, किस तरीके से नेगोशिएशंस होते हैं, इन सारी चीजों को हम लोग डिस्कस करेंगे फ्रीलांसिंग वाले मॉड्यूल में। तो ये 10 मेजर मॉड्यूल्स हैं जो कि digital marketing में आपको आने चाहिए, राइट। उसके बाद जब आप और ज्यादा इस फील्ड में अपना करियर बनाने की सोचते हैं या और आगे पढ़ने की कोशिश करते हैं, तब आप इनमें से कोई एक स्पेशलाइज्ड मॉड्यूल्स पकड़ लेते हैं। ये बिल्कुल वैसे ही होता है जैसे कि आप फर्स्ट ईयर में क्या करते हैं, अगर डिग्री है तो फर्स्ट ईयर में हमें सारे सब्जेक्ट्स पढ़ाए जाते हैं। उसके बाद सेकेंड ईयर में जो हमारा मेन, जो जिसमें हम स्पेशलाइजेशन करना चाहते हैं, वो सब्जेक्ट्स हमारे हो जाते हैं। सेम चीज यहाँ पर भी है, जैसे शुरुआत में जब digital marketing आप सीखने जाते हैं तब आपको इन सारी चीजों के बारे में एक ओवरव्यू होना चाहिए, सब कुछ पता होना चाहिए कि एसईओ क्या होता है, गूगल एड्स क्या होता है, फेसबुक एड्स क्या होता है, ईमेल मार्केटिंग क्या होती है। उसके बाद आपका इंटरेस्ट किस फील्ड में है, आप किस फील्ड में जाना चाहते हैं, उसके हिसाब से फिर आप किसी एक चीज के ऊपर स्पेशलाइजेशन कर सकते हैं। बट स्पेशलाइजेशन वो बाद की बात है, उससे पहले आपको बेसिक्स स्ट्रॉन्ग करना होगा और समझना होगा कि आखिर ये digital marketing किस तरीके से काम करती है और ये जो सारे मॉड्यूल्स हैं इनका मतलब क्या है और ये सारे मॉड्यूल्स का ओवरव्यू क्या है, ये सारी चीजें किस तरीके से काम करती हैं। तो इन्हीं सारी चीजों को समझने में और एक्सपर्टाइज करने में आपको टाइम लग जाता है और उसके बाद आप मूव करते हो जब आप किसी एक इंडिविजुअल चीज को, इंडिविजुअल मॉड्यूल को, इंडिविजुअल सेक्शन को digital marketing के मास्टर करना चाहते हो। तो ये तो दस, दस वो मॉड्यूल्स हैं जो हम लोग कवर करेंगे, राइट, जो हम लोग आगे सीखेंगे, ठीक है। इस पूरे कोर्स में हम लोग जो समझने वाले हैं मॉड्यूल्स को वो ये है। अब और कोर्स किस तरीके से ये काम करेगा, तो गाइस यहाँ पर आपके पास कुछ क्विज क्वेश्चंस होंगे हर वीडियो के बाद, और इसकी इंपॉर्टेंस ये है ताकि जो भी आपने वीडियो में सीखा वो आपका रिवीजन हो जाए, वो आपकी नॉलेज टेस्ट हो जाए कि आप उस चीज़ को ग्रैस्प कर रहे हो कि नहीं। तो हर वीडियो के एंड में कुछ क्विजेज होंगी और उसके बाद हर मॉड्यूल के एंड में भी हमारे पास एक क्विज होगी। जैसे मैंने ये वाला मॉड्यूल आपको बताया कि जब ब्लॉगिंग का मॉड्यूल हम कंप्लीट कर लेंगे तो इस मॉड्यूल के एंड में, यानी कि जितने भी वीडियोस इस मॉड्यूल में होंगे उसके एंड में आपके पास क्विज होगी एक, और इसी के साथ आपके पास एक समरी भी होगी। समरी कह लें या हम आप इसको नोट्स कह सकते हैं। तो इस मॉड्यूल से रिलेटेड आपके पास कुछ नोट्स भी होंगे, कुछ रिटर्न नोट्स भी हम आपको देंगे और उसके बाद आपको कुछ असाइनमेंट्स भी मिलेंगे। असाइनमेंट्स हम कह दें या हम कह लें इनको टास्क। तो मॉड्यूल लेवल पे आपको तीन चीजें मिलेंगी, क्विज मिलेगी, समरी या नोट्स मिलेंगे और उसके बाद आपको यहाँ पर कुछ असाइनमेंट्स भी मिलेंगे, यानी कुछ टास्क मिलेंगे, कुछ होमवर्क टाइप का जो आपको करना पड़ेगा, तभी आप जो है परफेक्शन कर सकते हैं। क्योंकि this is purely practical thing, ये प्रैक्टिकल थिंग है, इसमें थ्योरी से काम नहीं चलेगा। बट फाउंडेशन बनाने के लिए जितनी थ्योरी की हमें जरूरत है उन सारी चीजों को हम लोग सीखेंगे स्टार्टिंग में, और उसके बाद सारी चीजों को हमें प्रैक्टिकली करना है। तो प्रैक्टिकली मैं आपको करके सिखाऊंगा, ठीक है, जो भी चीजें प्रैक्टिकली होती है वो सारी चीजें मैं करूंगा यहाँ पर, बट उसके साथ साथ आपको भी उनको प्रैक्टिस करना है। दैट उस पॉइंट ऑफ व्यू से यहाँ पर आप देख रहे हैं कि हमने असाइनमेंट्स के सेक्शन को ऐड किया है। तो at the end of each and every module there will be a summary for you, there will be assignment for you, ये मैंने बता दिया। सो गाइज ये जो है, ये वीडियो जो था वो इस पॉइंट ऑफ व्यू से था कि आपको पता चल जाए कि इस पूरे कोर्स में क्या-क्या होने वाला है। गाइज इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि आखिर digital marketing होती क्या है, यानी कि digital marketing की डेफिनेशन को समझने वाले हैं और एक और बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज को समझेंगे कि ये जो digital marketing है ये किस तरीके से हमारी ट्रेडिशनल मार्केटिंग से अलग है, यानी कि digital marketing जो आज के टाइम में आप बहुत ही नया वर्ड सुन रहे हैं, क्योंकि मार्केटिंग एक नया वर्ड नहीं है, बट इस मार्केटिंग वर्ड के आगे डिजिटल वर्ड लग गया है, तो किस तरीके से ये digital marketing जो हमारी ट्रेडिशनल मार्केटिंग है, नॉर्मल मार्केटिंग थी, कन्वेंशनल मार्केटिंग थी, उससे ये किस तरीके से अलग है। चलिए शुरू करते हैं और सबसे पहले हम लोग बात करते हैं कि आखिर digital marketing होती क्या है। सो गाइस digital marketing भी मार्केटिंग का ही एक सबसेट है। मार्केटिंग और digital marketing कोई अलग चीज नहीं है, मार्केटिंग का ही एक पार्ट है digital marketing. अब जो भी हम मार्केटिंग के एफर्ट्स, देखो मार्केटिंग क्या होती है, जब कभी भी अपने प्रोडक्ट को और सर्विसेज को हम प्रमोट करना चाहते हैं तो हम मार्केटिंग बेसिकली करते हैं। बट अगर हम वो मार्केटिंग थ्रू डिजिटल मीडियम करने लगे, through digital medium, then that is basically called as digital marketing. बड़ी सिंपल सी डेफिनेशन है कि अगर हमारी मार्केटिंग एफर्ट्स में जो भी हम मार्केटिंग कर रहे हैं, अगर हमारे मार्केटिंग एफर्ट्स में किसी भी तरीके से, अगर हमारे मार्केटिंग एफर्ट्स में इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस या इंटरनेट इन्वॉल्व हो जाए तो वो हमारी मार्केटिंग digital marketing हो जाती है। तो इसको और ज़्यादा क्लियर कर लेते हैं और अच्छे तरीके से समझते हैं कि आखिर digital marketing क्या होती है और एक्चुअली ये हमें, हमने जो इसको रियल लाइफ में एक्सपीरियंस किया है वो किस तरीके से एक्सपीरियंस किया। गाइस, आपने कई बार अपनी डे टू डे लाइफ में digital marketing को एक्सपीरियंस किया है, बट आपको पता नहीं है कि आप उस वक्त digital marketing को एक्सपीरियंस कर रहे हैं। तो यहाँ पर मैं आपको कुछ एग्जाम्पल्स दिखाता हूँ जो कि हमारे एग्जाम्पल्स हैं digital marketing से रिलेटेड। तो इन सारी चीज़ों को आप लोगों ने एक्सपीरियंस किया है, डे टू डे लाइफ में आपने ये सारे ही चीज़ों को एक्सपीरियंस किया है और करते रहे हैं और आगे भी करते रहेंगे। ठीक है, पहले भी किया है, अभी भी कर रहे होंगे और फ्यूचर में भी आप इन चीज़ों को एक्सपीरियंस करेंगे। तो गाइस मैं बता दूँ कि digital marketing क्या है। अगर आपके पास कोई वेबसाइट है और वो किसी एक कीवर्ड के ऊपर रैंक करती है, रैंक करने का मतलब जैसे मैंने पिछले वीडियो में आपको बताया था कि अगर आपकी कोई वेबसाइट है जो कि रिलेटेड है, मान लेते हैं ट्यूशन क्लासेस से, ट्यूशन क्लासेस से रिलेटेड आपकी वेबसाइट है और कोई यूजर जो है वो, अ, जाता है गूगल के ऊपर, वहां पर सर्च करता है ट्यूशन क्लासेस इन दिल्ली और आपकी वेबसाइट शो करती है ऊपर, राइट, रिजल्ट्स में आपकी वेबसाइट शो करती है, यानी आपकी वेबसाइट के रिजल्ट दिखते हैं। ये digital marketing है, राइट। तो ऐसी चीजें आपने कई बार एक्सपीरियंस की होगी। बहुत सारे केसेस में आप गूगल के ऊपर जाते हैं और वहां पर आप अपनी क्वेरी टाइप करते हैं। क्वेरी टाइप करने के बाद जो आपको रिजल्ट्स वहां पर शो होते हैं वो रिजल्ट्स थ्रू digital marketing ही शो होते हैं, वो रिजल्ट्स थ्रू एसईओ ही शो करते हैं, राइट। उसके बाद आप अमेज़न के ऊपर जाते हैं और अमेज़न के ऊपर एक और मैं रियल टाइम आपको एग्जांपल बताता हूँ। आप अमेज़न के ऊपर जाते हैं या किसी भी आप ई कॉमर्स वेबसाइट के ऊपर जाते हैं, अमेज़न मान लें, आप फ्लिपकार्ट मान लें, और वहां पर जाते हैं और किसी एक प्रोडक्ट को देखते हैं। जैसे आपको कोई प्रोडक्ट दिखा वहां पर और आपने उस प्रोडक्ट को देखा, उस प्रोडक्ट के ऊपर क्लिक किया, उसको ऐड टू कार्ट भी किया, लेकिन खरीदा नहीं, राइट। उस प्रोडक्ट को देखा, ऐड टू कार्ट किया, जो है बहुत सारी स्पेसिफिकेशन उस प्रोडक्ट की देखी और हो सकता है चेकआउट तक भी गए, यानी चेकआउट मतलब पेमेंट करने तक गए, बट पेमेंट नहीं किया और खरीदा नहीं, वहां से वापस आ गए, या आपके कार्ट में वो प्रोडक्ट आपने ड्रॉप कर दिया, ठीक है। थोड़ी देर बाद आप क्या देखते हैं कि अगर आप इंटरनेट पे कहीं भी जा रहे हैं या आप फेसबुक के ऊपर जा रहे हैं, आप पहले तो गए थे अमेज़न के ऊपर, अब आप पहुंच गए फेसबुक के ऊपर, तो वहां पर भी आपको सेम वही प्रोडक्ट, उसी प्रोडक्ट का ऐड दिखता है। तो किस तरीके से अमेज़न आपको फेसबुक के ऊपर ऐड दिखाता है, ये चीजें कई बार आपने एक्सपीरियंस करी होंगी रियल लाइफ में, बट ये सारी चीजें digital marketing का ही एग्जाम्पल हम लोग सीखेंगे आगे आने वाले वीडियोस में सीखेंगे, जब हम लोग थोड़ी सी एडवांस digital marketing सीखेंगे इसी कोर्स में, तो हम लोग इस चीज को सीखेंगे कि हमारे पास अगर ई कॉमर्स वेबसाइट है या हमारे क्लाइंट के पास अगर ई कॉमर्स वेबसाइट है या हम किसी कंपनी में काम करते हैं उनके पास अगर कोई ई कॉमर्स वेबसाइट है तो किस तरीके से हम इस चीज को कर सकते हैं। बट इस चीज को आपने भी एक्सपीरियंस किया होगा और यही digital marketing है। और एग्जाम्पल की हम लोग बात करते हैं कि जब कभी भी आप यूट्यूब के ऊपर जाते हैं और यूट्यूब में आप देखते हैं कि बहुत सारे वीडियोस आप देख रहे होते हैं अपने इंटरेस्ट के, साइड में आपको कुछ सजेस्टेड वीडियोस दिखाई देने लगते हैं। सजेस्टेड वीडियोस, वो जो सजेस्टेड वीडियोस आपको दिखाई दे रहे हैं that is digital marketing.
उसके बाद जैसे you watching any YouTube video and there is ad in between, this is digital marketing. कई बार आपने क्या एक्सपीरियंस किया होगा कि आप कोई यूट्यूब वीडियो देख रहे हैं, राइट, कोई यूट्यूब वीडियो आप देख रहे हैं, उसमें बीच में आप देखते होंगे कि आपको जो है कुछ एड्स दिखाई देते हैं, या आपको स्टार्टिंग में एक ऐड दिखाई देता है जो बोलता है कि पांच, अ, सेकंड के बाद आप इस ऐड को स्किप कर सकते हैं। तो वो जो आप ऐड देख रहे हैं, जो एडवर्टाइजर वहां पर वो आपके वीडियो के ऊपर ऐड दिखा रहा है, जिस भी वीडियो को आप देख रहे हैं उसके ऊपर ऐड दिखा रहा है, that is through digital marketing. वो गूगल एड्स के थ्रू रन होता है। तो उसको भी हम लोग देखेंगे प्रैक्टिकली किस तरीके से हम इस टाइप के एड्स रन कर सकते हैं, मतलब हम अपना एड्स दूसरों के वीडियोस में शो करा सकते हैं। तो इन सारी चीजों को हम लोग देखेंगे। ये चीजें आपने भी एक्सपीरियंस करी हैं, बहुत सारी चीजें जो हैं जो मैं यहाँ पर एग्जाम्पल दे रहा हूँ, ये सारे आपने एग्जाम्पल्स जो हैं वो एक्सपीरियंस किए हैं, रियल टाइम में एक्सपीरियंस किए हैं, रियल लाइफ में एक्सपीरियंस किए हैं। ये सारे जो एग्जाम्पल्स हैं, यही सारे एग्जाम्पल्स हमारे digital marketing के एग्जाम्पल्स हैं। उसके बाद अगर हम देखें तो on Facebook you are seeing ads, this is digital marketing. Facebook scroll करते करते आपको बीच में एड्स दिखते हैं, वो भी digital marketing है। किसी वेबसाइट के ऊपर जाते हैं, फॉर एग्जांपल आप बैंक वगैरह की वेबसाइट के ऊपर जाते हैं, तो साइड में आपने कभी देखा है जैसे कोई वेबसाइट है और उसके बाद नीचे साइड में आपने देखा है एक चैट बॉट रहता है, यानी चैट का सिस्टम रहता है कि आपकी जो भी प्रॉब्लम है वहां ड्रॉप कर सकते हैं और वहां से वो आपको रिस्पॉन्स देता है। तो ये भी आपने चीजें एक्सपीरियंस करी, this is also digital marketing, ये भी digital marketing है, राइट। तो digital marketing को हम अपनी डे टू डे लाइफ में बहुत ज्यादा जो है वो एक्सपीरियंस करते हैं, बहुत ज्यादा हम फील करते हैं, बहुत ज्यादा हम उसको देखते हैं, बट हमें पता नहीं होता है कि ये जो सारी चीजें हम देख रहे हैं ये digital marketing की वजह से ही है। उसके बाद on Google you search something, there are paid ads too. जैसे मैंने अभी लास्ट की वीडियो में आपको बताया था कि गूगल के ऊपर आप जाएंगे और सर्च करेंगे, जैसे कोचिंग क्लासेस सर्च करें, बाई टी शर्ट सर्च कर ले, बाई शूज ऑनलाइन सर्च कर लें, इस टाइप की जब चीजें आप सर्च करते हैं गूगल के ऊपर जाकर, तो आप क्या देखते हैं कि ऊपर टॉप में आपको कुछ रिजल्ट दिखाई देते हैं। जैसे ही गूगल के ऊपर आप सर्च करेंगे, जो रिजल्ट पेजेस आएगा उसमें आप देखेंगे कि आपको टॉप में रिजल्ट्स दिखाई देंगे और उस रिजल्ट में जब आप ऊपर देखेंगे छोटा सा एडी लिखा होगा। अगर आप देखेंगे तो इस टाइप से छोटा सा एडी दिखा होगा। तो ये जो एडी आपको दिखाई देगा, ये जो एडी वहां पर लिखा होगा, this is basically the paid advertisement. तो किस तरीके से आप ये एड्स रन कर सकते हैं और जो भी आप ये चीजें देख रहे हैं, जो एक्सपीरियंस कर रहे हैं, सारी digital marketing है। तो हम लोग अपनी लाइफ में बहुत जगहों पर digital marketing को एक्सपीरियंस करते हैं, बट एक्चुअली हमें पता नहीं होता है कि ये सारी चीजें जो हम देख रहे हैं ये digital marketing. तो आगे आने वाली वीडियोस में हम इन सारी चीजों को सीखेंगे। सो गाइस, digital marketing की फिर से एक बार डेफिनेशन की अगर बात करें तो digital marketing कोई नई चीज नहीं है, ये मार्केटिंग का ही एक सबसेट है, मार्केटिंग का ही पार्ट है। Digital marketing में भी वही सारे फंडामेंटल्स यूज होते हैं जो हमारे मार्केटिंग में यूज होते हैं, बट मार्केटिंग करने का तरीका बदल गया। यहां पर जो मार्केटिंग करने का तरीका है थ्रू digital marketing, इसमें हम डिजिटल मीडियम्स को लेकर आ गए, हम इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस को लेकर आ गए, हम सॉफ्टवेयर्स को लेकर आ गए, हम इंटरनेट को लेकर आ गए। Then जो हमारी मार्केटिंग है वो digital marketing में कन्वर्ट हो गई, राइट गाइस। अब एक और बहुत इंपॉर्टेंट चीज हम लोग समझ लेते हैं कि आखिर इस digital marketing में और जो हमारी ट्रेडिशनल मार्केटिंग होती है इसमें डिफरेंस क्या है। तो मैं आपको बता देता हूं गाइस, यहां पर।
कि digital marketing बहुत ज्यादा कॉस्ट इफेक्टिव है। मतलब जितना पैसा आप ट्रेडिशनल मार्केटिंग में खर्च करते हैं उससे कम पैसा आपका digital marketing में खर्च होता है। It is fast and efficient for brand building. Brand building अगर आपको करनी है, आप कोई नई ब्रांड लॉन्च करने जा रहे हैं, आपको अपना प्रेजेंस बनाना है, इंटरनेट के ऊपर लोग आपको जान सकें, सोशल मीडिया के ऊपर आपको लोग जान सकें, ऐसे अगर आपको ब्रांड बिल्डिंग करनी है then digital marketing को आप ऑप्ट कर सकते हैं। ट्रेडिशनल मार्केटिंग ब्रांड बिल्डिंग के लिए उतनी यूजफुल नहीं है। जैसे पैम्फलेट्स अगर आप बात करो, ट्रेडिशनल एग्जांपल, ट्रेडिशनल मार्केटिंग का एग्जांपल क्या है कि हैंडबिल्स, पैम्फलेट्स और ये सारी चीजें आप बांट रहे हो, तो पैम्फलेट्स बांट के आप ब्रांड बिल्डिंग नहीं कर सकते, राइट? ब्रांड बिल्डिंग नहीं कर सकते। ब्रांड बिल्डिंग के लिए आपको digital marketing की तरफ जाना पड़ेगा। अगर आपको अपनी ब्रांड को बहुत बड़ा बनाना है तो आपको digital marketing की तरफ जाना पड़ेगा। थर्ड पॉइंट है इट इज मेजरेबल. मतलब यहाँ पर जो चीजें हैं ना digital marketing में, उनको हम मेजर कर सकते हैं, उनको मेजर, वहां पर नंबर्स होते हैं कि हमारे ऐड को लोगों ने कितनी बार देखा, कितनी बार देखने का मतलब नंबर, तो वहां पर मेजरेबिलिटी है, लोग मेजर कर सकते हैं। ट्रेडिशनल मार्केट में लोग मेजर नहीं करते, भाई किसने हमारा हैंडबिल पढ़ा, किसने हमारे पैम्पलेट पढ़े, ये हम मेजर नहीं कर सकते। बट digital marketing में चीजें मेजरेबल है, कितनी बार हमारा ऐड दिखा, कहां कहां हमारा ऐड दिखा, किसने हमारे ऐड के ऊपर क्लिक किया, ये सारी चीजें हमारे पास मेजरेबल है। तो digital marketing मेजरेबल है। रियल टाइम ये हमें रिजल्ट देखता है, मतलब हमारा ऐड दिखा और उसने उसके ऊपर क्लिक किया, ये रियल टाइम है। यहां पर वो पैम्पलेट हमारी पढ़ रहा है, उसके बाद उसके दिमाग में क्या चल रहा है, वो क्या एक्शन ले रहा है, ये कुछ भी रियल टाइम नहीं है, राइट? तो ये रियल टाइम है, यहाँ पर ट्रैकिंग आसान है। यहां पर क्या था, मेजर करना मुश्किल है, very difficult to know what are the people think about us. बहुत मुश्किल है ये समझना कि लोग हमारे पैम्पलेट को देखकर, कहीं होर्डिंग अगर रोड पे लगी हुई है तो होर्डिंग को देखकर वो लोग क्या सोच रहे हैं, ये, ये पता कर पाना मुश्किल है। बट यहाँ पर लोग इंटरैक्ट करते हैं, इंटरैक्ट का मतलब उन्हें ऐड दिखा, उन्होंने क्लिक किया, हमें समझ में आ जाता है कि उन्हें इंटरेस्ट है। क्लिक करके हमारी वेबसाइट के ऊपर आते हैं, कुछ टाइम बिताते हैं, हमें समझ में आ जाता है कि उन्हें हमारी वेबसाइट में इंटरेस्ट है। अगर वो वेबसाइट से तुरंत वापस चले जाते हैं तो हमें ये समझ में आ जाता है कि हमारी वेबसाइट के ऊपर कुछ गड़बड़ी है, वो तुरंत वापस क्यों यूजर जा रहा है, क्यों हमारी वेबसाइट के ऊपर नहीं रुक रहा है। तो ऐसे बहुत सारी चीजें जो हम ट्रैक कर सकते हैं, जो मेजर कर सकते हैं, तो जब हम इन चीजों को मेजर कर सकते हैं तो हम इन चीजों से कुछ कॉन्क्लूजन्स भी निकाल सकते हैं, यानी कुछ इंपॉर्टेंट रिजल्ट्स भी निकाल सकते हैं। तो वही बात हो रही है कि यहाँ आपको रियल टाइम रिजल्ट्स के बारे में हेल्प मिल जाती है, यहाँ आपको रियल टाइम रिजल्ट्स की हेल्प नहीं मिलती है। ये हमेशा 24/7, जैसे मैंने कोई ऐड चलाया तो ऐड चलाया तो ऐड में क्या है कि वो 24/7 चल रहा है, रात में भी हमारा ऐड दिख रहा है। तो अगर कोई बंदा फेसबुक चला रहा है, रात में चला रहा है, 10 बजे, 11 बजे, 12 बजे, तो उसे हम अपना ऐड दिखा सकते हैं, मतलब उसको हमारा ऐड दिख रहा है क्योंकि वो फेसबुक चला रहा है और फेसबुक के अंदर हम अपना ऐड लगा रखा हुआ है, हमने फेसबुक के ऊपर अपना ऐड चला रखा हुआ है, तो उसे हमारा ऐड दिख रहा है। बट इस चीज को ऐसे समझो कि क्या हम रात में 12 बजे पैम्पलेट्स बांटने जाते हैं? नहीं। तो हम हमेशा ट्रेडिशनल मार्केटिंग नहीं कर सकते। ट्रेडिशनल मार्केटिंग कभी भी 24 इंटू सेवन नहीं हो सकती। रात में 12 बजे कोई रोड पे नहीं निकलेगा जो आपकी होर्डिंग लगी होगी उसको देखने के लिए, लेकिन रात में 12 बजे हो सकता है लोग अपने मोबाइल को ब्राउज कर रहे हो, मोबाइल देख रहे हो, इन that case chances हैं कि उन्हें आपका एड दिख जाए। तो digital marketing के साथ एडवांटेज क्या है कि ये 24 इंटू सेवन है, राइट? आप किसी भी टाइम, किसी भी दिन के किसी भी टाइम अपना ऐड दिखा सकते हैं, मार्केटिंग कर सकते हैं, बट ये चीज ट्रेडिशनल मार्केटिंग में लागू नहीं होती। तो गाइज इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोगों ने सीखा कि आखिर digital marketing क्या है। तो और सबसे इंपॉर्टेंट बात जो सीखी इस वीडियो में वो ये थी कि हम लोग डे टू डे लाइफ में बहुत सी जगहों पर digital marketing को एक्सपीरियंस करते हैं, बट हम समझ नहीं पाते कि वो digital marketing है। आखिर digital marketing में और ट्रेडिशनल मार्केटिंग में क्या फर्क है? तो अगर आप इन डिफरेंसेस को देख रहे होंगे, digital marketing और ट्रेडिशनल मार्केटिंग के डिफरेंसेस को अगर आपने देखा होगा तो आपको समझ में आ गया होगा कि इसको अगर इन पॉइंट्स को कंपेयर किया जाए तो digital marketing आज की डेट में 2020 में बहुत ही यूजफुल है, राइट गाइस? गाइस इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि digital marketing के और ज़्यादा कौन-कौन से अलग-अलग बेनिफिट्स होते हैं या हमें इससे और ज़्यादा क्या फ़ायदे मिल सकते हैं, क्या बेनिफिट्स हैं digital marketing के। तो इस वाले टॉपिक को हम लोग कवर करेंगे। चलिए शुरू करते हैं। और जो सबसे पहला पॉइंट गाइस आप यहाँ पर देख रहे हैं वो है global reach. Guys digital marketing के थ्रू हमारी रीच किसी भी तरीके से ज्योग्राफिकल लिमिटेशन में नहीं है। ज्योग्राफिकल लिमिटेशन का मतलब ये कि अगर हम digital marketing कर रहे हैं, यानी कि हम इंटरनेट मार्केटिंग कर रहे हैं, हम मीडियम इंटरनेट हमने सेलेक्ट कर रखा है, इंटरनेट के थ्रू हम मार्केटिंग कर रहे हैं, सोशल मीडिया के थ्रू हम मार्केटिंग कर रहे हैं, हमारी वेबसाइट के थ्रू हम मार्केटिंग कर रहे हैं, लोगों तक हम अपनी वेबसाइट को पहुंचा रहे हैं, लोगों तक हम अपने सोशल मीडिया अकाउंट्स को पहुंचा रहे हैं, राइट। तो लोगों को हमारे सोशल मीडिया अकाउंट्स के थ्रू, लोगों को हमारी वेबसाइट के थ्रू हमारे बिजनेस के बारे में पता चलता है। तो गाइज इस केस में जब हम digital marketing करते हैं, जब हम इंटरनेट मार्केटिंग करते हैं, यहाँ पर ज्योग्राफी जो है किसी भी तरीके का बाउंडेशन नहीं। ज्योग्राफी मतलब कि हम अपना ऐड इंडिया में बैठ के यूएस में दिखा सकते हैं, हम अपना ऐड एक शहर में बैठ के दूसरे शहर में दिखा सकते हैं, हम अपना ऐड एक लोकेशन में बैठ के दूसरे लोकेशन में दिखा सकते हैं। मतलब अगर हमारा बिजनेस जो इंडिया में है उसके बावजूद हम अपना ऐड यूएस में टारगेटिंग करके यूएस के लोगों को यूनाइटेड स्टेट्स में दिखा सकते हैं। अगर हमारा बिजनेस इंडिया में है तो हम ऑस्ट्रेलिया के लोगों को टारगेट करके उनको ऐड दिखा सकते हैं, अरब के लोगों को टारगेट करके उनको ऐड दिखा सकते हैं। उसके लिए हमें फिजिकली वहां प्रेजेंट होने की जरूरत नहीं। बट ट्रेडिशनल मार्केटिंग में क्या होता था गाइस, ट्रेडिशनल मार्केटिंग में जैसे आप, मैंने एग्जांपल लिया था लीफलेट का या पैम्पलेट का, तो पैम्पलेट अगर आपको ज्योग्राफी जो आपकी लोकेशन है उसके बियॉन्ड जाके अगर आपको देना पड़ेगा तो आपको फिजिकली वहां पर जाके प्रेजेंट होना पड़ेगा, तभी आप पैम्पलेट वहां पर बांट पाओगे, डिस्ट्रीब्यूट कर पाओगे। तो ज्योग्राफिकल जो कॉन्स्ट्रेंट्स हैं वो बहुत ज्यादा हैं ट्रेडिशनल मार्केटिंग। बड़ा मुश्किल हो जाता है कि जब आप अपने बिजनेस को एक्सपैंड करना चाहते हो। हो सकता है कि आपका बिजनेस एक शहर में बहुत अच्छा चल रहा हो, अब आप अपने बिजनेस को दूसरे शहर में भी एक्सपैंड करना चाहते हो, तो बिजनेस को आप जब दूसरे शहर में ले जाते हो तो उसकी मार्केटिंग में बड़ा ज़्यादा खर्चा आ जाता है। कैसे? क्योंकि अब उसके लिए आपको बड़ी-बड़ी होर्डिंग्स लगाने की ज़रूरत होगी, तो उनको समझना पड़ेगा कि वहाँ के रूल्स क्या हैं, नया शहर है, नई लोकेशंस होंगी, इन सारी चीज़ों को आपको समझना पड़ेगा। उन बड़ी-बड़ी होर्डिंग्स को लगाने के लिए आपको देखना पड़ेगा कहाँ पे आप होर्डिंग्स लगा सकते हैं, आपको देखना पड़ेगा कहाँ पर आप पैम्फलेट्स को, लीफलेट्स को बांट सकते हैं। बट digital marketing में ये चीज़ नहीं होती। digital marketing में आपको इन सारी चीज़ों को देखने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप अपना बिजनेस एक्सपैंड करना चाहते हैं तो उससे पहले ही मान लेते हैं कि मेरा बिजनेस किसी एक स्पेसिफिक सिटी में है, दिल्ली में है, और अब मैं अपने बिजनेस को मुंबई में ले जाना चाहता हूँ। तो हो सकता है कि मुंबई में अपने बिजनेस को फिजिकली ले जाने से पहले ही मैं कुछ एड्स चला दूँ मुंबई में, राइट। मुंबई की लोकेशन को टारगेट करके मैं अपना प्रोडक्ट और सर्विस ऑलरेडी वहाँ पर शो करना शुरू कर दूँ, लोगों में अवेयरनेस हो जाएगी। तो digital marketing के जो एफर्ट्स हैं वो किसी भी तरीके से ज्योग्राफिकली बाउंडेड नहीं है, इसका लोकेशन से कोई लेना देना नहीं है कि अगर आप इंडिया में हैं तो आप बाहर ऐड नहीं चला सकते, अगर आप इस सिटी में हैं तो आप दूसरी सिटी के एड्स नहीं चला सकते। ये digital marketing का एक बहुत ही बड़ा बेनिफिट है, जहाँ पर ज्योग्राफिकल कंस्ट्रेंट्स, लिमिटेशंस ऑलमोस्ट खत्म हो जाती है। तो ये वो पहला पॉइंट था। Second is real data, easy to measure. अब गाइज एक रोड के ऊपर मैंने होर्डिंग लगाई, ये रोड के ऊपर एक होर्डिंग लगी हुई है, इसको मान के चलते हैं हम लोग, ये एक होर्डिंग है रोड के ऊपर और ये किसी कोचिंग की है, ये आईएएस कोचिंग से रिलेटेड एक होर्डिंग है। अब इस रोड के ऊपर बहुत सारे, बहुत सारा ट्रैफिक निकल रहा है, ट्रैफिक इन द सेंस बहुत सारे लोग जो हैं वो इस रोड से पास हो रहे हैं। बट क्या हमको शाम तक कोई बता सकता है कि कितने लोगों ने इस होर्डिंग को देखा? क्या कोई हमें ये बता सकता है कि जिन लोगों ने इस होर्डिंग को देखा उसमें मेल कितने थे, उसमें फीमेल कितने थे? तो ये सारी चीजें हमें नहीं पता चल सकती। लास्ट एक घंटे में कितने लोगों ने इस होर्डिंग को देखा ये हमें नहीं पता चल सकता। किसने इस होर्डिंग को पूरा देखा, पूरा पढ़ा, ये हमें नहीं पता चल सकता। तो ये सारी लिमिटेशंस हैं, यहीं पर एडवांटेज मिल जाता है digital marketing को। हमारे एड्स कौन क्लिक कर रहा है, कहाँ से क्लिक कर रहा है, कब क्लिक कर रहा है, कितना ऐड देखा गया, कितने लोगों ने ऐड देखा, लास्ट एक घंटे में कितने लोगों ने देखा, अभी कितने लोग ऐड देख रहे हैं, ये सारी चीजें हमको पता चल जाती हैं। ये सारी चीजें हम digital marketing के थ्रू पता कर सकते हैं। हमारी वेबसाइट के ऊपर अभी कितने लोग हैं, हमारी वेबसाइट के किस पेज के ऊपर अभी कितने लोग हैं, ये सारी चीजें हमें digital marketing के थ्रू पता चल जाती है। तो ये बेनिफिट है, ये बेनिफिट है, बहुत ही इंपॉर्टेंट बेनिफिट है कि यहाँ पर जो हमारे पास डेटा होती है वो रियल डेटा होती है, रियल टाइम डेटा होती है, कोई मैनिपुलेशन नहीं है, यहाँ पर कोई भी फिक्स चीज नहीं है, कितने लोगों ने देखा, कब देखा, दिन में देखा, रात में देखा, कोई भी यहाँ पर डेटा हमारे पास नहीं है, कोई भी इंफॉर्मेशन नहीं है। बट यहाँ पर जब हम digital marketing की बात करते हैं, हम अपनी वेबसाइट के ऊपर जो हमारे ट्रैफिक आ रहा है, ट्रैफिक इन द सेंस जो लोग, जो विजिटर्स, जो यूजर्स हमारी वेबसाइट के ऊपर आ रहे हैं, उसको हम लोग ट्रैफिक बोलते हैं, इंटरनेट की लैंग्वेज में जनरली ट्रैफिक बोलते हैं। तो कितना ट्रैफिक हमारी वेबसाइट के ऊपर आ रहा है उसका रियल डेटा हमें मिल सकता है, इजी टू मेजर है और उसी के अकॉर्डिंग हम, अ, जो है एक्ट करेंगे। फॉर एग्जांपल मैंने देखा कि रात के टाइम तो मेरे ऐड के ऊपर कोई क्लिक ही नहीं कर रहा है, तो अगली बार से मैं रात में ऐड चलाना बंद कर दूँगा तो वो पैसा मेरा बच जाएगा। बात समझ में आई? तो हम उसी के अकॉर्डिंग एक्ट करते हैं। Precise targeting is possible using digital marketing efforts. हम एज वाइज टारगेटिंग कर सकते हैं। अगर मैं ये चाहता हूँ कि कोई लोग जो, अ, 20 साल से 30 साल के बीच में जिनकी एज है उनको हम अपना ऐड दिखाएँ, केवल उन्हीं को हमारा ऐड दिखे, तो ये काम हम कर सकते हैं digital marketing के थ्रू। प्रिसाइज टारगेटिंग होती है digital marketing में। कॉस्ट इफेक्टिव है, बहुत ज़्यादा पैसा नहीं लगता। अगर आप लोग ये सोच रहे हैं तो जो ये जो अगर कंफ्यूजन है भी आपके दिमाग में कि digital marketing करने के लिए बहुत बड़ा बजट चाहिए, ये तो बड़े-बड़े बिजनेसेस की चीज़ है, छोटे बिजनेस के लिए digital marketing नहीं है, तो गाइज ऐसा नहीं है। किसी भी टाइप का, किसी भी साइज का बिजनेस जो है वो digital marketing को अडॉप्ट कर सकता है। इवन छोटे बिजनेस जो बहुत छोटे स्मॉल बिजनेस होते हैं वो भी digital marketing को अडॉप्ट कर सकते हैं। हाँ, ये हम जरूर मान सकते हैं कि पूरी की पूरी digital marketing सारी जितनी भी चीज़ें digital marketing में हो सकता है वो सारी चीज़ों को ना यूज़ कर पाएँ, लेकिन बहुत सारी चीज़ों को वो यूज़ कर सकते हैं, फिर भी कर सकते हैं। तो digital marketing cost effective है, ये छोटे बिजनेसेस को भी, स्मॉल बिजनेसेस को भी, स्मॉल बिजनेस ओनर्स को भी स्कोप प्रोवाइड करता है। ऐसा नहीं है कि केवल ये लार्जर और बहुत बड़े-बड़े बिजनेसेस के लिए है। तो बहुत से लोगों को ये कंफ्यूजन होता है और आगे आने वाले वीडियोस में कोर्स जब हम लोग थोड़ा सा और आगे बढ़ाएँगे तो ये आपको और ज़्यादा क्लियरिटी हो जाएगी कि ये स्मॉल बिजनेस ओनर्स को किस तरीके से हेल्प कर सकता है। Effective in brand awareness, brand awareness करने में हमारी हेल्प करता है। Direct in touch with your prospect and client. Social media के ऊपर आपका प्रोस्पेक्ट जो आपका भविष्य में क्लाइंट बन सकता है या आपका क्लाइंट, वो डायरेक्ट आपसे टच में है, वो आपसे डायरेक्ट चैट कर रहा है। कैसे चैट कर पा रहा है? अगर आपका सोशल मीडिया के ऊपर अकाउंट ही ना होता, अगर आपका पेज ही ना बना होता फेसबुक के ऊपर, तो वो किस तरीके से इंटरेक्ट करता? तो पेज बनाना, पेज को ऑप्टिमाइज करना, पेज में क्या-क्या चीजें होनी चाहिए, इंफॉर्मेशन कैसे वहाँ पर रखनी है, ये सारी चीजें हमें digital marketing के स्कोप में सीखने को मिलती हैं। तो अगर digital marketing के स्कोप की बात करें, digital marketing के बेनिफिट्स की बात करें, तो ये भी एक बेनिफिट है, क्योंकि digital marketing के थ्रू ही हम फेसबुक के ऊपर अपनी प्रेजेंस बनाते हैं, हम ट्विटर के ऊपर अपनी प्रेजेंस बनाते हैं, हम इंस्टाग्राम के ऊपर अपनी प्रेजेंस बनाते हैं और वहाँ पर बहुत सारे लोग हमारे जो प्रोफाइल है उसके साथ इंटरैक्ट करते हैं और हमें वहाँ से बिजनेस मिलने के पूरे चांसेस होते हैं। देन ये वाला पॉइंट हम लोगों ने डिस्कस किया, direct in touch with your prospect and client. High conversion rate, यहाँ पर कन्वर्जन बहुत ज्यादा, ज्यादा से ज्यादा चांसेस है। क्यों? क्योंकि हम बड़े टारगेटेड लोगों को दिखा रहे हैं। हमें पता है कि हमारा जो कस्टमर है वो कहाँ पर है, हमें पता है हमारे टारगेट कस्टमर की लोकेशन कौन सी है, हमें पता है हमारे टारगेट कस्टमर का एज ग्रुप कौन सा है। तो जब ये सारी चीजें हमें पता है कि हमारे टारगेट कस्टमर का लोकेशन क्या है, एज ग्रुप क्या है, तो ज़्यादा चांसेस, क्योंकि हमें पता है हमारा जो कस्टमर है, आइडियल कस्टमर है, उसके क्या एट्रीब्यूट्स है, वो किस टाइप का कस्टमर है, तो ज़्यादातर चांसेस क्या है कि वहां पर कन्वर्जन रेट्स हाई होंगे, राइट? क्योंकि हम बिना मतलब के तो लोगों को दिखा नहीं रहे, ऐसे लोगों को हम नहीं दिखा रहे हैं जो रिलेवेंट नहीं है। तो जो रिलेवेंट है, जो हमारे काम के लोग हैं, जब हम उनको ऐड दिखा रहे हैं, उन तक हम अपनी ब्रांड को पहुंचा रहे हैं, तो कन्वर्जन मतलब कि वो हमारे उनके हमारे क्लाइंट बनने के या कस्टमर बनने के या हमारी सर्विस या प्रोडक्ट को लेने के चांसेस बढ़ जाते हैं। उसके बाद digital marketing can help you in tapping the मोबाइल यूजर्स। गाइस आज के टाइम में आप देखोगे तो जितने भी लोग इंटरनेट ब्राउज करते हैं वो सभी इंटरनेट ब्राउज कर रहे हैं थ्रू मोबाइल्स। और हमें पता है कि जो मोबाइल यूजेज है, जो इंटरनेट यूजेज है, वो आज के टाइम में कितना ज़्यादा बढ़ गया है। तो अगर मोबाइल यूजेज और इंटरनेट यूजेज इतना ज़्यादा बढ़ गया है आज, आज के टाइम में, चाहे वो आपका कॉम्पिटिटर हो, चाहे वो आपका प्रोस्पेक्ट हो, चाहे वो आपका क्लाइंट हो, हर कोई मोबाइल के ऊपर है और सारे ही मोबाइल इंटरनेट इनेबल्ड हैं, सारे ही मोबाइल सोशल मीडिया इनेबल्ड हैं, सारे ही मोबाइल्स के ऊपर सोशल मीडिया चलता है, सारे ही मोबाइल्स के ऊपर गूगल चलता है। तो हम एक्चुअली मोबाइल यूजर्स को टैप करने की कोशिश कर रहे हैं। हम लोग एक्चुअली जितने भी मोबाइल यूजर्स हैं उन तक अपने प्रोडक्ट या सर्विस की इंफॉर्मेशन देने की कोशिश कर रहे हैं। This is only possible through digital marketing. बात क्लियर हुई? Then easy to start with. बहुत सारे लोगों को लगता है कि पता नहीं क्या-क्या चीज़ों की हमें ज़रूरत पड़ेगी digital marketing स्टार्ट करने के लिए। अगर हमें एक छोटा सा ऐड भी रन करना है तो पता नहीं कितने का इन्वेस्टमेंट की ज़रूरत होगी। ऐसा नहीं, बहुत ही ईजी है digital marketing स्टार्ट करना। आज की डेट में अगर आप चालीस रुपए पर डे का भी ऐड लगाना चाहते हो तो चालीस रुपए पर डे के हिसाब से भी आप ऐड रन कर सकते हो फेसबुक के ऊपर। गाइस क्या आप सोच सकते हो कि ट्रेडिशनल मार्केटिंग आपको इतनी कॉस्ट करेगी? गाइस अगर ट्रेडिशनल मार्केटिंग में आपको पैम्पलेट्स, लीफलेट्स, ये सारी चीज़ें बनवानी है, प्रिंट करवानी है, ब्रोशर्स प्रिंट करवाने हैं और उसके बाद उनको भेजना है, मार्केट में भेजना है, डिस्ट्रीब्यूट कराना है, तो इसकी कॉस्ट आप कंपेयर कर लीजिए और सोशल मीडिया पे एक छोटा सा ऐड चलाना है, उसकी कॉस्ट आप जो है वो कैलकुलेट कर लीजिए और उन दोनों को आपस में कंपीट करके अगर आप देखेंगे, कंपेयर करके बेसिकली देखेंगे तो आपको पता चलेगा कितना ज़मीन आसमान का फ़र्क है। और वहाँ पर बैरियर्स बहुत ज़्यादा हैं, जैसे आपको फिजिकली जो है लीफलेट्स, ब्रोशर्स, पैम्पलेट्स ये सब बनवाने पड़ेंगे, लेकिन ऑनलाइन मार्केटिंग में इस इतनी कॉम्प्लिकेशंस नहीं है। आपके पास लैपटॉप होना चाहिए, इंटरनेट होना चाहिए, बाकी चीज़ें सारी आप ऑनलाइन कर सकते हैं, राइट गाइस? तो यहाँ पर इतना डिफिकल्ट नहीं है। बहुत सारे लोगों को लगता है कि digital marketing के बेनिफिट्स में ये कैसे हो गया कि इतना आसान है ये स्टार्ट करना, बट ट्रस्ट मी ये बहुत ही आसान है स्टार्ट करने। Today we are seeing a shift and digital marketing is going to benefit in that. आज के टाइम में जो हम इंपॉर्टेंट शिफ्ट देख रहे हैं, लोग अपने बिजनेस को डिजिटलाइज कर रहे हैं, अपनी वेबसाइट बना रहे हैं। तो अगर वेबसाइट उनकी बन गई तो अब वेबसाइट को मार्केट भी तो करना है, मतलब लोगों तक वेबसाइट के की इंफॉर्मेशन भी तो पहुंचानी है। हमने वेबसाइट बना ली, अब लोगों को ये भी तो बताना है कि देखो भाई मेरी वेबसाइट बन गई और यहाँ हम ये प्रोडक्ट ये सर्विस बेच रहे हैं। तो लोग वेबसाइट बना रहे हैं, जब लोग वेबसाइट बना रहे हैं, लोग ऐप बना रहे हैं, लोग डिजिटलाइजेशन कर रहे हैं, तो वहां पर फिर मार्केटिंग की भी जरूरत है। तो ये भी एक बहुत बड़ा बेनिफिट है आज के टाइम में digital marketing का कि ये जो शिफ्ट है, ये जो लोग आज के टाइम में ट्रेडिशनल बिजनेस मॉडल्स को अपने डिजिटलाइज्ड बिजनेस मॉडल्स में शिफ्ट कर रहे हैं, इस शिफ्ट की वजह से digital marketing का स्कोप आज के टाइम में बहुत ज्यादा बढ़ गया है। तो गाइस इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोगों ने सीखा कि आखिर digital marketing के बेनिफिट्स क्या है, किस तरीके से मान सकते हैं कि आज के टाइम में digital marketing हमें बहुत ज्यादा हेल्प करने वाली है।
गाइस, बेसिक digital marketing के डिस्कशन में एक और टॉपिक बहुत ही इंपॉर्टेंट है जो आप digital marketing फील्ड में बहुत सुनेंगे, वो ये है कि आखिर इनबाउंड digital marketing और आउटबाउंड digital marketing क्या होती है। यानी कि अब digital marketing भी दो तरीके की है। हम जो अपने digital marketing के एफर्ट्स करते हैं, जो हम digital marketing related activities करेंगे, ऐड चलाएंगे, ईमेल मार्केटिंग करेंगे, एसईओ करेंगे, कंटेंट मार्केटिंग करेंगे, ये सारी चीज़ें करेंगे। ये सारी चीज़ें भी दो पार्ट्स में डिवाइडेड हैं। एक है हमारा इनबाउंड digital marketing और एक है हमारा आउटबाउंड digital marketing. अब बात करेंगे कि आखिर इनबाउंड digital marketing क्या होती है और आउटबाउंड digital marketing क्या होती है। तो गाइस शुरुआत करते हैं हम लोग बेसिक डेफिनेशन से। तो जो बेसिक डेफिनेशन है वो ये है, inbound digital marketing is a business methodology that attracts customers by creating valuable content and experiences tailored to them. कहने का मतलब यह है कि फॉर एग्जांपल एक तरीका हम लोग इसको ऐसे समझने की कोशिश करते हैं कि यहां पर मैं मार्केटिंग कर रहा हूं। अब मार्केटिंग के एफर्ट्स हमारे दो तरीके के हो सकते हैं। एक मार्केटिंग का एफर्ट हमारा ये हो सकता है कि सामने से कोई खुद चल के हमारे पास आए, सामने से कोई खुद चल के हमारे पास आए, that is called as inbound, right. Outbound क्या होता है? आउटबाउंड जब हम उस तक जा रहे हैं, जैसे इसको हम डिजिटल मार्केटिंग, क्योंकि यहां पर हम digital marketing पढ़ रहे हैं तो इंपॉर्टेंट ये है कि हम इनबाउंड digital marketing का एग्जाम्पल लें। अब आपने क्या किया, आपने एक वेबसाइट बनाई और गाइस वेबसाइट का बहुत अच्छा एसईओ किया। एसईओ मतलब सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन। वेबसाइट का बहुत अच्छा एसईओ किया। अब कोई भी गूगल के ऊपर जाता है और गूगल के ऊपर जाके कोई भी कीवर्ड सर्च करता है तो कीवर्ड सर्च करने के बाद उसे हमारी वेबसाइट ऊपर दिखाई देती है। तो अब यहां पर क्या हुआ, देखो यहां पर हो क्या रहा है, यूजर खुद सर्च कर रहा है। जैसे हमारी वेबसाइट, फिर से वही वाला एग्जाम्पल कोचिंग वाला, हमारी वेबसाइट कोचिंग के ऊपर बेस्ड है, हम दिल्ली में आईएएस की कोचिंग प्रोवाइड करते हैं, तो उससे रिलेटेड अगर हमारी वेबसाइट है। अब कोई गूगल पे जाता है और सर्च करता है कि best coaching for IAS in Delhi, और हमारी वेबसाइट गूगल के रिजल्ट्स में टॉप पे दिखती है। तो this is basically inbound marketing, यानी एसईओ जो सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन हम लोग करते हैं अपनी वेबसाइट को ऊपर लाने के लिए, वो इनबाउंड digital marketing की स्ट्रेटजी का पार्ट है, क्योंकि वहां पर आप अपनी वेबसाइट लेकर नहीं गए, इस बात को समझो, वहां पर आप अपनी वेबसाइट लेकर नहीं गए, बट यूजर क्वेरी कर रहा है, आपके एफर्ट्स इतने अच्छे थे कि वो वेबसाइट ऊपर रैंक हो रही है और आपकी वेबसाइट के ऊपर यूजर आ रहा है और अल्टीमेटली आपको बिजनेस मिलेगा। अगर उसे कोचिंग में एडमिशन लेना होगा तो अल्टीमेटली उसको बिजनेस, आपको बिजनेस मिलेगा। बट क्या आप यूजर के पास गए? क्या आप अपने प्रोडक्ट या सर्विस या वेबसाइट लेके यूजर के पास गए? नहीं। तो जब कभी भी यूजर, ठीक है, ऐसी बिजनेस मेथोडोलॉजी, ऐसी मार्केटिंग मेथोडोलॉजी जहां पर यूजर आप तक पहुंचता है, यूजर आप तक पहुंचता है, बट जब यूजर आप तक पहुंचा तो वो नॉर्मली आप तक नहीं पहुंचा, उसके लिए आपने भी कुछ ना कुछ एफर्ट्स किए हुए हैं।
digital marketing के कुछ ना कुछ एफर्ट्स किए हुए हैं, वो digital marketing के एफर्ट्स इनबाउंड digital marketing के एफर्ट्स कहलाते हैं या digital marketing inbound digital marketing कहलाती है। बात क्लियर हुई कि इनबाउंड digital marketing क्या है? अब बिल्कुल इसी के अपोजिट की आउटबाउंड digital marketing क्या है। तो आउटबाउंड digital marketing की डेफिनेशन देखें हम लोग, interrupts your audience with content they don't always want. मतलब वो नहीं सर्च कर रहे हैं, उनको कोचिंग के बारे में नहीं सर्च करना है, वो कोचिंग के बारे में गूगल के ऊपर नहीं सर्च कर रहे हैं, लेकिन आप अपना ऐड दिखा रहे हो। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे मैंने एग्जाम्पल लिया था पिछले कुछ वीडियोस में एक फेसबुक ऐड का, कि आप अपने फेसबुक फीड, जब हम फेसबुक अपना स्क्रॉल कर रहे होते हैं उसको बेसिकली हम लोग फेसबुक फीड बोलते हैं। तो जब आप अपनी फेसबुक फीड स्क्रॉल कर रहे होते हैं, बड़े सारी चीजें अपने फ्रेंड्स वगैरह के मैसेजेस को देख रहे होते हैं, उनकी पोस्ट को बेसिकली देख रहे होते हैं, उसी बीच में आपके पास एक ऐड आ जाता है, राइट। कोई एडवर्टाइजर ऐड चला रहा है, किसी भी कंपनी का ऐड चल रहा है, वो ऐड आप तक आ गया। तो क्या आप इस बात को मार्क करिए, क्या आप फेसबुक के ऊपर किसी का ऐड देखने जाते हो? इस पर्पज से फेसबुक नहीं बना हुआ है। फेसबुक एक सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है, तो आप वहां पर अपने फ्रेंड से इंटरेक्ट होने जाते हैं और भी जो आपके फ्रेंड्स की एक्टिविटीज हैं, पोस्ट हैं, उनको देखने जाते हैं या सोशली कनेक्ट होने जाते हैं अपने फ्रेंड से, ना कि आप ऐड देखने जाते हैं। बट हम एज अ मार्केटर या कोई ex person as a marketer क्या कर रहा है, वहां पर उस फेसबुक प्लेटफॉर्म में आपको ऐड दिखा रहा है, तो आप ऐड देखने नहीं गए, उसने आपको ऐड दिखाया। This is basically called as outbound marketing. अब क्या ये दोनों ही चीजें digital marketing नहीं है? जो पहले वाला इनबाउंड वाला मैंने एग्जांपल लिया और सेकंड केस में मैंने आपको आउटबाउंड का एग्जांपल दिया। इनबाउंड digital marketing में क्या था? इनबाउंड digital marketing में ये था कि हमारा कंटेंट इतना स्ट्रांग है, इतना स्टैब्लिश्ड है, हमने इतने अच्छे एफर्ट्स कर रखे हैं कि लोग अगर हमारी वेबसाइट से रिलेटेड चीजें सर्च करते हैं तो हमारी वेबसाइट उन्हें शो होती है। तो this is basically inbound. वो सर्च कर रहा है, उसने पहले वाले एग्जांपल मैंने लिया था कि वो यूजर ने कीवर्ड टाइप किया, गूगल में जाता है, वहां सर्च करता है कि भाई अगर उसे जो है आईएएस की कोचिंग में एडमिशन लेना है तो सर्च करता है best IAS coaching in Delhi. तो हमने अपनी वेबसाइट के ऊपर इतने अच्छे एफर्ट किए, हमने अपना एसईओ इतना अच्छा किया, that is search engine optimization इतना अच्छा किया कि हमारी वेबसाइट वहां पर रैंक हो रही है। तो जब कोई यूजर सर्च कर रहा है तब हमारी वेबसाइट रैंक हो रही है। This is basically called as inbound marketing. तो ये हमारे एफर्ट्स हैं। तो हम digital marketing में इनबाउंड digital marketing के ऊपर बहुत ज्यादा फोकस करेंगे, क्योंकि यहां पर देखो, यहां पर क्या है, यहां पर आप किसी को एनॉय नहीं कर रहे हो, यहां पर मैं उसको जबरदस्ती नहीं बता रहा हूं कि देखो मेरी आईएएस की कोचिंग है, मेरी आईएएस की कोचिंग है। यहां पर जब यूजर ने सर्च किया तब मेरी वेबसाइट उसको दिखी। जब यूजर सर्च करेगा गूगल में तब उसे हम गूगल एड्स अपना दिखाएंगे। तो वहां पर इंटेंट है, वहां पर इंटेंट मैच हो रही है, यानी यूजर सर्च कर रहा है, हमारा ऐड दिख रहा है। हम जबरदस्ती नहीं कर रहे हैं, हम पुश मार्केटिंग नहीं कर रहे हैं। तो that is basically called as inbound digital marketing. Digital marketing दो तरीके की, इनबाउंड एंड आउटबाउंड। इनबाउंड में क्या होता है गाइस? इनबाउंड में ये होता है कि जब कभी कोई यूजर कुछ सर्च कर रहा है, इंटेंट मैच होती है, उस वक्त आप अपना प्रोडक्ट या सर्विस के बारे में उसे दिखाते हो और वो सारी चीजें करने के लिए जो भी digital marketing के एफर्ट्स आप करते हो वो इनबाउंड मार्केटिंग में काउंट होते हैं। आउटबाउंड मार्केटिंग में आप थोड़ी सी पुश कर रहे हो, राइट। वो अपने सोशल मीडिया के ऊपर ब्राउज कर रहा है, आपने उसे अपना ऐड दिखा दिया। वो ट्विटर के ऊपर जा रहा है, पहले केस में फेसबुक पे था, सेकंड केस में वो ट्विटर के ऊपर जा रहा है, आप उसे अपना ऐड दिखा रहे हो। That is basically called as push marketing, या उसको हम बोलते हैं आउटबाउंड मार्केटिंग। तो एग्जाम्पल भी एक बार हम लोग देख लेते हैं। यहाँ पर अगर आप देखो तो SEO, right, search engine optimization, this is inbound digital marketing. Content marketing, this is inbound digital marketing. वहीं पर सोशल मीडिया के एड्स, क्योंकि सोशल मीडिया पे यूजर क्या करने आता है, सोशल मीडिया पे अपने फ्रेंड से और जो भी पोस्ट वगैरह है उनकी, उनसे इंटरेक्ट होने आता है, बट आप उसे ऐड दिखा रहे हो, that is outbound digital marketing है। digital marketing ही क्यों? क्योंकि डिजिटल प्लेटफॉर्म्स को आप यूज कर रहे हो, सोशल मीडिया को यूज कर रहे हो, इंटरनेट को यूज कर रहे हो, तो digital marketing तो है, बट आउटबाउंड digital marketing है। अगर हमने ये इनबाउंड digital marketing की स्ट्रैटेजी बड़ी स्ट्रॉन्ग कर ली तो हमारा कन्वर्जन ऑटोमेटिकली बहुत ज्यादा हो जाएगा। रीजन कि जब कोई किसी चीज के बारे में सर्च कर रहा है, उसकी इंटेंट है, उस वक्त हमारा प्रोडक्ट या सर्विस या हमारा एड उसको दिखता है तो वो ज्यादा कनेक्ट करेगा, ना कि वो अपना ब्राउज कर रहा है, वो खरीदने नहीं आया है, आप जबरदस्ती उसको दिखा रहे हो, तो ऐसे में चांसेस कम होते हैं कि वहां पर कन्वर्जन हो, तो कन्वर्जन रेट बहुत अच्छा हो, ऐसे चांसेस बहुत कम होते हैं। हाँ, इंपल्स नेचर का प्रोडक्ट है तो काम बन जाएगा। अब देखो एक और नई चीज यहां से निकल के आई, मैं डिस्कस करता हूं इसको आपके साथ। इंपल्स नेचर के प्रोडक्ट्स क्या होते हैं कि जैसे मान के चलते हैं कि मैं सोशल मीडिया के ऊपर अपने फेसबुक के ऊपर ब्राउज कर रहा हूँ, ठीक है, ब्राउज कर रहा हूँ। अब वहां पर एकदम से मेरे को ऐड दिखा कि एक कोई टी शर्ट बिक रही है और वो टी शर्ट है पाँच सौ रुपए की, लेकिन अगर आप तीन टी शर्ट लोगे तो वो टी शर्ट आपको केवल पड़ेगी आठ सौ रुपए की, राइट। तो ये देखो आठ सौ रुपए का अब ऐड आपको दिखा तो आठ सौ रुपए खर्च करने के लिए ज्यादा लोग सोचते नहीं है। तो जब कभी भी ऐसे प्रोडक्ट्स होते हैं, ऐसी सर्विसेज होती हैं जो बड़े कम पैसे की हैं, तीन सौ रुपए, दो सौ रुपए, ढाई सौ रुपए, चार सौ रुपए, पाँच सौ रुपए, तो ऐसी चीजों के लिए यूजर कभी भी बहुत ज्यादा सोचता नहीं है, तो वहां पर आपको कन्वर्जन्स मिल सकते हैं। तो वहां पर आउटबाउंड मार्केटिंग में भी, मतलब यूजर तो फेसबुक के ऊपर टहल रहा है, यूजर फेसबुक अपना ब्राउज कर रहा है, बट आपने अपना ऐड वहां पर शो करा दिया, तो that is basically outbound marketing, outbound digital marketing. But वहां पर भी आपको कन्वर्जन्स मिल सकते हैं, आपको वहां पर भी कन्वर्जन्स मिल सकते हैं। The reason is वो जो प्रोडक्ट था वो इंपल्स नेचर का था, या वहां पर आपने नो ब्रेनर ऑफर दे दिया, मतलब बहुत ही जबरदस्त आपने ऑफर दे दिया कि वैसे तो टी शर्ट पाँच सौ रुपए की, भाई तीन ले लोगे तो आठ सौ रुपए में तीन टी शर्ट हम आपको दे देंगे। तो ऐसे केसेस जहां पर होते हैं वहां पर आउटबाउंड मार्केटिंग आपको कन्वर्जन या रिजल्ट दे सकती है, बट ज्यादातर केसेस में इनबाउंड मार्केटिंग हमें रिजल्ट देती है, इनबाउंड digital marketing, क्योंकि वहां पर यूजर सर्च कर रहा होता है। अब अगर यूजर सर्च कर रहा है, उसे टी शर्ट चाहिए, तो आप भले उसको पाँच सौ रुपए की भी दो, अगर उसको जरूरत है, नीड है, कीवर्ड सर्च कर रहा है कि भाई मुझे टी शर्ट चाहिए, तो ज्यादा से ज्यादा चांसेस हैं कि वहां पर कन्वर्जन हो, राइट। तो वहां पर अगर कोई उसे इंपल्स नेचर का प्रोडक्ट या सर्विस नहीं दिख रही है, इंपल्स बाइंग वहां नहीं, इंपल्स बाइंग मतलब ये जो मैंने आपको एग्जांपल बताया कि ठीक है अगर ऐसा ब्रेनर ऑफर आ गया, नो ब्रेनर ऑफर आ गया, तो वो तुरंत उसको खरीद लेगा, that is impulse buying. तो अगर वहां पर इंपल्स बाइंग नहीं भी है, इंपल्स बाइंग नहीं भी है, तब भी वहां पर कन्वर्जन हाई हो सकते हैं। किस केस में? इनबाउंड मार्केटिंग के केस में, इनबाउंड digital marketing केस में, but outbound digital marketing case में जो कन्वर्जन्स हैं वो कम रहते हैं अगर जो है प्रोडक्ट में इम्पल्स नेचर नहीं है, उस टाइप का ऑफर वाला प्रोडक्ट नहीं है। तो ये मेन डिफरेंस होता है कि आखिर इनबाउंड मार्केटिंग क्या होती है और आउटबाउंड मार्केटिंग क्या होती है। और इंपॉर्टेंट चीज हमें अपने दिमाग में थ्रू आउट this course इस बात को रखना है कि ज़्यादातर कोशिश हमें क्या करनी है कि हम इनबाउंड मार्केटिंग की तरफ ज़्यादा फोकस करें, क्योंकि वो ज़्यादा स्ट्रांग है और वहाँ पर कन्वर्जन्स होने के चांसेस ज़्यादा है। तो जितना ज़्यादा हम इनबाउंड मार्केटिंग के ऊपर फोकस करेंगे, हमारी डिजिटल मार्केटिंग जो है उतनी ज़्यादा हमारी स्ट्रांग होती जाएगी। ऐसा नहीं है, जैसे मैंने अभी आपको बताया, ऐसा नहीं है कि ये आउटबाउंड मार्केटिंग हमारी काम नहीं करेगी, आउटबाउंड मार्केटिंग बिल्कुल हमारी काम करेगी जैसे मैंने बताया आपको, लेकिन वो डिपेंड करता है ना प्रोडक्ट के ऊपर और, अ, सर्विस के ऊपर। फॉर एग्जाम्पल एक बात मान के चलते हैं, मैं, मैं ट्वेल्थ क्लास का स्टूडेंट हूँ, ऐसा मान के चलते हैं मैं ट्वेल्थ क्लास का स्टूडेंट हूँ और मेरे को कोई एक इंजीनियरिंग कॉलेज का ऐड दिखता है, इंजीनियरिंग कॉलेज का ऐड दिखता है, ठीक है, मेरे दिमाग में जरूर है ब्रांड अवेयरनेस जरूर हो गई इंजीनियरिंग कॉलेज की, बट क्या मैं जाके तुरंत एडमिशन ले लूंगा? क्योंकि इंजीनियरिंग कॉलेज की जो फीस है वो तो एक लाख रुपए है, तो क्या मैं तुरंत वहां पर जाके एडमिशन ले लूंगा? चांसेस बहुत कम है। तो मेरा ऐड दिख रहा है, उसके पैसे खर्च हो रहे हैं, लोग क्लिक कर रहे हैं, उसके पैसे खर्च हो रहे हैं, बट क्या वो जो कैंडिडेट है या मैं हूं जो तुरंत जाके एडमिशन लूंगा? नहीं, ऐसा केस नहीं होगा। तो ये क्या हो रही है? आउटबाउंड मार्केटिंग। अब इसी को समझो, कोई मैं, मैं वही कैंडिडेट हूं, ट्वेल्थ क्लास पास आउट हूं, अब मैं गूगल पे जाके ऊपर सर्च करता हूं best engineering college in Delhi, best engineering college in Jaipur, how can I take admissions into engineering college, what is the requirement of engineering, uh, admissions in engineering college. अब ये, ये सारी चीजें मैं सर्च कर रहा हूं। तो यहां पर मेरी इंटेंट है, मेरी खुद की इंटेंट है। तो अब अगर मेरा ऐड दिखता है तो चांसेस हैं कि वो, वो फॉर्म भरे, वो इंक्वायरी करे, ये सारी चीजें करे। तो दोनों में डिफरेंस समझ में आए। एक था हमारा आउटबाउंड मार्केटिंग, जहां पर होती है भी डिजिटल मार्केटिंग, ऐसा नहीं कि डिजिटल मार्केटिंग नहीं है, करते भी हैं हम, बट अगर आप ये सोच के करोगे कि यहां से मेरे को कन्वर्जन बहुत ज्यादा मिल जाएंगे आउटबाउंड डिजिटल मार्केटिंग से, तो वो थोड़ा सा गलत हो जाएगा। इनबाउंड डिजिटल मार्केटिंग की स्ट्रेटेजी जितनी स्ट्रांग होगी, आपके फ्यूचर में कन्वर्जन आने के चांसेस उतने ज्यादा होंगे। तो गाइज I believe अभी आपको समझ में आ गया होगा कि डिजिटल मार्केटिंग भी दो तरीकों से होती है, एक है हमारी इनबाउंड डिजिटल मार्केटिंग, एक है outbound digital marketing. Digital marketing दो तरीके की है नहीं, दो तरीकों से होती है। दो तरीके की होने का मतलब अलग हो गया, डिजिटल मार्केटिंग तो बहुत तरीके की है, जैसे एसईओ है, गूगल एड्स है, ये सारी चीजें, बट ये सारी चीजें मिला के दो अलग-अलग कैटेगरीज बनी हुई हैं, दो अलग-अलग प्रोसेस बनी हुई हैं जिनके थ्रू हम डिजिटल मार्केटिंग करते हैं। गाइस इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि आखिर ये डिजिटल मार्केटिंग का स्कोप क्या है, आज की डेट में डिजिटल मार्केटिंग का क्या स्कोप है। गाइस इसके लिए हमें ये समझना पड़ेगा कि पूरी दुनिया में आज के टाइम में इंटरनेट कितना यूज हो रहा है, कितने लोग जो हैं वो इंटरनेट यूज करें, पूरे वर्ल्ड की पॉपुलेशन का अगर हम कंपैरिजन करें तो उसमें से कितने लोग आज की डेट में इंटरनेट को यूज करते हैं। क्योंकि जो डिजिटल मार्केटिंग है या डिजिटल मार्केटिंग का जो स्कोप है, डिजिटल मार्केटिंग का जो फ्यूचर है, अगर हम डिजिटल मार्केटिंग सीख लेते हैं तो हमारे पास क्या अपॉर्चुनिटीज हैं, ये सारी चीजें इस बात से भी रिलेट करती हैं कि आज के टाइम में इंटरनेट कितना पॉपुलर है और इंटरनेट कितना ज़्यादा एक्सेसिबल है। लोगों तक आज इंटरनेट की पहुँच है, लोग चाहे वो आप इंडिया के गाँव को देख लें, वहाँ पर भी आज के टाइम में इंटरनेट अवेलेबल है। तो जहाँ पर इंटरनेट अवेलेबल है वहाँ पर आप अपना ऐड दिखा सकते हैं, जहाँ पर इंटरनेट अवेलेबल है वहाँ पर आप अपने ब्रांड को पहुँचा सकते हैं, अपनी सोशल मीडिया प्रोफाइल को पहुँचा सकते हैं, फेसबुक एड्स आप अपने चला सकते हैं। तो digital marketing का स्कोप कहीं ना कहीं इस बात पे भी डिपेंड करता है कि पूरे वर्ल्ड में, पूरे ग्लोब में इंटरनेट यूजर्स कितने हैं और वो इंटरनेट यूजर्स किस स्पीड से बढ़ रहे हैं। यानी कि अगर हम कंपैरिजन करें दो साल पहले, तो दो साल पहले जो इंटरनेट यूजर्स थे पूरी दुनिया में वो कितने थे, उसका कंपैरिजन कर लेते हैं हम इंडिया से कि दो साल पहले इंडिया में इंटरनेट यूजर्स कितने थे और आज को अगर हम कंपेयर करें कि आज इंटरनेट यूजर्स कितने हैं, तो आपको पता चलेगा कि ये जो ग्राफ है, जो इंटरनेट यूजर्स के इंक्रीज होने का ग्राफ है, ये एक्सपोनेंशियली बढ़ रहा है। यानी कि ये धीरे-धीरे नहीं बढ़ रहा है, ये एक्सपोनेंशियली बढ़ रहा है। यानी पहले 100 थे तो आज 200 हो रहे हैं, फिर 400 हो रहे हैं, इस टाइप से इंटरनेट यूजर्स का ग्राफ बढ़ रहा है। और जैसे-जैसे ये इंटरनेट यूजर्स का ग्राफ बढ़ रहा है, वैसे-वैसे digital marketing के फील्ड में अपॉर्चुनिटीज बढ़ती जा रही हैं, स्कोप बढ़ता जा रहा है। अलग-अलग बहुत सारे ऑप्शन हैं आज हमारे पास करियर के पॉइंट ऑफ व्यू से, खुद का बिजनेस शुरू करने के पॉइंट ऑफ व्यू से कि हम digital marketing को यूज कर सकते हैं। तो गाइज आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं स्कोप ऑफ digital marketing की। और जैसे मैंने बताया कि इसके लिए जरूरी है कि हम इस बात को सबसे पहले समझें कि किस तरीके से जो इंटरनेट यूजर्स हैं दुनिया में वो बढ़ रहे हैं। तो अगर हम कुछ डेटा को लें, स्टैट्स को लें, तो यहाँ पर आप देख सकते हो 2017 की ये डेटा है कि 50% of the population of the world is now internet equipped, यानी 50% पॉपुलेशन जो दुनिया की है उसको आज इंटरनेट का एक्सेस है। और वहीं पर अगर हम इस चीज को इस तरीके से देखने की कोशिश करते हैं, जैसे यहाँ पर अगर आप देखो तो यहाँ पर अगर हम देखें तो ये वाला जो, जो हमारे पास मार्क है जहाँ पर कुछ इंटरनेट यूजर्स हैं इन ईयर 2009, और अगर हम यहाँ पर 2015 को देखें या 2017 को देखें तो हम ऑलमोस्ट डबल कर गए। गाइस हम ऑलमोस्ट डबल कर गए। 6 से 7 सालों के अंदर हमारे जो इंटरनेट यूजर्स हैं वो डबल हो गए। अगर इनको नेक्स्ट 7 ईयर से कंपेयर करो तो और ज्यादा जो है ये इंटरनेट यूजर्स का काउंट जो है वो और ज्यादा बढ़ जाएगा। जितना ज्यादा इंटरनेट यूजर्स का काउंट बढ़ेगा उतनी ज्यादा हमारे पास अपॉर्चुनिटी होगी कि digital marketing को यूज करके हम दूसरे के बिजनेसेस को या अपने बिजनेसेस को लोगों तक प्रमोट कर सके। तो digital marketing का स्कोप डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है इंटरनेट यूजर्स के। नेक्स्ट हम लोग कुछ और डेटा देखते हैं जिससे आपको और ज्यादा क्लियरिटी होगी। अगर हम बात करें जो ग्लोबल इंटरनेट यूजर्स हैं वो कितने हैं, लगभग 4.1 बिलियन ग्लोबल इंटरनेट यूजर्स हैं। और ये जो आप सोर्स देख रहे हो ये विकिपीडिया का सोर्स है, राइट। विकिपीडिया से ये, अ, जो इमेज है इसका सोर्स विकिपीडिया है। बाकी अगर हम बात करें ये डेटा कब की है तो ये फरवरी 2019 की, मतलब रीसेंट डेटा है, बहुत ही पुरानी डेटा नहीं है। फरवरी 2019 में इंडिया में जो इंटरनेट यूजर्स थे उनका काउंट लगभग लगभग 400 मिलियन टच कर रहा था।
400 मिलियन, और आज की डेट में ये और भी ज्यादा इंक्रीज हो गया है। तो अगर हम इंडिया और चाइना की जो इंटरनेट यूजर्स हैं इनको कंबाइन करके देखें तो वर्ल्ड का 50% टू 60% यूजर इंटरनेट कंजम्पशन जो हो रहा है वो केवल इन दोनों कंट्रीज से हो रहा है और इसमें इंडिया भी है। तो हमारे पास इंडिया में बहुत ही बड़ा स्कोप है कि हम digital marketing को यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट कुछ डेटा के ऊपर हम लोग और ध्यान देते हैं यहाँ पर, तो और ज्यादा आपको क्लियरिटी होगी कि digital marketing का स्कोप क्या है। गाइज पहले क्या होता था कि हम डोर टू डोर एडवर्टाइजमेंट्स करते थे, वर्ड बाय माउथ पब्लिसिटी होती थी, रेडियो अनाउंसमेंट होते थे, टीवी कमर्शियल्स होते थे, ये सारी चीजें थी। इंडिया भी इन सारी चीजों के ऊपर रिलाई करता था। बट आज के टाइम में जब इंटरनेट की एक्सेसिबिलिटी इतनी आसान हो गई, लोगों के पास इंटरनेट इतनी आसानी से अवेलेबल है, इतने चीप, अ, रेट्स में अवेलेबल है, सारे जो हमारे पास डिवाइसेस हैं वो इंटरनेट इक्विप्ड हैं, ऐसे में पूरे का पूरा जो ट्रेडिशनल मार्केटिंग है उसमें एक शिफ्ट हमें देखने को मिला है और वो जो शिफ्ट है वो traditional marketing to digital marketing है। तो ये जो सारे डेटा है, ये जो सारी इंफॉर्मेशन है, ये जो सारा शिफ्ट है, ये इस बात को बताता है कि जो फ्यूचर है digital marketing का वो बहुत ब्राइट है और जो स्कोप है digital marketing का वो बड़ा वाइड है। मतलब digital marketing आज के टाइम में हर टाइप ऑफ बिजनेस में, चाहे वो हम एजुकेशन की बात करें, एजुकेशन में digital marketing का यूज हो रहा है, चाहे हम वो ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री की बात करें, ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री में आज जो है digital marketing यूज हो रही है, चाहे हम वो एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री की बात करें उसमें, चाहे हम न्यूज़ की बात करें उसमें, तो जो स्कोप है digital marketing का, यानी हम बात करें कि किन इंडस्ट्रीज में हम digital marketing को यूज कर सकते हैं, तो आज के टाइम में जितनी भी अवेलेबल इंडस्ट्रीज हैं सब में आप digital marketing को यूज कर सकते हैं। आगे बात करते हैं हम लोग, यहाँ पर मेरे पास जो एक डेटा है वो ऑनलाइन शॉपिंग से भी रिलेटेड है। गाइस 69 मिलियन ऑनलाइन शॉपर्स थे हमारे पास 2016 में, जो 2017 में 100 मिलियन हो गए और इंडिया में इंडिया में 100 मिलियन 2017 में थे और इंडिया में जो ऑनलाइन शॉपर्स थे वो 200 मिलियन से भी ज्यादा हो गए इन ईयर 2019। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि ई कॉमर्स जो है अभी पीक पे है, यानी ई कॉमर्स बिजनेस अभी पीक पे है। अगर ई कॉमर्स बिजनेस पीक पे है, अमेजॉन जैसी, फ्लिपकार्ट जैसी और भी ऐसी बहुत सारी जो ई कॉमर्स वेबसाइट है, अगर वो बिजनेस कर रही है, आज के टाइम में बिजनेस कर रही है, तो उस बिजनेस के लिए एडवर्टाइजमेंट करने के लिए, एड्स रन करने के लिए भी तो ह्यूमन रिसोर्स की जरूरत है, लोगों की जरूरत है। अब लोगों की जरूरत है तो स्किल की भी जरूरत है, स्किल्ड लोगों की जरूरत है। अब स्किल्ड लोगों की जरूरत है तो लोगों को digital marketing आनी चाहिए, क्योंकि यहाँ पर अपॉर्चुनिटी बहुत ज्यादा है। और ये चीज जैसे मैंने आपको बताया, ये जो ग्राफ है ये यहाँ पर रुकने वाला नहीं है, ये ग्राफ एक्सपोनेंशियली इंक्रीज हो रहा है। और कोविड नाइनटीन के बाद ये सिचुएशन और तेजी से, मतलब ये जो नंबर्स आप यहाँ पर देख रहे हो ये और तेजी से एक्सेलरेट होना शुरू हो गए, यानी कि इसमें जो ग्रोथ है वो और ज्यादा बढ़ गई, राइट। क्योंकि कोविड नाइनटीन के बाद लोगों को लगा कि digital marketing के थ्रू आज के टाइम में किसी भी बिजनेस को स्केल किया जा रहा है, तो इस वजह से digital marketing का जो स्कोप है वो और ज्यादा वास्ट हो गया। बहुत सारे जो अलग-अलग टाइप ऑफ बिजनेसेस हैं उन्होंने digital marketing की वैल्यू को पहचाना और अब digital marketing की स्ट्रेटजीज को उन्होंने यूज करना स्टार्ट कर दिया।
आगे बात करते हैं हम लोग। गाइज यहाँ पर अगर हम देखें स्कोप या करियर अपॉर्चुनिटी क्या है, सीख लेंगे हम digital marketing, बहुत सारी चीज़ें हैं जैसे एसईओ था, गूगल एड्स था, फ्रीलांसिंग है, सारी चीज़ें हम समझ लेंगे, बट उसके बाद करेंगे क्या, क्या अपॉर्चुनिटीज हमारे पास। तो तीन मेजर अपॉर्चुनिटीज हैं हमारे पास। फर्स्ट is freelancing. हम फ्रीलांसिंग की तरफ मूव कर सकते हैं, हम फ्रीलांसिंग प्रोजेक्ट्स ले सकते हैं। जो भी हमने सीखा, अगर हमने एसईओ सीखा है, अगर हमने गूगल एड्स चलाना सीखा है, तो इससे रिलेटेड हम फ्रीलांसिंग प्रोजेक्ट्स ले सकते हैं और फ्रीलांसिंग प्रोजेक्ट्स के थ्रू हम अर्निंग कर सकते हैं। जॉब पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो बहुत सारी जो एमएनसीज हैं वो आज के टाइम में digital marketing candidates को ढूंढ रही हैं, digital marketing में स्किल्ड कैंडिडेट्स को ढूंढ रही हैं। बहुत सारे जो स्टार्टअप्स हैं वो उनका पूरे का पूरा जो मार्केटिंग कैंपेन है वो आज के टाइम में digital marketing के ऊपर ही बेस्ड है। इवन बहुत सारे जो पॉलिटिकल कैंपेन्स हैं वो भी आज के टाइम में digital marketing के थ्रू ही हो रहे हैं। आप देखते हैं कि गवर्नमेंट कोई भी स्कीम लॉन्च करती है तो आप क्या देखते हो, फेसबुक के ऊपर इसका ऐड आ रहा है, टीवी, टीवी के ऊपर ऐड आ रहा है। तो डिजिटल मीडिया, digital marketing इनको अलग नहीं किया जा सकता। किसी भी टाइप का मार्केटिंग कैंपेन जो आज की डेट में 2020 में हो रहा है, चाहे वो प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन कर रही हो, चाहे वो गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन कर रही हो, चाहे छोटे बिजनेसेस कर रहे हो, चाहे बड़े बिजनेसेस कर रहे हो, उनको डिजिटल मार्केटर्स की जरूरत है, उनको digital marketing के ऊपर जाना पड़ेगा। तो यहाँ पर जॉब की भी बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज आ जाती हैं। नेक्स्ट वीडियो में मैं जॉब के ऊपर और भी ज़्यादा जो है फोकस करके बात करूंगा कि कितनी जॉब्स हैं, पे स्केल क्या है, अलग-अलग तरीके से कौन-कौन सी जॉब्स हैं, हर जॉब में लगभग कितनी सैलरी है, कितना टाइम लगता है एस्टैब्लिश करियर बनाने में। आप जब जॉब स्टार्ट करते हो तो फिर इंटर्नशिप करते हो, उसके बाद और ज़्यादा एक्सपर्ट होते हो, तो किस स्केल तक, किस लेवल तक आपका जो, अ, प्रोफाइल है वो जा सकती है, इन सारी चीज़ों को हम लोग डिस्कस करेंगे। Then एक अपॉर्चुनिटी आपके पास ये भी है कि आप अपनी digital marketing agency set कर सकते हैं, यानी कि आप अपना स्मॉल बिजनेस स्टार्ट कर सकते हैं, आप अपनी digital marketing agency set कर सकते हैं और वहां पर आप digital marketing से रिलेटेड बहुत सारे प्रोजेक्ट्स ले सकते हैं, जो चीज़ें मैं आपको सिखाऊंगा, जैसे एसईओ आप सीखेंगे, गूगल एड्स सीखेंगे, तो इन सारी चीज़ों से रिलेटेड फेसबुक एड्स आप सीखेंगे, इन सारी चीज़ों से रिलेटेड आप जो है प्रोजेक्ट्स दूसरे, अ, जो बिजनेसेस हैं उनके प्रोजेक्ट्स आप ले सकते हैं और उनके लिए एडवर्टाइजिंग कैंपेन्स रन कर सकते हैं, एड रन कर सकते हैं, एसईओ कर सकते हैं, ये सारी चीज़ें कर सकते हैं। तो आप अपना बिजनेस भी स्टार्ट कर सकते हैं, क्योंकि जैसे मैंने आपको बताया कि digital marketing का स्कोप अब बहुत वास्ट हो गया है और इसमें अभी बहुत ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ हैं। तो इस पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत सारे बिजनेसेस जो हैं वो आज के टाइम में एजेंसीज को ढूंढ रहे हैं। वो चाहते हैं कि उनका जो बिजनेस है, उनके जो मार्केटिंग कैंपेन्स हैं वो एजेंसीज मैनेज करें, क्योंकि वो लोग एक्सपर्ट होते हैं। एजेंसीज मतलब वो जो हमारी digital marketing agencies, क्योंकि वो लोग एक्सपर्ट होते हैं तो वो आपको कुछ सर्विस चार्ज देते हैं और उसके बेसिस पर, उस सर्विस चार्ज के बेसिस पर आप उनके लिए कैंपेन्स और उनके एडवर्टाइजिंग कैंपेन्स, उनकी वेबसाइट का एडवर्टाइजमेंट्स, ये सारी चीज़ें आप करते हो। तो ये तीन जो हैं मेजर अपॉर्चुनिटीज़ हैं करियर पॉइंट ऑफ व्यू से आपके पास। आप फ्रीलांसिंग कर सकते हैं, आप जॉब कर सकते हैं।
जॉब में भी आप छोटी कंपनी, स्टार्टअप्स, छोटी कंपनी, स्मॉल बिजनेसेस के साथ काम कर सकते हो और एमएनसीज, बड़ी कंपनी जैसे टीसीएस है, जैसे इन्फोसिस है, यहाँ पर भी digital marketing की बहुत ज़्यादा डिमांड है और बहुत सारी वैकेंसीज होती है, तो वहाँ पर भी आप जॉब कर सकते हैं। अगर आप कोई अपना बिजनेस सेटअप करना चाहते हैं, अपनी digital marketing एजेंसी खोलना चाहते हैं, तो वो भी आप खोल सकते हैं। कुछ स्मॉल लिमिटेड, अ, जो है एम्प्लॉयज़ के साथ आप काम कर सकते हैं और फिर आप बाहर से प्रोजेक्ट्स ले सकते हैं, यानी कि बाहर से आप काम ले सकते हैं, प्रोजेक्ट्स ले सकते हैं और फिर उनको आप कंप्लीट करा सकते हैं। तो ये digital marketing का स्कोप है और जैसे-जैसे इंटरनेट अवेलेबिलिटी, जैसे-जैसे इंटरनेट एक्सेसिबिलिटी, जैसे-जैसे इंटरनेट सस्ता होता जाएगा, लोगों तक मिलता जाएगा, ये अपॉर्चुनिटीज़ और ज़्यादा आपके लिए बढ़ती जाएंगी। जैसे-जैसे लोगों में अवेयरनेस आती जाएगी, वैसे-वैसे ये सारी अपॉर्चुनिटीज़ आपके लिए और ज़्यादा होती जाएंगी। Hello and welcome to digital marketing course by WS Cube Tech, myself Umar Taskeer. Guys, इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं digital marketing फील्ड में जॉब अपॉर्चुनिटीज कितनी हैं और किस-किस टाइप की जॉब्स हैं। तो इसके लिए हम लोग चलते हैं सीधे जॉब पोर्टल्स के ऊपर और वहां पर हम लोग देखने वाले हैं कि digital marketing की जॉब्स कौन-कौन सी हैं। तो सबसे पहले गाइस आप यहाँ पर देख सकते हो मेरे पास जो एक ये स्क्रीनशॉट है, ये है लिंक्डइन का, यानी लिंक्डइन का एक स्क्रीनशॉट है और यहाँ पर हम लोग पोस्ट करते हैं केवल digital marketing में। यहाँ पर सर्च कर रहा हूँ digital marketing जॉब्स को, तो आप देखोगे यहाँ पर मैंने ये हाईलाइट करके रखा हुआ है, ये है लगभग 4968। यहाँ पर ये जो फिगर लिखी हुई है that is 4968। तो आप देख रहे हो एक टाइम में आपको यहाँ पर कितनी जॉब्स दिख रही हैं, कितनी एक्टिव जॉब्स दिख रहे हैं, लगभग 5000 एक्टिव जॉब्स हैं। और आप इसको स्क्रॉल करोगे तो आप देखोगे बहुत सारी ऐसी एमएनसीज हैं, बहुत सारी ऐसी बड़ी कंपनीज हैं। जैसे यहाँ पर आप देख रहे हो क्लास प्रो, क्लास प्रो यहाँ पर दिख रहा है, तो आप जाके गूगल के ऊपर तुरंत चेक कर सकते हैं आप कि क्लास प्रो एक बहुत ही बड़ी कंपनी है, एक बहुत ही बड़ी, आ, कंपनी है जो बेसिकली सॉफ्टवेयर्स बनाती है, जनरली, आ, ट्यूशन क्लासेस के लिए, कोचिंग क्लासेस के लिए क्लास प्रो जो है सॉफ्टवेयर बनाती है। अब इनको भी देखो, यहाँ पर लिखा हुआ है digital marketing एग्जीक्यूटिव की जरूरत है, तो जॉब अपॉर्चुनिटीज है। एक एग्जांपल हम लोगों ने यहाँ पर देखा जो, अ, लिंक्डइन से रिलेटेड है कि लिंक्डइन के ऊपर हम लोग जाके देख रहे हैं कि जॉब अपॉर्चुनिटीज हैं। आप भी चाहे तो रियल टाइम में अभी जाके आप सर्च कर सकते हैं। मैं कुछ और पोर्टल्स आपको दिखाता हूं ताकि और ज्यादा आपको चीजों के बारे में पता चले। हम यहाँ पर हैं, अ, नौकरी डॉट कॉम के ऊपर, तो नौकरी डॉट कॉम के ऊपर भी मैं जाके सिंपली digital marketing ही सर्च मार रहा हूँ। यहाँ पर मैं digital marketing सर्च कर रहा हूँ और देख रहे हैं हम लोग यहाँ पर मैंने कोई एक्सपीरियंस नहीं सेलेक्ट किया हुआ है। और यहाँ पर जो हमें नंबर दिख रहा है वो कितना दिख रहा है, लगभग 13,703। ये नंबर आपको यहाँ पर दिख रहा है कि digital marketing में लगभग इतनी ज्यादा जॉब्स हैं। आप इनमें भी जाएंगे तो आप देखेंगे जैसे यहाँ पर account manager for digital marketing है, मतलब digital marketing में जो बहुत से अकाउंट्स होते हैं ना, क्लाइंट्स को मैनेज करना होता है, उसकी जो पोस्ट होती है उसको हम लोग अकाउंट मैनेजर बोलते हैं। साथ ही साथ ये जो है एक्सपीरियंस को भी यहाँ पर लिख रहे हैं कि इनको 0 से 3 इयर्स का एक्सपीरियंस वाले बंदे चाहिए, 0 से 3 इयर्स के बीच में उनका एक्सपीरियंस होना चाहिए। तो 13,000 हमको यहाँ पर दिख रहे हैं, राइट। तो जॉब अपॉर्चुनिटीज हैं। अगर हम इंडिया की बात करें तो इंडिया में बहुत सारी जॉब अपॉर्चुनिटीज अभी digital marketing को लेकर, और जो सबसे बड़ा रीजन है वो ये है कि digital marketing कहने में तो बड़ा छोटा सा वर्ड लगता है, बट इसके अंदर बहुत सारी चीजें, मतलब एक ये अम्ब्रेला टर्म है, digital marketing एक अम्ब्रेला टर्म है इसके अंदर बहुत सारी चीजें होती है, जैसे ईमेल मार्केटिंग। तो अब हो सकता है कि एक कंपनी के अंदर ईमेल मार्केटिंग का ही सेपरेट डिपार्टमेंट हो एक बड़ी कंपनी के अंदर। अगर हम सोशल मीडिया मार्केटिंग की बात करते हैं तो हो सकता है एक कंपनी के अंदर सोशल मीडिया मार्केटिंग का ही केवल एक सेपरेट डिपार्टमेंट हो। तो सोशल मीडिया मार्केटिंग मैनेजर होगा और उसके बाद जो है जूनियर मैनेजर होगा, फिर एग्जीक्यूटिव्स होंगे, फिर इंटर्न्स होंगे। तो बहुत सारे जो जॉब्स अपॉर्चुनिटीज है वो एक सेगमेंट में आ जाती है, digital marketing के एक पार्ट में आ जाती है, राइट, एक सेगमेंट में आ जाती है। तो ये एक रीजन भी है कि यहाँ पर बहुत सारी जो है जॉब अपॉर्चुनिटीज हैं और आप बहुत ही बिगिनिंग लेवल पर स्टार्ट कर सकते हैं। ऐसा नहीं यहाँ पर आपको पाँच साल दस साल का एक्सपीरियंस चाहिए एक बड़ी कंपनी में जाने के लिए, नहीं, तीन महीने छह महीने की एक अच्छी proper internship, proper knowledge, proper sound, अगर आपका बेस बहुत साउंड है तब भी आप जो है बहुत सारी कंपनीज में अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद हम लोग देखते हैं यहाँ पर ग्लास डोर का भी मेरे पास एक स्टैट है जो सैलरी से रिलेटेड है बेसिकली। ये भी बहुत सारे लोगों को कंफ्यूजन रहता है, तो मैंने बिल्कुल रियल टाइम डेटा यहाँ पर आप देख सकते हो। ग्लास डोर के ऊपर आप जाके सर्च कर सकते हो। सिंपली आप वहां digital marketing टाइप करोगे, आपको एवरेज सैलरी मिल जाएगी, राइट, एवरेज सैलरी। तो ये एवरेज सैलरी लगभग अगर हम बात करें तीन लाख अस्सी हजार के आसपास, तीन लाख बयासी हजार पर एनम है ये, पर एनम मतलब एनुअल जो पैकेज होता है वो यहाँ पर एवरेज है, राइट। इससे थोड़ा सा कम भी हो सकता है, इससे थोड़ा सा ज्यादा भी हो सकता है, बट ये जो सैलरी आप देख रहे हो ये एवरेज है। और यहाँ पर जो सबसे कम सैलरी आप देख रहे हो वो कितनी है, वो दो लाख रुपए साल के आसपास, जो सबसे कम सैलरी है वो दो लाख रुपए साल के आसपास है। तो स्टार्टिंग में क्योंकि ये टेक्निकल स्किल है, digital marketing पूरी प्रैक्टिकल बेस्ड एक नॉलेज है, तो स्टार्टिंग में आपको हो सकता है सैलरी उतनी ज्यादा ना मिले, बट इसमें ग्रोथ एक्सपोनेंशियल है। मतलब अगर आपने शुरुआत के एक दो साल सर्वाइव कर लिया, उसके बाद आपका फ्यूचर बहुत ज्यादा ब्राइट है, क्योंकि वहां पर फिर आपके जो सैलरी वो धीरे-धीरे नहीं बढ़ती। मतलब अगर आपने पंद्रह हजार से शुरुआत करी, बीस हजार से शुरुआत करी, तो ऐसा नहीं है दो साल बाद आपको बाईस हजार मिलेंगे या पच्चीस हजार मिलेंगे। दो साल बाद हो सकता है वो चालीस हजार हो जाए और उसके बाद हो सकता है वो अस्सी हजार हो जाए। तो यहाँ पर जो ग्रोथ है, सैलरी की भी जो ग्रोथ है, वो जो आपका एक्सपीरियंस है उसके साथ एक्सपोनेंशियल है, जो आपका ईयर्स ऑफ एक्सपीरियंस है उसके साथ एक्सपोनेंशियल होती है। तो ये भी एक अपॉर्चुनिटी बहुत अच्छी है। यहाँ पर हम लोगों ने देखा कि ये देखो, यहाँ पर अगर आपको डेट प्रॉपरली दिख रही हो तो ये फिफ्टींथ जुलाई ट्वेंटी ट्वेंटी की रिपोर्ट है, इस दिन की ये रिपोर्ट है, बड़ी ही रिसेंट रिपोर्ट है ये। एवरेज सैलरी हम लोगों ने देखी यहाँ पर थ्री एट टू के के आसपास है, यानी तीन लाख बयासी हजार रुपए पर एनम के आसपास है। फिर से यहाँ पर भी आप देखो तो यहाँ पर लिंक्डइन का और भी स्क्रीनशॉट है, इससे ये पता चलता है कि आखिर कौन सी जो कंपनीज हैं वो digital marketing के लिए हायरिंग कर रही हैं। मतलब हमें ये भी तो पता होना चाहिए कि इंडिया में ऐसी कौन सी कंपनीज हैं, ग्लोबली ऐसी कौन सी कंपनीज हैं जिनमें digital marketing की जरूरत है। बहुत सारे लोगों को कंफ्यूजन होता है, कहीं ऐसा तो नहीं कि बहुत छोटी-छोटी कंपनीज है जो digital marketing में काम कर रही है, बड़ी एमएनसीज जो जिनका जो प्रेजेंस है वो पूरे वर्ल्ड में है या पूरे इंडिया में है, ऐसी कंपनीज क्या digital marketing के लिए हायरिंग करती हैं? तो उसका आंसर ये है। देखो, अगर आप गूगल पे भी जाके सर्च करोगे companies hiring for digital marketing या top MNCs hiring for digital marketing, तो आपको पता चलेगा। जैसे एसेंचर, आप देख रहे हैं एसेंचर बहुत बड़ी कंपनी, आईबीएम ये बहुत बड़ी कंपनी है, तो अक्रॉस द ग्लोब हायरिंग करते हैं। जरूरी नहीं है कि आप जब इनमें इंटरव्यू देने के लिए जाए तो हो सकता है केवल आपको इंडिया के लिए वो हायर करें, नहीं, ऐसा भी हो सकता है कि आपको बाहर के लिए भी हायर करें या थोड़े टाइम के लिए आपको इंडिया में रखें, उसके बाद क्योंकि इनके जो क्लाइंट्स होते हैं, जो प्रोजेक्ट्स होते हैं वो जनरली बाहर के होते हैं, तो हो सकता है आपके पास ऑन साइट की भी अपॉर्चुनिटी आए। अगर आप मेहनत करते हैं, स्टार्टिंग में मेहनत करते हैं, तो आपके पास ऑन साइट यानी बाहर जाकर भी काम करने की अपॉर्चुनिटीज रहती है, क्योंकि ये एमएनसीज हैं। एसेंचर एसईएम के लिए हायरिंग करती है, यानी सर्च इंजन मार्केटर्स के लिए हायरिंग करती है। जब ये हम लोग सर्च इंजन मार्केटिंग पढ़ेंगे तब आपको समझ में आएगा कि अगर प्रॉपर आपने इसको स्किल कर लिया तो एसेंचर आपको हायर कर सकती है। एसेंचर के जो इंटरव्यूज होते हैं वो बड़े ओपन इंटरव्यूज होते हैं, मतलब नॉर्मली वॉक-इन्स होते हैं, आप सीधे जा सकते हो एसेंचर में और वहां पर आप जो है जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हो। एसेंचर है, विप्रो है, इसमें इसी तरीके से होता है। अभी कुछ टाइम पहले तो हर सैटरडे को हायरिंग थी, क्योंकि इतनी ज़्यादा digital marketing की रिक्वायरमेंट आ गई है इसके इस टाइम, और बहुत ज़्यादा स्किल्ड लोग हैं नहीं, बहुत सारे ज़्यादा लोग ऐसे हैं नहीं जिनको बहुत ज़्यादा स्किल, बहुत ज़्यादा स्किल्ड हो या बहुत अच्छे से जिनको digital marketing आती हो। तो ऐसे में क्या हुआ कि हायरिंग्स उन्होंने बहुत ज़्यादा कर दी, क्योंकि प्रोजेक्ट्स बहुत ज़्यादा हैं, बड़ी कंपनीज के पास प्रोजेक्ट्स बहुत ज़्यादा हैं, काम बहुत ज़्यादा है और स्किल्ड लोग हैं नहीं, तो उन्होंने वीकली हायरिंग स्टार्ट कर दी। ऐसा बहुत कम होता है कि वीकली हायरिंग हो, बट digital marketing के केस में ये एमएनसीज वीकली हायरिंग कर रही थी। अमेजॉन में भी रिक्वायरमेंट रहती है, आईबीएम जैसे मैंने यहाँ लिखा, कॉग्निजेंट यहाँ पर टेक्नोलॉजी सॉल्यूशंस है, तो ये वो सारी कंपनीज हैं जो हायरिंग करती हैं। अब यहाँ पर अलग-अलग मैंने पोजीशंस भी रख रखी है, थोड़ी सी और आपको आइडिया हो जाए। जैसे digital marketing manager की पोस्ट होती है, कंटेंट मार्केटिंग मैनेजर की होती है, कंटेंट राइटर्स की होती है, जैसे सोशल मीडिया के ऊपर या ब्लॉग के ऊपर या वेबसाइट्स के लिए हमें कंटेंट लिखने की जरूरत पड़ती है, राइट। कंटेंट हमें, क्योंकि वेबसाइट के ऊपर कुछ टेक्स्ट, कुछ इमेजेस, ये सारी चीजें तो होंगी, तो वो टेक्स्ट क्या होगा, वो टेक्स्ट किस तरीके से बिजनेस से रिलेटेड है, इन सारी चीजों के लिए हमें कंटेंट राइटर्स की जरूरत होती है। इनबाउंड मार्केटिंग मैनेजर्स की जरूरत होती है जो पूरी प्रोसेस को देखते हैं। Social media marketing experts, specialist की जरूरत पड़ती है, सर्च इंजन मार्केटर्स की, एसईओ वालों की, एसईओ एग्जीक्यूटिव्स की, कन्वर्जन रेट ऑप्टिमाइजर्स की और कॉपी राइटर्स की जो एड वगैरह लिखते हैं उनकी हमें जरूरत पड़ती है। तो इन सारे लोगों की जरूरत होती है जो digital marketing में काम करते हैं। आगे हम लोग बात करते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं थोड़ा सा मैंने एक ओवरव्यू आपको कंपनी स्ट्रक्चर के पॉइंट ऑफ व्यू से भी दिया है। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि सबसे पहले कंपनी में कौन होता है, सीईओ होता है, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर होता है, और उसके बाद अलग-अलग डिपार्टमेंट्स को सीईओ हेड करता है। उन्हीं में से एक डिपार्टमेंट होता है मार्केटिंग एंड सेल्स का। तो जैसे ये डिपार्टमेंट है मार्केटिंग एंड सेल्स का, तो इसका एक वाइस प्रेसिडेंट होता है। ये मैं हायरार्की बता रहा हूं ताकि आप जब ग्राउंड लेवल पर एंटर करेंगे, बिल्कुल नीचे जब आप एंटर करेंगे तो धीरे-धीरे विद the experience आप यहां तक पहुंच सकते हैं। तो वाइस प्रेसिडेंट मार्केटिंग एंड सेल्स होता है। उसके बाद हमारे पास, क्योंकि मार्केटिंग अलग-अलग तरीके की होती है, ऑफलाइन मार्केटिंग भी होगी, यहाँ पर एक digital marketing का डिपार्टमेंट होगा और इस डिपार्टमेंट को एक बंदा हेड करेगा, राइट, हेड करेगा, ठीक है। तो digital marketing हेड होगा। अब digital marketing में अलग-अलग डिपार्टमेंट होते हैं, digital marketing में अलग-अलग डिपार्टमेंट है। कौन से? कंटेंट मार्केटिंग मैनेजर है, इसके अंडर एक टीम होगी कंटेंट मार्केटिंग की। इनबाउंड मार्केटिंग मैनेजर है, इसके अंदर एक टीम होगी। सर्च इंजन मार्केटर है, उसके अंदर एक टीम होगी। एसईओ स्पेशलिस्ट है, सोशल मीडिया मैनेजर है, इन सब के अंडर जो है कुछ ना कुछ टीम होगी। तो बहुत सारे लोग होंगे यहाँ पर। हो सकता है वो लोग जो हैं वो एंट्री लेवल के लोग होते हैं। एंट्री लेवल मतलब जब आपकी जॉब लगती है तो आपकी जॉब इसी पोजीशन पे लगती है, या आप इंटर्न लेवल पे जाते हो, इंटर्नशिप करते हो आप तीन महीने की, उसके बाद आप एग्जीक्यूटिव वगैरह लेवल पर आ जाते हो और उसके बाद एक दो साल काम करने के बाद आप मैनेजर की पोस्ट पे पहुँचते हो, मैनेजर की रैंक पे पहुँचते हो। तो ये वाली, तब आपके नीचे या टीम लीड मैनेजर्स भी बोल सकते हैं, कुछ लोग इसको टीम लीड भी बोलते हैं। तो अलग-अलग कंपनीज में अलग-अलग हायरार्की होती है, कुछ लोग मैनेजर्स यहाँ लिखते हैं, कुछ लोग टीम लीड लिखते हैं। तो फिर उस, उस वक्त जब आप टीम लीड होते हैं तो आपके अंदर जो है, आपके अंडर जो है वो एक टीम, जो भी आपका रिस्पेक्टिव डिपार्टमेंट है उसके अंडर आपके आ, कुछ टीम काम करती है, कुछ लोग आपके काम करते हैं। तो ये, ये हायरार्की है कि किस तरीके से जो है digital marketing कंपनी में डिपार्टमेंट्स होते हैं। यहाँ पर फिर से एक स्क्रीनशॉट है और ये स्क्रीनशॉट है, जैसे आप देख सकते हो, ये मैंने digital marketing यहाँ पर केवल इंडिया में जॉब डाली तो यहाँ पर भी दस हज़ार एक सौ तेईस रिजल्ट दिखा रहे हैं, यानी दस हज़ार ओपनिंग अभी भी हैं digital marketing की फील्ड में, लेकिन अभी भी ये फिल नहीं हुई ना, इसका मतलब कि स्किल्ड लोगों की कमी है, राइट। आगे बढ़ते हैं हम लोग, तो अपॉर्चुनिटीज बहुत है। सैलरी को लेकर मैंने फिर से एक बार ब्रेक डाउन किया ताकि और ज्यादा आपको क्लियरिटी हो जाए। जैसे जीरो से वन ईयर के बीच में आप रहेंगे तो जनरली आपको इस स्केल में जो है सैलरी मिलेगी। अगर हम इसका एवरेज लें तो किसी भी डिपार्टमेंट में आप काम करेंगे digital marketing के, search engine optimization, social media, email, pay per click, freelance, content writer, WordPress के ऊपर आप काम करेंगे, अगर वेबसाइट्स वगैरह बनाएँगे, गूगल एनालिटिक्स देखेंगे, ई कॉमर्स स्पेशलिस्ट करेंगे, तो आपकी जो सैलरी है, स्टार्टिंग सैलरी, वो फिफ्टीन टू ट्वेंटी के होगी। ये डेटा है, ठीक है, बहुत सी जगहों से अलग-अलग ली हुई है, डेटा कंपाइल करी हुई है। बट आप अगर इस चीज को इस तरीके से देखें तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि फिफ्टीन थाउजेंड से फिफ्टी थाउजेंड और फिफ्टी थाउजेंड, अ, या फिफ्टी थाउजेंड से ज्यादा पहुँचने में आपको ज्यादा टाइम नहीं लगता है, दो से तीन साल लगते हैं। और ये आपके इंडिविजुअल कैपेसिटी पे भी डिपेंड करता है, कैपेबिलिटीज पे डिपेंड करता है, आपके हार्ड वर्क पे ऊपर डिपेंड करता है। सारे केसेस एक जैसे नहीं होते हैं। अगर मैंने कहा कि भाई आप जो है तीन गुना सैलरी पहुँच सकते हैं दो साल के अंदर, तो हो सकता है अगर आप बहुत अच्छे तरीके से काम कर रहे हैं, क्विक लर्नर हैं, चीज़ों को जल्दी सीख रहे हैं, तो आप डेढ़ साल के अंदर भी पहुँच सकते हैं। और ये भी डिपेंड करता है कि कंपनी की उस वक्त पॉलिसी किस तरीके की है। नेक्स्ट यहाँ पर हम लोगों ने एक और जो है आप देखें डेजिग्नेशन के हिसाब से, ये तो थोड़ा वर्क के हिसाब से कि किस डिपार्टमेंट में लगभग कितनी सैलरी होती है, और यहाँ डेजिग्नेशन जब एक ही डिपार्टमेंट में आप ऊपर बढ़ते जाते हो तो किस तरीके से आपकी सैलरी इंक्रीज होती है। तो वही चीज एग्जीक्यूटिव के लेवल पर देखो, वही चीज है जो मैंने अभी आपको बताया, फिर आपकी सैलरी बढ़ती जाती है।
थ्री टू फाइव ईयर्स के एक्सपीरियंस में आप चार से लेके आठ लाख के बीच में आपका पैकेज हो सकता है। पाँच साल के एक्सपीरियंस के बाद आपका पैकेज एट लाख प्लस हो सकता है, राइट गाइस। तो ये वो हमारे पैकेज है, ये हमारे सैलरी है, एक्सपीरियंस है और डेजिग्नेशन है। गाइस इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग समझने वाले हैं different types of digital marketing, right. कि digital marketing में हमारे पास और अलग-अलग तरीके के कौन-कौन से हमारे पास प्रोसेसेस हैं, ऐसे अलग-अलग तरीके की कौन-कौन से हमारे पास टाइप्स ऑफ digital marketing हैं या एक्टिविटीज़ हैं जो digital marketing में हम लोग करते हैं। सो गाइज इनको हम लोग बहुत डीप में हर मॉड्यूल में समझने वाले, बट यहाँ पर हम लोग थोड़ा सा एक ओवरव्यू ले लेते हैं, क्योंकि इससे पहले जो बेसिक इंट्रोडक्टरी क्लासेस थी उनमें हम लोगों ने ये समझने की कोशिश करी कि digital marketing क्या है, स्कोप क्या है, फ्यूचर क्या है, जॉब अपॉर्चुनिटीज़ क्या है, इन सारी चीज़ों को। तो गाइज हम लोग बात करते हैं कि आखिर अलग-अलग तरीके की digital marketing क्या होती है और इसका हम लोग एक ओवरव्यू ले लेते हैं और उसके बाद इन चीज़ों को मैं आपको इसी मॉड्यूल में और डिटेल में बता दूँगा। तो जो अलग-अलग टाइप्स ऑफ digital marketing है उसमें सबसे पहले आता है हमारा एसईओ, यानी कि सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन। अब सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन में हम लोग क्या करते हैं गाइस, हमारे जो एफर्ट्स होते हैं जब कभी भी हम सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन करते हैं तो हमारी कोशिश ये रहती है कि हमारी जो वेबसाइट है या हमारा जो वेब पेज है, जो भी हमारी वेबसाइट है वो सर्च इंजन में या गूगल में जो है ऑर्गेनिकली रैंक करे, गूगल में ऑर्गेनिकली रैंक करे। इसका मतलब ये हुआ कि हम डिसाइड करते हैं कि कुछ स्पेसिफिक कीवर्ड्स के ऊपर, जैसे कि हमारी अगर वेबसाइट डेवलपमेंट की कंपनी है तो मैंने एक एग्जांपल ले लिया कि मेरा जो कीवर्ड सिलेक्शन रहेगा, ये सारी चीज़ें मैं आपको अभी आगे बताऊँगा, बट अभी हम लोग, अ, जो है ओवरव्यू ले लेते हैं। मेरा जो कीवर्ड रहेगा वो जैसे रहेगा वेब डेवलपमेंट कंपनी। मैंने ये सेलेक्ट किया कि ये एक कीवर्ड है वेब डेवलपमेंट कंपनी। अब इस कीवर्ड के ऊपर जो मेरी वेबसाइट है वो पहली पोजीशन पर या पहले पेज के ऊपर आनी चाहिए। तो उस चीज़ के लिए जो भी हम एफर्ट्स करते हैं वो सारे हमारे सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन के एफर्ट्स होते हैं। और इसमें भी अंदर भी बहुत सारी चीज़ें हम लोग करते हैं जिसको अभी हम लोग आगे थोड़ा सा और समझेंगे। उसके बाद जो एक दूसरे टाइप की digital marketing होती है that is PPC. यहाँ पर हम पेड एड्स रन करते हैं। देखो पीपीसी या search engine marketing, search engine का मतलब ये हुआ, सर्च इंजन मार्केटिंग का ये मतलब हुआ कि जब कभी भी गूगल के ऊपर हम जाते हैं, जैसे यहाँ पर हम गूगल के ऊपर गए और यहाँ पर हम कोई क्वेरी करते हैं, क्वेरी मतलब कुछ भी हम अगर गूगल के ऊपर जाके सर्च कर रहे हैं तो जो हमें रिजल्ट्स दिखते हैं उसमें हमें दो तरीके के रिजल्ट्स दिखते हैं। एक हमें पेड रिजल्ट दिखता है, यानी कुछ रिजल्ट्स, कुछ एडवर्टाइजमेंट हम इस तरीके से करते हैं जिसके लिए हम कुछ पेमेंट करते हैं, पैसे देते हैं, राइट, पे करते हैं गूगल को, तो वो यहाँ पर हमारा शो होता है, राइट। That is PPC यानी पे पर क्लिक मॉडल हम उसको बोलते हैं, या हम उसको बोलते हैं सर्च इंजन मार्केटिंग। वहीं पर जो नीचे आपको रिजल्ट दिखते हैं, सारे ही रिजल्ट्स यहाँ पर पेड नहीं होते, सारे ही रिजल्ट्स यहाँ पर फ्री नहीं होते, कुछ रिजल्ट्स आपको यहाँ पर फ्री दिखते हैं जिनको हम बोलते हैं ऑर्गेनिक रिजल्ट्स। तो जब कभी भी आप ऑर्गेनिक रिजल्ट्स में अपनी वेबसाइट को रैंक कराना चाहते हैं, जैसे हमने बात करी थी अभी, तो उसको हम बोलते हैं सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन। और जब कभी भी आप सर्च इंजन में ही टॉप में यहाँ पर आप पेड एड्स के फॉर्म में अपनी वेबसाइट का यूआरएल या अपनी वेबसाइट को दिखाना चाहते हैं, यहाँ पर अपने रिजल्ट्स को दिखाना चाहते हैं, that is called as PPC. तो इन दोनों को हम लोग सीखेंगे किस तरीके से ये एड्स हम रन करते हैं और किस तरीके से हम अपनी वेबसाइट की रैंकिंग जो है उसको हम इंप्रूव करते हैं। थर्ड इज ईमेल मार्केटिंग, यानी कि अगर हमें ईमेल कैंपेन्स रन करने, अगर हमें अपने बिजनेस को प्रमोट करने के लिए, अपने प्रोडक्ट को प्रमोट करने के लिए या अपनी सर्विस को प्रमोट करने के लिए ईमेल्स को यूज करनी, ईमेल मार्केटिंग को यूज करनी है, तो हमें ईमेल मार्केटिंग आनी चाहिए। ईमेल मार्केटिंग भी digital marketing का ही एक पार्ट है। उसके बाद कंटेंट मार्केटिंग, यानी किस तरीके से हम कंटेंट लिखते हैं। अगर हमारी कोई वेबसाइट है या हम सोशल मीडिया के लिए कंटेंट लिख रहे हैं तो वहां पर भी हमें कुछ स्पेशलाइज्ड चीज़ों का ध्यान रखना पड़ता है, कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ों का ध्यान रखना पड़ता है कि कंटेंट किस तरीके का होना चाहिए, किस तरीके का कंटेंट जो है वो यूज़र फ्रेंडली हो सकता है, किस तरीके के कंटेंट को यूज़र इंटरनेट के ऊपर पढ़ते हैं, किस तरीके का कंटेंट हमारी वेबसाइट के ऊपर प्रेजेंट होना चाहिए। तो इन सारी चीज़ों की जब ज़रूरत पड़ती है तब हम कंटेंट की बात करते हैं, कंटेंट मार्केटिंग की बात करते हैं। कंटेंट के अलग-अलग फॉर्म होते हैं। इंटरनेट के ऊपर हमें टेक्स्ट के फॉर्म में कंटेंट मिलता है, इंटरनेट के ऊपर हमें इमेजेस के फॉर्म में कंटेंट मिलता है और इंटरनेट के ऊपर हमें वीडियोस के फॉर्म में कंटेंट मिलता है। तो किन सिचुएशंस में किस टाइप का कंटेंट हमें इस्तेमाल करना है और किस टाइप के प्लेटफॉर्म के ऊपर जाना है, ये सारी चीज़ें हम कंटेंट मार्केटिंग में कवर करते हैं। देन फेसबुक एड्स, जो हम लोगों ने बात करी, इससे पहले भी हमने बात करी थी कि फेसबुक एड्स भी हमारा digital marketing का ही एक पार्ट है। Then video marketing, YouTube optimization, यानी यूट्यूब के ऊपर हम अपने वीडियोस किस तरीके से क्रिएट करते हैं, किस तरीके से अपलोड करते हैं। जब कभी कोई सर्च करता है यूट्यूब के ऊपर जाके तो चांसेस कैसे बनेंगे कि हमारा वीडियो जो है ऊपर टॉप पे रैंक हो। जब तक आपका वीडियो टॉप पे रैंक नहीं होगा तब तक उसके ऊपर व्यूज़ नहीं आएंगे। तो किस तरीके से हम अपने वीडियो को टॉप में रैंक करा सकते हैं, किस तरीके से वीडियोस को वायरल कर सकते हैं, क्या कोई ऐसे ऑप्शंस हैं जिसके थ्रू हम यूट्यूब से अर्निंग कर सकते हैं, कितनी अर्निंग कर सकते हैं, क्या-क्या अलग-अलग अपॉर्चुनिटीज हैं अर्निंग की यूट्यूब के थ्रू। बेसिकली ये सारी चीज़ें हमारी कवर होती हैं यूट्यूब वाले पार्ट में। digital marketing का एक दूसरा पार्ट है जिसको हम बोलते हैं वीडियो मार्केटिंग या यूट्यूब मार्केटिंग। उसके बाद social media marketing. Social media marketing में क्या होता है कि हमें सोशल मीडिया के ऊपर अपना प्रेजेंस बनाना है और सोशल मीडिया के थ्रू हमें बहुत सारे जो एड्स हैं अलग-अलग सोशल मीडिया के थ्रू, इंस्टाग्राम के थ्रू भी, ट्विटर के थ्रू भी, फेसबुक के थ्रू भी हम एड्स रन कर सकें, उनके ऊपर प्रोफाइल्स बना सकें और वहां पर हम अपने बिजनेस का, अपने प्रोडक्ट का या अपने सर्विस का प्रेजेंस बना सकें। तो जब कभी भी हम सोशल मीडिया के ऊपर एडवर्टाइजमेंट्स करने की सोचते हैं, मार्केटिंग करने की सोचते हैं, तो वो हमारे digital marketing में सोशल मीडिया में काउंट होता है। सोशल मीडिया ऑप्टिमाइजेशन, अब मार्केटिंग और ऑप्टिमाइजेशन में फर्क ये है गाइस कि ऑप्टिमाइजेशन में ज़्यादातर हमारा फोकस इस बात के ऊपर होता है। जैसे एक एग्जांपल मैं लेता हूँ, छोटा सा एग्जांपल, कि जैसे आपने कोई फेसबुक पेज बनाया, तो अब फेसबुक पेज के ऊपर सारी इंफॉर्मेशन आपके बिजनेस की है या नहीं है। ये चीज़ काउंट होती है सोशल मीडिया ऑप्टिमाइजेशन में। आपने फेसबुक पेज तो बनाया बट उसकी इमेज नहीं प्रॉपर लगाई, आपने फेसबुक पेज तो बनाया बट फेसबुक पेज पे कवर फोटो होती है जो ऊपर हमें दिखती है, वो कवर फोटो आपने नहीं लगाई, आपके बिजनेस की वहां पर डिटेल्स नहीं प्रॉपर हैं। तो ये सारी चीजें क्या है, ये सारी चीजें हैं कि आपने सोशल मीडिया ऑप्टिमाइजेशन बेसिकली नहीं किया है। तो सबसे पहले हमें सोशल मीडिया ऑप्टिमाइजेशन करना होता है, उसके बाद हम ध्यान देते हैं कि सोशल मीडिया मार्केटिंग हम कैसे करेंगे। मार्केटिंग का मतलब फेसबुक पेज के ऊपर हम कब पोस्ट करेंगे, किस टाइम पोस्ट करेंगे, क्या चीज़ पोस्ट होगी, किस फॉर्मेट में पोस्ट होगी, इन सब का हमें कैलेंडर बनाना पड़ता है। कैलेंडर का मतलब ये हुआ कि एक शेड्यूल हमें बनाना पड़ता है और उस शेड्यूल को फॉलो करके हम सोशल मीडिया मार्केटिंग करते हैं। देन एफिलिएट मार्केटिंग, इसको भी हम लोग डिटेल में समझेंगे कि आखिर एफिलिएट मार्केटिंग क्या होती है और इससे हम लोग किस तरीके से अर्निंग करते हैं। वैसे एक जनरल अगर मैं आपको एक लाइन में डेफिनेशन बताने की कोशिश करूं तो एफिलिएट मार्केटिंग का मतलब ये होता है कि अगर किसी और का प्रोडक्ट है, जैसे ये पेन है, एग्जाम्पल के तौर पे मानते हैं कि ये पेन किसी और का है, कोई और इसका मैन्युफैक्चरर है या ओनर कोई और है। अब हम क्या कर रहे हैं, हम एज एन एफिलिएट, हम बोलते हैं खुद को एज एन एफिलिएट, जो मार्केटर होता है वो एफिलिएट बोलता है, वो एज एन एफिलिएट इस पेन को जो है दूसरे लोगों को बेच रहा है, ठीक है। अब बेचने का अलग-अलग तरीका हो सकता है, उसको ऐड चलाने आते हैं तो ऐड चला के वो अब जो ये पेन का ओनर है उसके पेन को बेच रहा है, इस पेन के कंपनी वाले को कुछ प्रॉफिट दे रहा है, तो उस पेन को जो वो बेच रहा है उसके बेसिस पे उसे कुछ फिक्स्ड कमीशन वगैरह मिलता है। तो that is basically affiliate marketing. तो डिजिटल मार्केटिंग में एफिलिएट मार्केटिंग का भी बहुत बड़ा रोल है। इसको हम किस तरीके से करते हैं और इसमें क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, इसको हम इस वाले सेक्शन में पढ़ेंगे। देन ऐप स्टोर ऑप्टिमाइजेशन, ये भी आज की डेट में बहुत ही इंपॉर्टेंट सेक्शन है। ऐप स्टोर ऑप्टिमाइजेशन, जैसे कि ऐप्स आज के टाइम में ऐप्स, मोबाइल ऐप्स बहुत ज़्यादा फेमस हैं, चाहे हम बात करें वो एंड्रॉइड ऐप्स की या हम बात करें आईओएस ऐप की, यानी कि एप्पल प्लेटफॉर्म के ऊपर जो ऐप्स हैं ये भी बहुत ज़्यादा फेमस हैं। तो ऐसे में हमें देखना है कि हमारी जो ऐप है वो हमेशा प्ले स्टोर में टॉप पे रहे, तो वो जो सारी हम एक्टिविटीज करते हैं वो ऐप स्टोर ऑप्टिमाइजेशन में होती है। तो गाइस थोड़ा सा हम लोग जैसे यहाँ पर हम लोगों ने बात करी, आ, इस पे हम लोगों ने देखा यहाँ पर कि ये एसईओ होता है, हमारा पीपीसी होता है, तो थोड़ा सा इसको मैं और आपको डिटेल में समझा देता हूँ और ज्यादा क्लियरिटी हो जाए। गाइस एसईओ का मतलब होता है सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन, और ये जो प्रोसेस है ये है कि जब कभी भी यूजर कोई क्वेरी करे, जैसे यहाँ पर कोई क्वेरी किया तो हमें क्या करना है, हमें टॉप पे रहना है। टॉप पे नहीं तो हमें फर्स्ट पेज पे रहना ही है, क्योंकि हमें ज्यादा से ज्यादा ट्रैफिक चाहिए। तो ये काम करने के लिए ऐसे ही आपकी वेबसाइट, आज आपने वेबसाइट बनाई, कोई सर्च करे आपकी वेबसाइट यहाँ गूगल में टॉप पे नहीं आएगी, इसके लिए हमें बहुत सारे एफर्ट्स करने पड़ते हैं। उन एफर्ट्स में अलग-अलग चीजें इन्वॉल्व होती हैं, तो उन एफर्ट्स को हमने अलग-अलग कैटेगरीज में बांट रखा है। एक को हम बोलते हैं ऑन पेज एसईओ, यानी जब कभी भी हम अपनी वेबसाइट जो हमने बनाई है, जिसको हम रैंक करना चाहते हैं, उसके ऊपर हम जब चेंजेस करते हैं, उसके ऊपर हम कुछ काम करते हैं, उसके कंटेंट में कुछ चेंजेस करते हैं, that is on page SEO.
ऑफ पेज एसईओ होता है जब हम बियॉन्ड वेबसाइट, मतलब अपनी वेबसाइट के ऊपर काम नहीं कर रहे हैं तो हम उसको ऑफ पेज एसईओ बोलते हैं। टेक्निकल एसईओ जैसे एग्जांपल है स्पीड, हमारी वेबसाइट बहुत क्विक गूगल में ओपन होनी चाहिए, हमारी वेबसाइट कोई सर्च करे तो बड़ी जल्दी, मतलब हमारी वेबसाइट कोई हिट करता है, ओपन करता है तो वो क्विकली ओपन हो, हमारी वेबसाइट सिक्योर हो, राइट। जो भी अगर वो हमारी वेबसाइट के थ्रू पेमेंट वगैरह कर रहा है तो वो सारी चीजें सिक्योर हो। ये सारे एस्पेक्ट काउंट होते हैं टेक्निकल एसईओ में। तो एसईओ में जो हमारी प्रोसेसेस हैं वो तीन पार्ट्स में डिवाइडेड है, मतलब तीन तरीके के काम हमें करने होते हैं। हमें ऑन पेज करना होता है, हमें ऑफ पेज करना होता है और हमें टेक्निकल एसईओ करना होता है। ये तीनों ही चीजें करनी होती हैं। अब जब तीनों ही चीजें हम करते हैं, हम मेहनत करते हैं, हम ये एफर्ट्स करते हैं, तो धीरे-धीरे हमारी वेबसाइट की जो रैंकिंग है वह इंप्रूव होती है और इसी को गाइस हम लोग एसईओ बोलते हैं। वहीं पर अगर हम एसईएम की बात करें तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने एक क्वेरी करी ऑनलाइन digital marketing कोर्स, और इस क्वेरी में अगर आप देखो तो यहाँ पर हमें एक छोटा सा एड एड दिख रहा है, राइट। इस स्क्रीनशॉट में आप देख सकते हो। तो टॉप में आपको इस टाइप के रिजल्ट दिखाई देते हैं। तो ये ऐड किस तरीके से बनते हैं, ये ऐड किस प्लेटफॉर्म के थ्रू बनते हैं, ये ऐड यहाँ पर किस तरीके से शो होंगे, ये सारी जो चीजें हैं ये हम सीखते हैं सर्च इंजन मार्केटिंग में, यानी एसईएम में। ये एसईओ नहीं है, ये एसईएम है, that is search engine marketing. और यहाँ पर हमारे पास जो ट्रैफिक आता है वो पेड ट्रैफिक आता है। इस चीज को थोड़ा सा नोट करना, एसईओ में हम कोई भी पैसा गूगल को नहीं देते हैं, वहीं एसईएम में यानी सर्च इंजन मार्केटिंग में ये जो ट्रैफिक है ये पेड है, यानी हमारा जो यहाँ एड शो हो रहा है अगर इसके ऊपर कोई क्लिक करेगा तो हमारा कुछ अमाउंट खर्च होगा, हमारे कुछ पैसे खर्च होंगे। तो सर्च इंजन मार्केटिंग एक पेड एक्टिविटी है, वहीं पर सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन एक फ्री एक्टिविटी है। दोनों ही केसेस में जो रिजल्ट्स हैं वो यहाँ हमारे सर्च इंजन रिजल्ट पेजेस में दिखाई देते हैं। इसको हम सर्च इंजन रिजल्ट पेज देख कहते हैं। जब भी आप गूगल के ऊपर जाओगे, यहाँ पर कुछ आप सर्च करोगे और कुछ रिजल्ट्स आएंगे, वो उसको हम बोलते हैं एसईआरपी। इसको ध्यान रखना, इसको हम बोलते हैं एसईआरपी यानी कि सर्च इंजन रिजल्ट पेजेस। तो रिजल्ट्स हमको यहाँ पर दिखाई देते हैं। We have to run ads from Google ads, जैसा मैंने बताया ये एड्स रन कहाँ से होंगे, तो ये एड्स गाइस रन होंगे गूगल एड्स के प्लेटफॉर्म के थ्रू। तो जब हम लोग गूगल एड्स समझेंगे तब बहुत डिटेल में हम लोग समझेंगे। तो गाइस इस वीडियो का पर्पस था कि हम लोग ये समझ सकें कि अलग-अलग तरीके की digital marketing क्या होती है। तो हम लोग देखा बहुत से तरीके की digital marketing होती है और थोड़े से डिटेल में कवर करने की कोशिश करी कि एसईओ क्या होता है और एसईएम क्या होता है। गाइस लास्ट के वीडियो में हम लोगों ने अलग-अलग टाइप्स ऑफ digital marketing को समझने की कोशिश करी, समझने की कोशिश करी कि कौन-कौन से अलग-अलग digital marketing है और सबकी हम लोगों ने एक-एक लाइन की डेफिनेशन भी देखी। हम लोगों ने समझा एसईओ क्या होता है, हम लोगों ने समझा SEM that is search engine marketing क्या होती है, फेसबुक एड्स क्या होते हैं, एफिलिएट मार्केटिंग क्या होती है, ईमेल मार्केटिंग क्या होती है। इवन हम लोगों ने ये भी समझा कि आखिर ये ऐप स्टोर ऑप्टिमाइजेशन क्या होता है। तो गाइज इस पर्टिकुलर वीडियो में उन्हीं जो हमने लास्ट वीडियोस में अलग-अलग टाइप्स ऑफ digital marketing समझी थी, उन्हीं में से हम लोग एक चीज को पिक कर रहे हैं which is affiliate marketing.
हम लोग समझने वाले हैं कि आखिर ये एफिलिएट मार्केटिंग क्या होती है, किस तरीके से काम करती है और किससे इस वाले मेथड से किस तरीके से हम अर्निंग कर सकते हैं, एफिलिएट मार्केटिंग के थ्रू हम किस तरीके से अर्निंग कर सकते हैं। तो गाइस सबसे पहले हम लोग बेसिक डेफिनेशन से समझने की कोशिश करते हैं कि आखिर एफिलिएट मार्केटिंग होती क्या है। तो basically it's the process of earning a commission, यानी कि earning a commission by promoting others people या कंपनीज प्रोडक्ट। तो अगर किसी दूसरी कंपनी के प्रोडक्ट को या किसी दूसरे इंडिविजुअल के प्रोडक्ट को, सर्विस को अगर आप प्रमोट करते हैं, अगर आप उसको सेल कराने में हेल्प करते हैं, तो उसकी वर्थ का आपको कुछ कमीशन मिलेगा। वो कमीशन पहले ही डिसाइड कर लेते हैं आप, राइट। वो कमीशन जो वो प्रोडक्ट ओनर होता है उसके साथ आप डिसाइड कर लेते हैं कि मुझे अगर मैं इस एक प्रोडक्ट को बिकवाता हूँ, ठीक है, अपने रिसोर्सेज से, अपनी मेहनत से, अपनी स्किल से अगर मैं आपके इस प्रोडक्ट को बिकवाता हूँ ऑनलाइन, क्योंकि मेरा ऑनलाइन इन्फ्लुएंस ज़्यादा है, मैं बिकवा सकता हूँ ऑनलाइन, मैं एड्स रन करके बिकवा सकता हूँ, और भी बड़े तरीके होते हैं, अभी हम लोग बात करेंगे। तो अगर मैं किसी भी तरीके से आपके प्रोडक्ट को बिकवा सकता हूँ, राइट, इसकी सेल्स इंक्रीज कर सकता हूँ, प्रमोट कर सकता हूँ, तो आप हमें कितना कमीशन देंगे। तो ये कमीशन डिपेंड करता है अलग-अलग प्रोडक्ट के ऊपर। जैसे कि अगर कोई प्रोडक्ट इस टाइप का है, जैसे कोर्सेज हैं, ऑनलाइन कोर्सेज हैं, तो ऑनलाइन कोर्सेज में कमीशन बहुत ज़्यादा होता है, राइट। ऑनलाइन कोर्सेज का कमीशन 50%, 60% भी हो सकता है। यानी कि अगर एक कोई कोर्स जो दस हज़ार रुपये की कीमत रखता है और कोई उस एफिलिएट उसको बेचवाने में हेल्प करता है, बिकवाने में हेल्प करता है, तो उसका कमीशन अगर 60%, 70% तक कमीशन है, यानी छः हज़ार रुपये, सात हज़ार रुपये तक वो कमीशन अर्न कर सकता है। इतना रिटर्न किसी भी बिजनेस में नहीं होता, बट ऑनलाइन में या digital marketing में आप देखते हैं तो कमीशन इतने हाई भी होते हैं, एफिलिएट मार्केटिंग के थ्रू इतने हाई भी होते हैं। अगर हम इस बात को समझने की कोशिश करें कि एफिलिएट मार्केटिंग एक किस टाइप की digital marketing है, तो बिल्कुल हमारा जो हमारा ऑफलाइन जो ब्रोकर और जो बिल्डर का रिलेशन होता है, बिल्कुल उससे मिलता जुलता है। जैसे एक बिल्डर के पास बहुत सारे फ्लैट्स होते हैं, बट वो फ्लैट्स हो सकता है वो फ्लैट सारे फ्लैट्स वो खुद ना बेच सकता हो, तो कई बार ब्रोकर्स उसको बेचने में हेल्प करते हैं। और बिल्डर और ब्रोकर में एक एग्रीमेंट टाइप का साइन होता है, एक म्यूचुअल एग्रीमेंट टाइप का साइन होता है कि भाई अगर तुम एक फ्लैट हमारा बिकवाओगे जिसकी कीमत दस लाख रुपए, बीस लाख रुपए जो भी है, तो हम आपको कुछ इतना percentage of amount as commission देंगे। सेम चीज़ यहाँ पर भी है, सेम चीज़ यहाँ ऑनलाइन भी है, digital marketing में भी है। और आज के टाइम में सारे बड़े बड़े प्लेटफॉर्म्स, इवन अगर आप देखेंगे तो अमेजॉन का भी अपना एफिलिएट है, यानी कि अमेजॉन के ऊपर जो आपको बहुत सारे प्रोडक्ट्स दिखते हैं, तो अगर आपको लगता है कि ये जो प्रोडक्ट यहाँ पर फॉर एग्जांपल ये पेन ही जो है, ये पेन जो है वो अमेजॉन के ऊपर अगर बिक रहा है और आपको लगता है कि आप अपने रिसोर्सेज से इस पेन को प्रमोट कर सकते हैं, इस पेन को बेच सकते हैं, राइट, तो इस पेन की जितनी भी कीमत है उससे आपको कुछ कमीशन मिलेगा। हाँ, अमेजॉन के ऊपर थोड़ा सा कमीशन कम है, बट आपको कमीशन मिलेगा। तो आप वहां पर साइन अप करते हैं, मतलब अमेजॉन प्रोग्राम में जाके आप प्रॉपरली साइन अप करते हैं, वहां पर अपना यूजर नेम आईडी बनाते हैं और फिर वहां से आपको एक लिंक मिलता है। जो भी प्रोडक्ट आप सेलेक्ट करते हैं उसका आपको एक लिंक मिलता है और आप उस लिंक को फॉरवर्ड करते हैं, उस लिंक के थ्रू एड्स चलाते हैं, उस लिंक को प्रमोट करते हैं, बेसिकली दूसरे लोगों तक लेकर जाते हैं। और अगर उस लिंक के थ्रू कोई खरीदता है तो आपको कुछ कमीशन मिलता है। तो एफिलिएट मार्केटिंग digital marketing में इस तरीके से काम करती है। तो मैंने आपको अमेजॉन का एग्जाम्पल बताया, और भी बहुत सारी चीज़ें हैं, जैसे अगर मैं एग्जांपल के तौर पे ले लूँ, मेरा कोर्स है, एक मेरा कोई digital marketing का कोर्स है जिसकी कीमत दस हज़ार रुपये है, तो अगर मैंने उस कोर्स के लिए आपको एफिलिएट बना दिया या आप उस कोर्स के लिए एफिलिएट बन गए, अब मैं आपको एक लिंक दे देता हूँ और उस लिंक के थ्रू जितने भी कोर्सेज हमें बिकेंगे तो हम ये मान के चलेंगे कि आपने उन कोर्सेज को बेचने में हेल्प करी, तो उसके बेसिस पे आपको हम कुछ कमीशन प्रोवाइड करेंगे। This is basically called as affiliate marketing. और ऑनलाइन मार्केटिंग में, digital marketing में, एफिलिएट मार्केटिंग के थ्रू बहुत ही ज़्यादा पैसा अर्न किया जा सकता है। गाइज अब इसमें कितने लोग इन्वॉल्व होते हैं इसको समझते हैं हम लोग, प्रोसेस को थोड़ा समझने की कोशिश करते हैं। तो एफिलिएट मार्केटिंग में गाइज तीन चीजें इन्वॉल्व हैं। एक तो है एफिलिएट नेटवर्क, एक है एफिलिएट्स। एफिलिएट्स वो हैं जो अर्न करना चाहते हैं, जिनको कमीशन मिलता है, वो हमारे एफिलिएट्स हैं, राइट। एफिलिएट नेटवर्क्स एक तरीके के मीडिएटर्स हैं, एक तरीके के मीडिएटर्स हैं, इसकी हम लोग बात करेंगे अभी। वेंडर्स वो हैं जिनके पास अपना प्रोडक्ट या सर्विस होती है, जिनके पास अपना प्रोडक्ट या सर्विस होती है वो वेंडर्स हैं। तो वेंडर क्या करता है, अपने आप को इन एफिलिएट नेटवर्क्स के ऊपर रजिस्टर करा देता है और जिसको भी एफिलिएट बनना होता है वो क्या करता है, वो इन नेटवर्क के पास जाता है और यहाँ पर क्योंकि बहुत सारे वेंडर्स लिस्टेड होते हैं, यहाँ पर बहुत सारे प्रोडक्ट्स लिस्टेड होते हैं, तो एफिलिएट क्या करता है, यहाँ से वो अपने हिसाब से जो भी जिस भी टाइप का वो प्रमोट प्रोडक्ट को प्रमोट करना चाहता है वो यहाँ से प्रोडक्ट सेलेक्ट कर लेता है, तो उसका कमीशन देख लेता है कि आखिर एक प्रोडक्ट के ऊपर कितना कमीशन उसे मिल रहा है, उस हिसाब से वो यहाँ से प्रोडक्ट सेलेक्ट कर लेता है। तो एफिलिएट नेटवर्क के बीच, बीच में जो है ये एक तरीके से मीडिएटर्स का काम करते हैं। एफिलिएट्स के बीच में जो हम जैसे लोग हैं, जैसे अगर हम एफिलिएट मार्केटिंग करना चाहते हैं तो एफिलिएट्स के बीच में और वेंडर्स के बीच में एफिलिएट नेटवर्क जो है वो मीडिएटर्स की तरह रोल प्ले करते हैं। तो वेंडर्स भी एफिलिएट नेटवर्क्स के ऊपर जाते हैं और अपने प्रोडक्ट को, अपने सर्विस को वहाँ लिस्ट कर देते हैं कि देखो भैया ये मेरा पेन है, फॉर एग्जांपल पेन का एग्जांपल लेते हैं कि ये मेरा पेन है, कोई वेंडर है वो गया एफिलिएट नेटवर्क के ऊपर रजिस्टर कर दिया, मेरा पेन है, सौ रुपए की कीमत है और ये यहाँ पर लिस्ट कर दे रहा हूँ मैं, अगर कोई भी इस पेन को बेचना चाहता है तो ठीक है मुझसे कांटेक्ट कर ले, मैं फिफ्टी परसेंट उसको कमीशन दूंगा। इवन वो बहुत सारी चीजें, मतलब अगर उस एफिलिएट को इस पेन को बेचने के लिए बहुत सारी चीजों की जरूरत होगी, जैसे इस पेन के वीडियो की, इस पेन के ग्राफिक्स की, इमेजेस की, वो सारी चीजें जो भी चीजों की जरूरत है, जो भी एसेट्स की जरूरत है उस पेन को बेचने के लिए एडवर्टाइजिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से, वो सारी चीजें वो वेंडर प्रोवाइड करता है, राइट। वो सारी चीजें वेंडर प्रोवाइड करता है। तो ये एफिलिएट मार्केटिंग कुछ इस तरीके से चलती है। अब बहुत से तरीके के गाइज एफिलिएट नेटवर्क्स हैं, बहुत से तरीके के एफिलिएट नेटवर्क्स हैं। कुछ जो एफिलिएट नेटवर्क्स हैं वो इंडियन एफिलिएट नेटवर्क्स हैं, जैसे वी कमीशन। वी कमीशन एक इंडियन एफिलिएट नेटवर्क है, इसके ऊपर आप जा सकते हैं और यहाँ से आप अपना प्रोडक्ट सेलेक्ट कर सकते हैं कि मुझे उस प्रोडक्ट को, अ, जो है प्रमोट करना है, उस प्रोडक्ट को मुझे बेचने में हेल्प करनी है और उसके थ्रू मुझे बहुत सारा एफिलिएट कमीशन जो है वो अर्न करना है। उसी तरीके से यहाँ पर इंटरनेशनल एफिलिएट नेटवर्क्स भी होते हैं, जैसे जेवीजू है, मैक्स बाउंटी है, सीजी एफिलिएट है, क्लिक बैंक है, ये बहुत ही फेमस जो है इंटरनेशनल एफिलिएट नेटवर्क्स हैं। कुछ कंपनीज को एफिलिएट नेटवर्क्स की तरफ जाने की जरूरत नहीं होती। जैसे मैंने यहाँ पर आपको जो एग्जांपल बताया।
कि वेंडर्स क्या करते हैं, एफिलिएट नेटवर्क्स की तरफ जाते हैं, राइट। बट अगर वेंडर ही इतना बड़ा हो कि वो अपना खुद का एफिलिएट नेटवर्क बना दे, जैसे अमेजॉन और फ्लिपकार्ट, तो अमेजॉन और फ्लिपकार्ट एज वेंडर ये किसी भी एफिलिएट नेटवर्क की तरफ नहीं जाते हैं। एंड द रीजन इज कि ये खुद ही इतने बड़े हैं कि इन्हें किसी भी व-, अ, जो है एफिलिएट नेटवर्क की जरूरत नहीं है। इन्होंने खुद का अपना एफिलिएट प्लेटफॉर्म बना दिया कि भाई आओ और इस प्लेटफॉर्म के ऊपर रजिस्टर करो, और इस प्लेटफॉर्म के ऊपर रजिस्टर करने के बाद, यानी अमेजॉन एफिलिएट, अगर आप गूगल पे जाएंगे और वहां पर सर्च करेंगे अमेजॉन एफिलिएट तो आपको प्लेटफॉर्म दिख जाएगा। तो आप उस प्लेटफॉर्म के ऊपर जा सकते हैं और वहां पर आप अपनी आईडी वगैरह बना सकते हैं और उसके बाद वहां पर प्रोडक्ट सेलेक्ट कर सकते हैं कि मैं इस प्रोडक्ट को प्रमोट करना चाहता हूँ, इस प्रोडक्ट को प्रमोट करना चाहता हूँ, इस प्रोडक्ट को बेचना चाहता हूँ। अब उस प्रोडक्ट को प्रमोट करना और उस प्रोडक्ट को बेचने, इसके तरीके अलग-अलग हो सकते हैं। वो इस बात पे डिपेंड करता है कि आपके अंदर कौन सी स्किल है। तो मैं यहाँ पर वो चीज़ भी आपको मैं बता देता हूँ कि जैसे यहाँ पर आप देख सकते हैं कि किन-किन मेथड से आप जो है वो प्रोडक्ट को प्रमोट कर सकते हैं। जैसे अगर आपका कोई ब्लॉग है, तो अगर आपका कोई ब्लॉग है तो वहां पर आप एक आर्टिकल लिख सकते हैं, एक ब्लॉग लिख सकते हैं और उसमें आप वो जो लिंक मिलेगा आपको, राइट, जब यहाँ पर आप अपना अकाउंट बनाएंगे और आप कहेंगे कि मैं फ्लिपकार्ट के इस प्रोडक्ट को, आ, जो है सेल करना चाहता हूँ, तो वो आपको एक लिंक प्रोवाइड करेंगे वहां से। उस लिंक को लेकर आएंगे आप अपने ब्लॉग में, उस लिंक को यहाँ पेस्ट करेंगे, राइट। और जब कभी भी कोई यूजर उस लिंक से पे क्लिक करेगा और क्लिक करने के बाद वो प्रोडक्ट को खरीदेगा, तो वो यहाँ पर इस सिस्टम को पता चल जाएगा कि उस लिंक से प्रोडक्ट खरीदा गया है, तो वो जो एफिलिएट कमीशन है, जितना भी कमीशन उस प्रोडक्ट के ऊपर था, वो आपको ट्रांसफर कर दिया जाएगा। तो अगर आपके पास ब्लॉग है, ब्लॉग मतलब कोई भी छोटी सी वेबसाइट है अगर आपके पास, उसके ऊपर ट्रैफिक बहुत आता है, बहुत ज़्यादा ट्रैफिक आता है, बहुत ज़्यादा लोग आते हैं। ट्रैफिक का मतलब यहाँ पर बहुत ज़्यादा वेबसाइट विजिटर्स आते हैं। तो अगर आपने, आपकी वेबसाइट ऐसी है जिसके ऊपर बहुत ज़्यादा विजिटर्स आते हैं, तो फिर आपके चांसेस ज़्यादा हैं कि बहुत सारे लोग आएंगे, लिंक को क्लिक करेंगे और आपकी अर्निंग हो सकती है। उसी तरीके से यूट्यूब वीडियो, आप यूट्यूब वीडियो बना सकते हैं और वहां पर जो है अपना लिंक ड्रॉप कर सकते हैं या वहां पर अपना लिंक डाल सकते हैं। तो बहुत सारे जो लोग जो उस लिंक के थ्रू उस प्रोडक्ट को खरीदेंगे, आपको कमीशन मिलेगा। तो वीडियो तो आपको एक बार बनाना है, वीडियो बार-बार रैंक होता रहेगा, राइट। वीडियो रैंक होगा, लोग वीडियो को देखेंगे, अगर वीडियो में उनकी बात समझ में आई तो जैसे आपने बात करी किसी सॉफ्टवेयर की, आपने जैसे, अ, जो है एफिलिएट लिया, अगर किसी सॉफ्टवेयर का ही एफिलिएट लिया आपने, किसी सॉफ्टवेयर को आप प्रमोट कर रहे हैं उसका एफिलिएट लिया, तो सॉफ्टवेयर को कैसे चलाते हैं, वो सारी चीज़ें अगर आपने वीडियो में बताई और कोई खरीदना चाहता है तो नीचे दिए हुए लिंक से खरीद सकता है। तो इस तरीके से आप एफिलिएट के थ्रू अर्निंग करते हैं। आपने बहुत सारे वीडियोस देखे होंगे, यूट्यूब वीडियोस, जहां पर जो यूट्यूबर्स हैं वो बोलते हैं कि ये जो मैं कैमरा यूज़ करता हूँ, ये जो मैं लाइट्स यूज़ करता हूँ, ये जो सेटअप यूज़ करता हूँ, उस वो जो मैं इक्विपमेंट्स यूज़ कर रहा हूँ, जो डिवाइसेस यूज़ कर रहा हूँ, उन सभी का जो डिस्क लिंक है, मतलब कहाँ से मैंने लिया वो मैंने डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दिया। तो जो ये लोग बोलते हैं कि मैंने लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दिया, that is basically affiliate link. मतलब अगर आप उस लिंक के ऊपर जाते हैं और आपको पसंद आता है वो सामान, अगर आपने उसको खरीद लिया अमेज़न से या फ्लिपकार्ट से कहीं भी, तो वो एफिलिएट लिंक होता है, उस यूट्यूबर को वो कमीशन जाता है, राइट। तो इस तरीके से बहुत सारे यूट्यूबर्स जो हैं इस तरीके से भी अर्न करते हैं। बाकी तो वो जो यूट्यूब के थ्रू उनकी अर्निंग होती है, अगर उनका चैनल मोनेटाइज्ड है तो उससे तो अर्निंग होती है। उसके बाद पेड एड्स, अगर आपको एड्स रन करने आते हैं तो आप पेड एड्स भी रन कर सकते हैं। अगर आपको सोशल मीडिया के ऊपर आपका अच्छा इन्फ्लुएंस है, यानी सोशल मीडिया मान लेते हैं आप कोई इन्फ्लुएंसर हैं, आपके पास जो है इंस्टाग्राम के ऊपर बहुत ही अच्छे फॉलोअर्स हैं, अच्छे नंबर ऑफ फॉलोअर्स हैं, तो आप वहाँ पर अगर आप स्टोरीज में या पोस्ट में अपने लिंक को और एफिलिएट लिंक को प्रमोट करेंगे तो ज़्यादा चांसेस हैं, क्योंकि वहाँ पर ट्रैफिक है। देखो एफिलिएट मार्केटिंग तभी सक्सेस है जब आपके पास किसी न किसी तरीके का ट्रैफिक हो, लोग आपसे अटैच्ड हों, जुड़े हुए हों। जब आपसे लोग जुड़े हुए होंगे अलग-अलग प्लेटफॉर्म के ऊपर, जब लोग आपसे जुड़े हुए होंगे, इन that case आप एफिलिएट मार्केटिंग को और अच्छी तरीके से यूज़ कर सकते हैं। अदरवाइज आपको क्या करना होगा, फिर आपके लिए ये केवल एक स्पैमिंग टाइप का रह जाएगा, क्योंकि अगर लोग आपसे जुड़े नहीं होंगे, चाहे वो सोशल मीडिया पे हो, चाहे वो जैसे मैंने बताया यूट्यूब वीडियोस के थ्रू हो, चाहे वो ब्लॉग के थ्रू हो, जब तक आप लोगों के टच में नहीं होंगे तब तक एफिलिएट लिंक्स को प्रमोट करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। बट इसमें कमीशन इतना ज़्यादा होता है कि बहुत सारे लोग जो हैं वो एफिलिएट मार्केटिंग करके बहुत अच्छी अर्निंग कर रहे हैं। बट इसके लिए आपको इनमें से किसी एक चीज़ में स्किल होना पड़ेगा और इन सारी चीज़ों को हम लोग कोर्स में आगे सीखेंगे। तो इन सारी चीज़ों में से अगर आप किसी एक दो चीज़ों में स्किल्ड हैं तो भी आपने जिस भी प्रोडक्ट का, जिस भी सर्विस का आपने एफिलिएट लिया हुआ है, एफिलिएट लिंक लिया हुआ है, उसको आप बड़ी आसानी से प्रमोट कर सकते हैं। गाइस लास्ट के वीडियो में हम लोगों ने समझा था कि digital marketing में आखिर ये एफिलिएट मार्केटिंग क्या होती है। गाइस इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग समझने वाले हैं कि ईमेल मार्केटिंग क्या होती है। तो गाइस जैसे कि नाम से पता चलता है और हम जो बेसिक डेफिनेशन देखते हैं ईमेल मार्केटिंग की, वो हमें बताती है email marketing is a very highly effective, basically बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव digital marketing strategy है। और बहुत सारे मिथ्स हैं गाइस ईमेल मार्केटिंग को लेकर। आप जब digital marketing में काम करना स्टार्ट करेंगे तब आप ये चीज़ बहुत सुनेंगे कि ईमेल मार्केटिंग ठीक तरीके से काम नहीं करती। गाइस ईमेल मार्केटिंग बहुत अच्छे तरीके से काम करती है और digital marketing में ईमेल मार्केटिंग एक ऐसी फील्ड है जो अगर आपने प्रॉपरली ईमेल मार्केटिंग को इंप्लीमेंट किया, स्ट्रैटेजिकली प्रॉपरली इंप्लीमेंट किया, जो कि मैं आपको ईमेल मार्केटिंग के मॉड्यूल में प्रॉपरली सिखाऊंगा कि किस तरीके से सॉफ्टवेयर के थ्रू हम ईमेल मार्केटिंग करते हैं या टूल्स के थ्रू हम करते हैं, तो अगर आपने उसे प्रॉपरली इंप्लीमेंट किया तो ये आपको आपके बिजनेस को बहुत ही अच्छा रेवेन्यू जनरेट करके दे सकती है। बट मिथ्स हैं, लोग समझते नहीं है प्रॉपरली और कहते हैं कि आज के टाइम में 2020 में जो ईमेल मार्केटिंग है बिल्कुल डेड हो गई है, ईमेल मार्केटिंग से कोई भी रिजल्ट नहीं मिलता। गाइस ईमेल मार्केटिंग डेड हो गई है, लेकिन उन लोगों के लिए डेड हो गई है जो ईमेल मार्केटिंग को प्रॉपरली कर नहीं रहे हैं। बहुत सारे लोग क्या कर रहे हैं कि कहीं से भी ईमेल लिस्ट खरीद लेते हैं, कहीं से भी ईमेल लिस्ट खरीद लेते हैं और उसके बाद उनको ईमेल्स भेजना शुरू कर देते हैं।
गाइज आपको क्या लगता है कि फॉर एग्जांपल आपने कहीं से भी कोई भी फोन नंबर्स ले लिए और उन फोन नंबर्स के ऊपर फोन कर करके आप क्या कर रहे हो, आप अपनी सर्विस और प्रोडक्ट को बेचने की कोशिश कर रहे हो, क्या वहाँ पर कन्वर्जन आएँगे? क्या लोग उसको खरीदेंगे? नहीं खरीदेंगे, वहाँ पर कोई भी कन्वर्जन नहीं आएँगे। रीजन क्या है? वो रिलेवेंट नहीं है। digital marketing में रिलेवेंसी हर पॉइंट पे बहुत मैटर करती है कि अगर आप जिन लोगों को ईमेल्स भेज रहे हो, अगर वो आपके बिजनेस के, आपके सर्विस के रिलेवेंट नहीं है, तो वो कभी भी आपके ईमेल्स का रिप्लाई नहीं करेंगे, कभी भी आपके ईमेल्स के थ्रू कन्वर्ट नहीं होंगे। और उसके बाद आप बोलोगे कि ईमेल मार्केटिंग डेड हो गई है, मैंने तो मार्केट से एक लाख ईमेल एड्रेसेस खरीदे थे और एक लाख ईमेल एड्रेस को हमने अपनी सर्विस बेचनी चाहिए। तो डेफिनेट सी बात है कि उन लोगों के लिए जो ईमेल मार्केटिंग है वो बिल्कुल डेड हो गई है। लेकिन अगर आप प्रॉपरली स्ट्रैटेजिकली ईमेल मार्केटिंग करेंगे, in that case email marketing आज की डेट में बहुत अच्छी तरीके से काम करती है और बहुत high returns email marketing provide करती है। आ जाते हैं बेसिक डेफिनेशन के ऊपर, इनके बारे में हम लोग और बात करेंगे आगे। बेसिक डेफिनेशन की अगर हम बात करें तो email marketing is highly effective digital marketing strategy of sending emails to prospects and customers. यानी कि अगर जो कोई आपके ऑलरेडी कस्टमर्स हैं, आप उनको भी ईमेल मार्केटिंग कैंपेन सेंड करते हैं, उनको भी आप ईमेल्स सेंड करते हैं अपने नए प्रोडक्ट्स या नए सर्विसेज के बारे में बताने के लिए या अपने नए ऑफर्स के बारे में बताने के लिए। तो ऐसा नहीं है कि आप हमेशा प्रॉस्पेक्ट को ही ईमेल सेंड करते हैं। प्रॉस्पेक्ट का मतलब ये होता है कि वो जो अभी आपका कस्टमर नहीं बना है और फ्यूचर में आपका कस्टमर बन सकता है, वो हमारे लिए एक प्रॉस्पेक्ट होता है। तो हमेशा ऐसा नहीं होता है कि हम प्रॉस्पेक्ट को ही ईमेल सेंड करते हैं, ऐसा भी होता है कि जो लोग हमारे ऑलरेडी कस्टमर्स बन चुके हैं उनको भी हम ईमेल सेंड करते हैं, उनको भी हम ईमेल मार्केटिंग करते हैं, ताकि हम अपने दूसरे जो प्रोडक्ट्स हैं उनका हम ऐड कर सकें, उनके बारे में उनको बता सकें, दूसरी जो सर्विसेज हैं उनके बारे में हम उनको बता सकें। तो वही डेफिनेशन यहाँ पर लिखी हुई है, it's a highly effective digital marketing strategy of sending emails to prospects and customers. तो किस तरीके के ईमेल मार्केटिंग के थ्रू हम क्या कर सकते हैं गाइस? कन्वर्जन करा सकते हैं, यानी कि अगर हमें सेल्स करानी है तो ईमेल्स के थ्रू हम करा सकते हैं। अगर हमें ब्रांड अवेयरनेस करानी है, यानी लोग हमारे बारे में जाने, हमारी ब्रांड, हमारी कंपनी, हमारे प्रोडक्ट, हमारे सर्विस के बारे में लोग जाने, तो वो ब्रांड अवेयरनेस भी हम ईमेल मार्केटिंग के थ्रू करा सकते हैं। बट किस तरीके से हमको ईमेल मार्केटिंग करनी चाहिए? क्या लगता है आपके पास, सभी के पास हो सकता है आज की डेट में जीमेल का अकाउंट हो, तो किस तरीके से क्या हम बहुत सारे ईमेल्स लेके आ जाएँगे और फिर जीमेल अकाउंट के थ्रू उन ईमेल्स को जो है सेंड करना शुरू कर देंगे? ऐसा हम नहीं करेंगे, क्योंकि अगर आप अपने जीमेल आईडी से इतने सारे ईमेल्स को सेंड करने की कोशिश करेंगे तो वो आपकी जीमेल आईडी को ब्लॉक कर देगा, क्योंकि गूगल कहेगा कि भाई मैंने आपको जो जीमेल की सर्विस दे रखी है वो इसलिए दे रखी है ताकि आप पर्सनल जो आपके ईमेल्स हैं वो आप फायर कर सके, वो ईमेल सेंड कर सके।
इसलिए नहीं हमने दे रखी, आप दसियों हजार जो ईमेल्स हैं वो एक साथ ले आएँ और सबको आप एक साथ ईमेल्स भेजने की कोशिश करें। तो ये काम अगर आप अपनी नॉर्मल जीमेल आईडी के थ्रू करेंगे तो ये चीज़ पॉसिबल नहीं है। इसके लिए आपको ईमेल मार्केटिंग के जो प्रॉपर सॉफ्टवेयर्स हैं उनकी तरफ जाना पड़ेगा, क्योंकि हम लोग अभी बेसिक्स अपनी थोड़ी सी स्ट्रॉन्ग कर रहे हैं। ईमेल मार्केटिंग वाले मॉड्यूल में मैं आपको प्रॉपरली बताने वाला हूं कि किस तरीके से हम लोग सॉफ्टवेयर्स को रन करते हैं। बट अभी मैं आपको ओवरव्यू दे देता हूं कि हमारे पास बहुत ही अलग-अलग तरीके के सॉफ्टवेयर्स होते हैं जिनको हम यूज कर सकते हैं ईमेल मार्केटिंग के लिए। किस फंडामेंटल के ऊपर ये सॉफ्टवेयर काम करते हैं, जैसे एक दो सॉफ्टवेयर का मैं नाम आपको बताता हूं। एक सॉफ्टवेयर है जो बहुत ही फेमस है, that is active campaign, ये एक सॉफ्टवेयर है। एक और सॉफ्टवेयर है जो बहुत फेमस है जिसको हम मेल चिंप नाम से जानते हैं। और तीसरा एक सॉफ्टवेयर है which is Sendinblue, Sendinblue नाम से एक सॉफ्टवेयर है। चौथा है जो गेट रिस्पॉन्स नाम से एक सॉफ्टवेयर है। ये सारे सॉफ्टवेयर्स हमारे, इनके थ्रू हम ईमेल्स भेज सकते हैं। यानी कि यहाँ पर हमें ईमेल्स आईडी को, जो बहुत सारी अलग-अलग ईमेल्स आईडीज होती हैं, इनको हमें यहाँ पर अपलोड करने का ऑप्शन मिलता है और उन ईमेल आईडीज को अपलोड करके यहाँ पर हम ईमेल क्रिएट करके उन सभी लोगों को एक साथ हम ईमेल्स भेज सकते हैं। तो बड़ी नॉर्मल सी चीज रखती है। लेकिन इसमें अब आप कहोगे सर इसमें ईमेल मार्केटिंग क्या है, इसमें ऐसी कौन सी डिजिटल मार्केटिंग की बहुत ही, आ, जो है यूनिक स्ट्रेटजी यूज हो रही है जो हमारे बिजनेस को ग्रो कर सकती है। तो बड़ी नॉर्मल चीज है, वो ईमेल्स हो सकता है ना भी देखे। तो ये जो क्वेश्चंस हमारे दिमाग में आते हैं कि ये तो बड़ी नॉर्मल सी ईमेल भेजने वाली बात हो रही है, इसमें मार्केटिंग जैसा बहुत क्या है कि भाई अगर आपको ईमेल एड्रेसेस पता है, आपके जो ऑलरेडी कस्टमर्स हैं या जो कस्टमर्स बन सकते हैं उनके ईमेल एड्रेसेस अगर आपको पता है तो आप ईमेल भेजना शुरू कर दोगे। इसमें कौन सी बड़ी बात है, वो पढ़ेंगे नहीं पढ़ेंगे वो अलग की बात है। गाइज ईमेल मार्केटिंग यूनिक बनती है जब कभी भी इन सॉफ्टवेयर के थ्रू हम ऑटोमेशन करते हैं। गाइज ऑटोमेशन, ऑटोमेशन एक बहुत ही पावरफुल वर्ड है। मैं आपको एक एग्जांपल बता के दिखाता हूं कि किस तरीके से हम इन सॉफ्टवेयर्स के थ्रू प्रैक्टिकल वाले वीडियोस में हम इसको प्रैक्टिकली देखेंगे, बट मैं आपको केवल एक ईमेल मार्केटिंग की पावर बताना चाहता हूं, ये समझाना चाहता हूं कि डिजिटल मार्केटिंग में ईमेल मार्केटिंग आज की डेट में कितनी इंपॉर्टेंट है, कितनी पावरफुल है और कितनी जबरदस्त तरीके से हम उसे कर सकते हैं। गाइस हम करते क्या हैं, हम लोग जैसे कि हमने यहाँ पर एक, अ, ईमेल बनाया, एक ईमेल बनाया हमने, एक अच्छा सा वेलकम मेल, ठीक है, वेलकम मेल। जब किसी को भी हम अपने किसी प्रोडक्ट या सर्विस के बारे में बताना चाहते हैं तो जनरली हमारे पास एक वेलकम मेल होता है, या हमारी कंपनी की जो इंफॉर्मेशन है वो यहाँ पर है, कंपनी की इंफॉर्मेशन है, वेलकम मेल है, हमारे प्रोडक्ट्स एंड सर्विसेज के बारे में इंफॉर्मेशन है यहाँ पर, राइट, प्रोडक्ट्स एंड सर्विसेज के बारे में इंफॉर्मेशन है। ये मैंने मेल बनाया और इस मेल को मैंने एक हज़ार लोगों को फॉरवर्ड किया, राइट। मान लेते हैं शुरुआत में हमारे पास एक हज़ार ईमेल्स थे, इस मेल को हमने एक हज़ार लोगों को फॉरवर्ड किया। अब आगे देखो ऑटोमेशन कैसे होता है, यानी इन सॉफ्टवेयर्स के थ्रू हम क्या कर सकते हैं। इन सॉफ्टवेयर्स के थ्रू हम सीक्वेंस बना सकते हैं। वो सीक्वेंस कैसा होता है? वो सीक्वेंस कुछ इस तरीके का होता है कि वो लोग जिन्होंने इस मेल को ओपन किया हो, देखो बड़े सारे कंडीशंस हुई होंगी, जब ये मेल लोगों तक पहुँचा होगा तो कुछ लोगों ने इस मेल को ओपन किया होगा, कुछ लोगों ने इस मेल को ओपन नहीं किया है, क्लोज ही रहा उनके में, नॉट ओपन था, ठीक है, ओपन नहीं किया उन्होंने, खोला नहीं उसको। कुछ लोगों ने क्या किया, इसको ओपन भी किया और इसके अंदर हो सकता है कोई हमने अपनी वेबसाइट का लिंक लगाया हो, बहुत सारे मेल्स आप देखते होंगे उसमें वेबसाइट के लिंक होते हैं, तो हो सकता है ओपन किया प्लस जो लिंक यहाँ पर मेंशन था उस लिंक के ऊपर भी क्लिक किया। तो मैं यहाँ फिर से आपके सामने केसेस बनाता हूँ थोड़े से क्लियर। ये मैंने मेल भेजा, कितने लोगों को गाइज ये स्टार्टिंग में मेल भेजा गया? एक हज़ार लोगों को ये मेल भेजा गया। अब एक हज़ार लोगों में मेल भेजने के बाद अलग-अलग कंडीशंस हो सकती हैं। एक कंडीशन हमने ये मानी कि कुछ लोग, वो लोग जिन्होंने मेल को ओपन किया, ठीक है, वो लोग जिन्होंने मेल को ओपन किया, मैंने एक कंडीशन मानी, वो लोग जिन्होंने डू नॉट ओपन, जिन्होंने मेल को ओपन नहीं किया, जिन्होंने मेल को नहीं खोला, और वो लोग जिन्होंने मेल को खोला और अगर मेल में कोई लिंक था तो उस लिंक पे क्लिक करके हमारी वेबसाइट के ऊपर गए या उस लिंक के ऊपर उन्होंने क्लिक किया। तो ये तीन कंडीशंस मैं मान के चलता हूं और सिनेरियोज बन सकते हैं। तो हमने कहा कि जिन लोगों ने मेल ये ओपन किया उसको एक दूसरा मेल जाएगा, सेकंड मेल, राइट। जिन लोगों ने मेल नहीं ओपन किया उनको भी एक दूसरा मेल जाएगा, बट वो ये वाला मेल नहीं होगा, उसमें कुछ और चीज लिखी होगी, राइट। जिन्होंने ओपन किया और लिंक पे भी क्लिक किया, यानी वो थोड़े से इंटरेस्टेड है, उन्होंने पढ़ा, हमारे मेल को भी पढ़ा, उसकी इंफॉर्मेशन भी पढ़ी और लिंक को भी क्लिक किया, तो वो ज्यादा इंटरेस्टेड है, तो हम उनको एक तीसरा मेल भेजेंगे जो हो सकता है इस बात के लिए हो कि भाई ठीक है, उन्होंने अब हमारी कंपनी के बारे में वो जान गए, तो अब इसमें हम उन्हें और ज़्यादा प्रोडक्ट के बारे में, अपने जो हमारे प्रोडक्ट्स हैं या सर्विस है उनके बारे में और ज़्यादा इंफॉर्मेशन देंगे और फ्यूचर में फिर देखेंगे कि इस मेल के साथ वो किस तरीके से इंटरेक्ट करें, यानी मेल की ट्रैकिंग। तो जो सॉफ्टवेयर्स हैं वो हमें ये फ्लेक्सिबिलिटी प्रोवाइड करते हैं कि हम मेल की ट्रैकिंग कर सकते हैं। गाइस, हम ये जज कर सकते हैं कि किन लोगों ने हमारे मेल को ओपन किया, किन लोगों ने हमारे मेल को नहीं ओपन किया, किसने क्लिक किया, किसने जो है डिलीट कर दिया। ऐसी बहुत सारी जो चीजें हैं वो हम ट्रैक कर सकते हैं। तो आप देख रहे हो ये सारी चीजें हम लोग क्या करेंगे, ये सारी चीजें हम सॉफ्टवेयर्स में क्रिएट करते हैं और ये सीक्वेंस ऑटोमेटिकली फायर होता रहता है। यानी कि जिन्होंने ओपन किया उसको टू वाला मेल चला गया, जिन्होंने नहीं ओपन किया उसको ये वाला मेल चला गया, जिन्होंने ओपन किया लिंक किया उसको एक नया मेल चला गया, फिर इन्होंने कुछ ओपन किया उसको कुछ और मेल चला गया, कुछ और चीजें चली गई। तो दिस इज ऑल ऑटोमेटेड. तो एक बार आप अपना सीक्वेंस बना देते हो कि जैसे ही यहाँ पर कोई पहली बार आएगा, कोई पहली बार, अ, जो है जिसका मेल यहाँ पर जाएगा उसको कौन सा मेल जाएगा, मतलब मेल आईडी जिसकी हम पहली बार सॉफ्टवेयर में डालेंगे उसके बाद उसको कौन सा मेल जाएगा और उसके बाद वो किस तरीके से इंटरैक्ट करता है हमारे मेल के साथ, उसके बेसिस पर ऑटोमेटिकली आगे के मेल्स जाते रहेंगे। ऑटोमेटिकली हमें बार-बार वो चीजें नहीं करनी पड़ेंगी, लेकिन शुरुआत में हमें एक बार इस सीक्वेंस को बनाना पड़ेगा। एक ही सीक्वेंस नहीं, हम ऐसे दसियों अलग-अलग सीक्वेंस बना सकते हैं। आप देख रहे हैं ईमेल मार्केटिंग के जो सॉफ्टवेयर है वो ईमेल मार्केटिंग को कितना पावरफुल कर देते हैं। तो इस पर्टिकुलर कोर्स में जब हम ईमेल मार्केटिंग की बात करेंगे तो हम यही समझेंगे कि आखिर ये सॉफ्टवेयर कौन से हैं, किस तरीके से इसमें ये जो ईमेल्स की लिस्ट है ये अपलोड करते हैं, किस तरीके से ईमेल्स बनाते हैं और किस तरीके से उनको सीक्वेंस ये बनाते हैं और इस सीक्वेंस पे हम फिर ईमेल्स भेजते हैं। बट अभी क्योंकि हम लोग स्टार्टिंग कर रहे हैं, digital marketing समझ रहे हैं, जैसे लास्ट वीडियो में हम लोगों ने समझा था एफिलिएट मार्केटिंग क्या होती है, इस वीडियो में हमें समझ में आया कि digital marketing में जो अभी तक आप अगर digital marketing के बारे में कुछ नहीं जानते हैं तो आप ये समझते होंगे कि ईमेल मार्केटिंग बड़ी नॉर्मल सी चीज़ है, कहीं भी ईमेल मिल जाए उसको ईमेल भेजना शुरू कर दो। बट वो ईमेल मार्केटिंग पावरफुल स्ट्रैटेजिकली हम उसको तभी यूज कर पाएंगे जब हम इस टाइप के ऑटोमेटेड सीक्वेंसेस को समझने लगेंगे और ये समझने लगेंगे कि ये ऑटोमेटेड सीक्वेंसेस किस तरीके से काम करते हैं और इनके बेसिस पर हम किस तरीके से पूरी प्रोसेस को ऑटोमेट कर सकते हैं। अब ये पूरी प्रोसेस ऑटोमेटेड है, लोग ईमेल से इंटरैक्ट कर रहे हैं, लोग परचेज कर रहे हैं, लोग वेबसाइट के ऊपर आ रहे हैं, सारी चीज ऑटोमेटेड, हमें ज्यादा कुछ इन्वॉल्व होने की जरूरत नहीं है। तो ये गाइस पावर होती है ईमेल मार्केटिंग की। तो गाइस I believe अभी आपको समझ में आ गया होगा जो शब्द ईमेल मार्केटिंग है वो नॉर्मली किस टाइप से हमें समझ में आता है कि ईमेल मार्केटिंग का क्या मतलब है, लेकिन digital marketing की फील्ड में ईमेल मार्केटिंग कितनी पावरफुल हो जाती है। गाइस लास्ट के कुछ वीडियोस में हम लोगों ने digital marketing के जो अलग-अलग टाइप्स हैं उसको समझने की कोशिश करी, बड़ी डिटेल में उसको समझने की कोशिश करी। इस पर्टिकुलर वीडियो में भी हम लोग digital marketing के दो और टाइप्स को डिस्कस करने वाले हैं। The one is social media optimization and the other one is social media marketing. Guys जब आप digital marketing की फील्ड में काम करेंगे या अगर अभी भी आप digital marketing की फील्ड में अपॉर्चुनिटीज की बात करें तो सोशल मीडिया ऑप्टिमाइजेशन और सोशल मीडिया मार्केटिंग इन दोनों ही फील्ड्स में बहुत ज्यादा अपॉर्चुनिटी है, इन दोनों ही टाइप्स ऑफ digital marketing में बहुत ज्यादा अपॉर्चुनिटीज है, बहुत ज्यादा जॉब्स हैं। और गाइस बहुत सारे लोग स्पेशली जो बिगिनर्स हैं, जो अभी digital marketing सीख रहे हैं, वो इस चीज के डिफरेंस को नहीं समझते कि digital marketing में जो ये सोशल मीडिया ऑप्टिमाइजेशन है इसमें हमें कौन से, अ, जो है एक्टिविटीज करनी पड़ती है, क्या काम हमें करना पड़ता है अगर हम कंपनीज में जाएंगे, और जो हमारा सोशल मीडिया मार्केटिंग है इसमें हमें क्या काम करना पड़ता है, और दोनों में डिफरेंस क्या, बहुत कंफ्यूज होते हैं कि सोशल मीडिया ऑप्टिमाइजेशन और सोशल मीडिया मार्केटिंग में क्या फर्क है। तो ये कंफ्यूजन भी हम लोग इस पर्टिकुलर वीडियो में दूर करेंगे और बहुत डिटेल में समझेंगे कि सोशल मीडिया ऑप्टिमाइजेशन की जब बात होती है तो उसका मतलब क्या है, और सोशल मीडिया मार्केटिंग जब वर्ड टर्म यूज होता है या कोई कह रहा है कि कहीं पर जॉब है, सोशल मीडिया मार्केटिंग आपको करनी है, तो आपको समझ में आना चाहिए कि सोशल मीडिया मार्केटिंग में आखिर क्या चीजें होती हैं और इसका मतलब क्या है। तो सबसे पहले हम लोग शुरुआत करते हैं यहाँ पर सोशल मीडिया ऑप्टिमाइजेशन से और समझते हैं कि सोशल मीडिया ऑप्टिमाइजेशन क्या है। गाइस आज के टाइम में अगर आपको अपने बिजनेस को ग्रो करना है तो जो भी आप बिजनेस को ग्रो करने के लिए जो भी आप स्ट्रेटजीज यूज करते हैं, आज के टाइम में सोशल मीडिया उसमें एज अ कैटलिस्ट का काम करता है। यानी कि अगर आपके बिजनेस का प्रेजेंस सोशल मीडिया के ऊपर नहीं है तो एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी को आप मिस कर रहे हैं। एंड द रीजन इज कि आपके जो कस्टमर्स हैं वो सोशल मीडिया के ऊपर हैं, आपका जो कॉम्पिटिटर है वो सोशल मीडिया के ऊपर है, आपके जो प्रोस्पेक्ट हैं फ्यूचर में जो कस्टमर बन सकते हैं वो सोशल मीडिया के ऊपर हैं। जब सारे लोग वर्ल्ड के इतने सारे लोग जो सोशल मीडिया के ऊपर हैं और आपकी कंपनी का कोई प्रेजेंस ही नहीं है सोशल मीडिया के ऊपर, आपकी कंपनी का कोई प्रेजेंस नहीं है, आपकी कंपनी की कोई ब्रांड अवेयरनेस नहीं है, आपकी ब्रांड की कोई जो है ऑनलाइन प्रेजेंस नहीं, सोशल मीडिया के ऊपर कोई अकाउंट नहीं है, तो आप एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी को मिस कर रहे होते हैं और आपके कॉम्पिटिटर्स इस अपॉर्चुनिटी को कैच कर रहे होते हैं। तो ये जो अपॉर्चुनिटी है, ये जो सोशल मीडिया की अपॉर्चुनिटी है, इसको हम किस तरीके से ग्रैब करेंगे, इस पे किस तरीके से हम काम करेंगे, ये दो चीजों में डिवाइडेड है। One is social media optimization, another one is social media marketing. और इसी में जो पहली चीज है, मतलब ऑप्टिमाइजेशन और मार्केटिंग के अलावा भी एक चीज है, वो है social media presence. Social media presence का क्या मतलब होता है, पहले मैं आपको एक दो लाइन में समझाने की कोशिश करता हूं कि social media presence, social media optimization और सोशल मीडिया मार्केटिंग, ये तीनों ही चीजें अलग-अलग हैं। सोशल मीडिया प्रेजेंस का मतलब होता है केवल आपने सोशल मीडिया के ऊपर अपनी प्रोफाइल बना ली, बट क्या ये इनफ है? आप खुद सोचो, क्या केवल सोशल मीडिया के ऊपर प्रोफाइल आप बना लोगे, ये चीज सफिशिएंट है, आपको बिजनेस आने लगेगा? ना कोई आप पोस्ट कर रहे हो वहां पर, ना आपने चैट का कोई ऑप्शन दे रखा है, ना आपका व्हाट्सएप नंबर वहां पर अवेलेबल है, ना आप अपने प्रोडक्ट के बारे में, अपने सर्विस के बारे में कोई इंफॉर्मेशन दे रहे हो, कुछ भी आप नहीं कर रहे हो, आपको बिजनेस आ जाएगा? क्या लोग आपकी प्रोफाइल को जान जाएंगे? क्या लोग आपके बिजनेस को जान जाएंगे? क्या आपके प्रोफाइल के ऊपर अपने आप आने लगेंगे? नहीं। तो जब मार्केटिंग ऑप्टिमाइजेशन की हम बात करते हैं तो सोशल मीडिया प्रेजेंस नहीं काउंट होता है। प्रेजेंस तो एक बेसिक चीज है, प्रेजेंस तो एक बेसिक चीज है, यानी कि आपको जो आपकी ब्रांड है उसकी प्रोफाइल जाके हर जगह पे बनानी है। जैसे फेसबुक के ऊपर हम फेसबुक पेज बनाएंगे, ट्विटर के ऊपर जाएंगे ट्विटर हैंडल बनाएंगे, इंस्टाग्राम के ऊपर जाएंगे इंस्टाग्राम अकाउंट बनाएंगे, लिंक्डइन के ऊपर जाएंगे लिंक्डइन का बिजनेस पेज बनाएंगे। तो ये सारी चीजें जब हम अपने बिजनेस के लिए करते हैं तो वो सारी चीजें गाइस किस चीज में काउंट होंगी? वो प्रेजेंस बनाने में काउंट होंगी, ना कि वो ऑप्टिमाइजेशन में काउंट होंगी, ना कि वो मार्केटिंग में काउंट होंगी। बात समझ में आई? ऑप्टिमाइजेशन और मार्केटिंग इसके बाद की चीज है। जब प्रेजेंस बन जाएगा तब ऑप्टिमाइजेशन और मार्केटिंग का खेल शुरू होता है। तो पहले हम लोग समझते हैं कि आखिर ये ऑप्टिमाइजेशन क्या होता है। तो it counts your effort on YouTube, Facebook, Twitter, Instagram like platform. जो भी आप एफर्ट्स, जो भी आप मेहनत फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम के ऊपर करते हो, वो सारी चीजें हमारी सोशल मीडिया ऑप्टिमाइजेशन में आती हैं। यहां पर ज्यादातर हम नॉन पेड कैंपेन्स रन करते हैं, नॉन पेड कैंपेन्स ज्यादातर रन करते हैं, मतलब पेड एडवर्टाइजमेंट नहीं हो रहा है। अगर किसी ने टर्म यूज किया है सोशल मीडिया ऑप्टिमाइजेशन, तो इसका मतलब ये नहीं है कि आप पेड एड्स रन करेंगे। सोशल मीडिया ऑप्टिमाइजेशन का मतलब पेड एड्स नहीं होता। बहुत सारे लोग इस चीज में कंफ्यूज होते हैं कि एसएमओ यानी कि सोशल मीडिया ऑप्टिमाइजेशन का मतलब ये होता है कि हमें फेसबुक के ऊपर एड्स रन करें। नहीं, एड्स नहीं रन करना है। ऑप्टिमाइजेशन एक दूसरी चीज होती है और डिटेल में समझते हैं कि ऑप्टिमाइजेशन में एक्टिविटीज कौन सी इन्वॉल्व होती हैं।
Optimization of profile, important assets of page, ये सारी चीजें हम करते हैं। अब इसका मतलब क्या है? ऑप्टिमाइजेशन ऑफ प्रोफाइल का मतलब क्या है कि आपकी कंपनी की जो डिटेल्स हैं, कंपनी की जो डिटेल्स हैं वो प्रॉपरली वहां पर मेंशन होनी चाहिए। लोगो जिस डायमेंशन में होना चाहिए, ऐसा नहीं कि पेज के ऊपर जो लोगो है वो आपका आधा ही लोगो दिख रहा है। जैसे यहां पर अगर हम बात करें, ये लोगो है, अगर ये लोगो केवल आपको इतना दिखे तो क्या ये प्रॉपर ऑप्टिमाइजेशन है? नहीं, प्रॉपर ऑप्टिमाइजेशन नहीं है। फेसबुक के ऊपर हम गए, वहां पर फेसबुक के ऊपर जो कवर पेज होता है वही नहीं लगा हुआ है। तो ये ऑप्टिमाइजेशन में ये सारी चीजें हमारे ऑप्टिमाइजेशन में आती हैं। कंपनी की जो पूरी इंफॉर्मेशन है वो वहां पेज के ऊपर नहीं है। अगर हमें वहां पर जो है व्हाट्सएप नंबर अपना देना है तो व्हाट्सएप नंबर वहां पर नहीं अवेलेबल, तो लोग आपसे कांटेक्ट किस तरीके से करेंगे? यानी प्रेजेंस बनाने के बाद जो आप उसको ऑप्टिमाइज करने का काम करते हैं कि भाई रेडी है कि नहीं। भाई जैसे भी कोई भी अपना बिजनेस खोलता है, अपनी दुकान खोलता है, तो सबसे पहले तो दुकान लेता है, तो वो हो गया सोशल मीडिया के ऊपर अकाउंट बनाना, तो वो दुकान ले ली उसने, अब उसको ऑर्गेनाइज भी तो करता है, सारा सामान ठीक तरीके से सही जगह पे रखता तो है ताकि कोई कस्टमर आए तो वो देख सके। अगर शोरूम है और शोरूम आपने ले लिया केवल और उसके बाद आप मार्केटिंग करने लगे, कस्टमर अगर आया भी वहां, मार्केटिंग करने के बाद कस्टमर आया भी और उसे सामान सामने रैक्स में दिखेगा नहीं तो क्या वो लेगा? नहीं लेगा। तो अगर आपके फेसबुक पेज के ऊपर लोग आ भी गए, आपने मार्केटिंग के एफर्ट्स किए, बहुत ज्यादा मार्केटिंग के एफर्ट्स किए जिससे आपके फेसबुक पेज के ऊपर लोग आ गए, लेकिन वो खरीदेंगे गाइस कब? वो ऐसे तो खरीदेंगे नहीं, जब उनको चीजें दिखेंगी वो कांटेक्ट आपको तब करेंगे जब आपका वहां पर व्हाट्सएप नंबर होगा, जब वहां पर चैट वाला ऑप्शन होगा, तब वो आपको कांटेक्ट करेंगे। बात समझ में आई? तो ऑप्टिमाइजेशन में हमारा जो काम है वो किस चीज के ऊपर रहता है गाइस? वो इस चीज के ऊपर रहता है कि हमारा पेज फुल्ली रेडी हो, मतलब सोशल मीडिया की जो हमारी प्रोफाइल है वो फुल्ली रेडी हो। अगर कोई भी यूजर उस प्रोफाइल को देखता है तो उसे सारी इंफॉर्मेशन वहां से मिल जानी चाहिए, हम कौन से प्रोडक्ट बेचते हैं, क्या करते हैं, ये सारी चीजें, ये सारी चीजें जो हैं हमारे ऑप्टिमाइजेशन में आती हैं। ये चीजें जनरली ब्रांड इमेज को फोकस करती हैं, मतलब ऑप्टिमाइजेशन में जो आप काम करते हो वो ब्रांड इमेज को फोकस करता है। इसमें हमें बहुत सारी चीजें और पता होनी चाहिए, जैसे कुछ जो बेसिक प्लेटफॉर्म की फंक्शनैलिटीज हैं जो मैं आपको आगे आने वाले वीडियो में बताऊंगा, वो भी हमें पता होनी चाहिए। मतलब अगर आप सोशल मीडिया ऑप्टिमाइजेशन करने जा रहे हैं तो आपको पता होना चाहिए कि व्हाट्सएप का नंबर यहां पर कैसे फिट करते हैं, आपको पता होना चाहिए कि फेसबुक कवर इमेज कैसे चेंज करते हैं, आपको पता होना चाहिए कि जो प्रोफाइल इमेज है उसको हम किस तरीके से लगाते हैं, आपको पता होना चाहिए कि इस पेज में जो भी अलग-अलग चीज जैसे सर्विसेज हमको लिस्ट करनी है तो किस तरीके से हम सर्विसेज लिस्ट करेंगे, फेसबुक के पेज को किस तरीके से तैयार करेंगे, तो वो थोड़ा सा आपको प्रैक्टिस से आएगा। जब आप एक दो पेजेस बना लेंगे तो आपको प्रैक्टिस से आएगा। फिर से सोशल मीडिया ऑप्टिमाइजेशन केवल इस बात पे फोकस करता है कि हमारी जो सोशल मीडिया प्रेजेंस है वो परफेक्ट है या नहीं है, राइट, वो रेडी है या नहीं है। मतलब कोई अगर आएगा तो उसे हमारी कंपनी के बारे में सारी चीजें पता चलेंगी या नहीं चलेंगी, राइट। तो ये होते हैं हमारे सोशल मीडिया ऑप्टिमाइजेशन। पर्सनल।
Working on social media must understand dynamics. This is basically person, ठीक है, ये पर्सन है। Working on social media must understand the dynamics of social media platforms. Social media platforms के डायनामिक्स पता होने चाहिए। इसको मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूं। जैसे उसे पता होना चाहिए कि यूट्यूब के लिए क्या चीजें इंपॉर्टेंट है, उसे पता होना चाहिए फेसबुक के लिए क्या चीजें इंपॉर्टेंट है, उसे यह पता होना चाहिए कि इंस्टाग्राम के ऊपर हम शॉर्ट वीडियोस डालें तो वो ज्यादा चलेंगे, इंस्टाग्राम के ऊपर अगर हम कंटेंट, हम अपनी स्ट्रेटजी में जो है हम स्टोरीज में कंटेंट डालें तो ज्यादा चले, क्योंकि इंस्टाग्राम की स्टोरी बहुत ज्यादा दे, देखी जाती है। तो ये सारी चीजें सोशल मीडिया ऑप्टिमाइजेशन में आती हैं और जो सोशल मीडिया ऑप्टिमाइजेशन की जॉब करता है या काम करता है उसे ये सारी चीजों पे ध्यान देना पड़ता है। तो ये होता है हमारा सोशल मीडिया ऑप्टिमाइजेशन। अब थोड़ी सी मार्केटिंग की बात करते हैं कि सोशल मीडिया मार्केटिंग क्या है। तो I believe optimisation अभी आपको क्लियर हो गया होगा। तो सोशल मीडिया मार्केटिंग में ज्यादातर पेड कैंपेन्स इन्वॉल्व होते हैं, यानी आप पेड कैंपेन्स रन करते हो। जो मैंने शुरुआत में एक दो बार मैंने आपको और भी एग्जांपल बताया कि फेसबुक आप ब्राउज कर रहे होते हैं, बीच में आपको एक ऐड दिखता है, स्पॉन्सर्ड करके एक ऐड दिखता है, वो हमारे पेड कैंपेन्स होते हैं। तो आपको पेड कैंपेन्स चलाने आने चाहिए, आपको पता होना चाहिए कि इंस्टाग्राम पे कैसे पेड कैंपेन चलते हैं, आपको पता होना चाहिए कि फेसबुक के ऊपर किस तरीके से पेड कैंपेन चलते हैं। वो सारी एक्टिविटीज सोशल मीडिया मार्केटिंग के अंदर काउंट होती हैं, यानी इसी को हम लोग एस एम एम भी बोलते हैं। डिजिटल मार्केटिंग वर्ल्ड में इसी को एस एम एम बोला जाता है और ऑप्टिमाइजेशन को एस एम ओ बोला जाता है। तो कहीं अगर आप इन वर्ड्स को भी सुन रहे हैं तो कंफ्यूज नहीं होना है। आप एड्स जनरली इन प्लेटफॉर्म के ऊपर आपको एड्स चलाने आने चाहिए, जिनमें सबसे पॉपुलर है फेसबुक और इंस्टाग्राम। इसके ऊपर तो आपको आना ही चाहिए। अगर आप सोशल मीडिया मार्केटिंग में हैं तो आपको फेसबुक एड्स और इंस्टाग्राम एड्स के बारे में इंफॉर्मेशन होनी चाहिए। कंटेंट अंडरस्टैंडिंग is required. हमें समझ में आना चाहिए कि स्टोरीज में कैसा कंटेंट चाहिए हमें। स्टोरीज में 30 सेकंड्स के वीडियोस चाहिए, 15 सेकंड्स के वीडियो चाहिए, किस टाइप के वीडियो चाहिए, एनिमेटेड वीडियो चाहिए। तो कंटेंट की जब तक हमें अंडरस्टैंडिंग नहीं होगी तब तक हम बहुत अच्छे तरीके से ऐड नहीं चला सकते और एक अच्छी स्ट्रेटेजी नहीं बना पाएंगे। यही काम होता है सोशल मीडिया मार्केटर का। आगे हम बात करते हैं कंटेंट कैलेंडर। ये बड़ी ही पावरफुल चीज है दोस्तों, कंटेंट कैलेंडर एक बहुत ही पावरफुल चीज है। अब मैं आपको सबसे पहले बता देता हूं कंटेंट कैलेंडर का मतलब क्या होता है। जैसे गाइस आपको कहीं जॉब लगी, आप सोशल मीडिया मार्केटिंग मैनेजर हैं, उस वक्त आपने कोई अकाउंट्स देखने शुरू किए, किसी कंपनी की प्रोफाइल देखनी शुरू करी। अब मॉर्निंग में आप ऑफिस गए, आप सोशल मीडिया के ऊपर क्या डालेंगे कुछ नहीं पता है कि भाई मैं सोशल मीडिया के ऊपर क्या पोस्ट डालूं। तो इसके लिए गाइस ये कंफ्यूजन ना हो, इसके लिए हम लोग क्या करते हैं, हम एक सोशल मीडिया कैलेंडर बनाते हैं। हम एक सोशल मीडिया कैलेंडर बनाते हैं जिसमें हम इस चीज को डिवाइड करके रखते हैं कि Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday and Saturday. ये हमारा फेसबुक का सोशल मीडिया कैलेंडर है, फेसबुक पेज का। तो फेसबुक पेज के ऊपर संडे को 9 ए एम पे एक हम पोस्ट करेंगे जो मोटिवेशन से रिलेटेड होगी, ठीक है। मंडे को 10 ए एम पे हम एक पोस्ट करेंगे जो कि बेसिकली, अ, हमारे प्रोडक्ट, किसी एक प्रोडक्ट से रिलेटेड होगी, ठीक है। उसके बाद मंडे को ही, अ, जो है इवनिंग में भी हम एक पोस्ट करेंगे जो कोट्स होंगे कुछ, राइट। तो ये, ये हमें कैलेंडर बनाना पड़ता है। स्टार्टिंग में हम कैलेंडर बनाते हैं और इसी कैलेंडर के सीक्वेंस से फिर हम पोस्टिंग स्टार्ट करते हैं। तो ये जो टेम्पलेट्स हैं ये मैं आपको बताऊंगा कि कैलेंडर्स वगैरह किस तरीके से बनते हैं और क्या मैं आपको टेम्पलेट भी दूंगा। टेम्पलेट मतलब नॉर्मली मैं आपको एक शीट टाइप को दूंगा, उसमें आप अपनी चीजें भर सकते हैं। एडवर्टाइजिंग स्किल इज रिक्वायर्ड, क्योंकि यहां पर गाइस पैसा खर्च होता है, तो पैसा अगर आप खर्च करेंगे, राइट, अमाउंट आपको कुछ मिलेगा और उस अमाउंट का आप एड रन करते हैं, तो यहां पर स्किल चाहिए। नॉर्मली आप सोचो ऐसे तो ऐसे आप नहीं कर सकते, आपको फेसबुक एड्स प्रॉपर चलाना आना चाहिए, आपको इंस्टाग्राम पूरा प्रॉपर चलाना आना चाहिए, तभी आप इस चीज को कर पाएंगे। आगे बात बढ़ते हैं, Campaign are created according to the objective. जो हमारा ऑब्जेक्टिव होता है, जैसे हमें चाहिए इस मंथ हमें सेल चाहिए, अगले मंथ हमें ब्रांड अवेयरनेस चाहिए, फिर उसके बाद हमें दूसरे प्रोडक्ट की सेल चाहिए, तो उस हिसाब से हम कैंपेन्स बनाते हैं। कैंपेन्स मतलब एडवर्टाइजमेंट में हम उन्हें कैंपेन्स बोलते हैं, हम उन कैंपेन्स बनाते हैं और उन कैंपेन्स को रन करते हैं, यानी एड्स को रन करते हैं और उससे सेल्स वगैरह या लीड्स वगैरह हम जनरेट करते हैं। उसके बाद power of retargeting can be utilised in social media marketing, इसके ऊपर हम बहुत डिटेल में बात करेंगे गाइस। ये बड़ी इंटरेस्टिंग चीज है। ये, ये होता है कि जैसे आपकी वेबसाइट के ऊपर कुछ लोग आए, आपकी वेबसाइट पे मान लेते हैं एक मंथ में, अ, फर्स्ट जून से लेकर फर्स्ट जून से लेकर थर्टीथ जून तक कुछ लोग आए और ये सौ लोग थे जो आपकी वेबसाइट के ऊपर आए। अब इन सौ लोगों को जब ये फेसबुक के ऊपर जाएंगे तब हम इनको ऐड दिखा सकते हैं अपना। This is basically called as retargeting. बड़ी पावरफुल चीज है और यहां से कन्वर्जन बहुत ज्यादा आते हैं, तो इसकी भी हम लोग बात करेंगे। तो जब हम सोशल मीडिया मार्केटिंग की बात करते हैं गाइस, तो ये होती है सोशल मीडिया मार्केटिंग और ये सारी एक्टिविटीज हम सोशल मीडिया मार्केटिंग में करते हैं। गाइस लास्ट के कुछ वीडियोस में हम लोगों ने समझने की कोशिश करी कि digital marketing के जो अलग-अलग टाइप्स हैं, जैसे सबसे कॉमन टाइप हमारा क्या था, SEO, that is search engine optimization, वो क्या होता है। फिर हमने बात करी SMO, social media optimization, वो क्या होता है। फिर मैंने आपको एक और चीज बताई जैसे सर्च इंजन मार्केटिंग SEM, वो क्या होता है, सोशल मीडिया मार्केटिंग वो क्या होता है, फेसबुक एड्स, एफिलिएट मार्केटिंग, इन सब का हमने थ्योरेटिकल जो एक्सप्लेनेशन है और जो कॉन्सेप्ट बिल्डिंग है वो हम लोगों ने समझने की कोशिश करी। अब एक और बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है कि हम एक बार प्रैक्टिकली इन सारी चीज़ों को देख लें, मतलब इस पर्टिकुलर मॉड्यूल में हम ये समझ जाएं कि जो अलग-अलग टाइप्स ऑफ digital marketing की हमने बात करी थी वो कौन-कौन से हैं। उसके बाद जब हम आगे आने वाले मॉड्यूल्स में जाएंगे तब हम लोग हर एक टाइप को बड़ी डिटेल में तो समझने वाले ही हैं कि ये चीज़ें करते कैसे हैं, बट उससे पहले ये ज़रूरी है समझना कि जो मैंने आपको बताया SEO, right, search engine optimization, ये है क्या, राइट। तो इसको थोड़ा सा प्रैक्टिकली हम लोग देखेंगे, SEM को प्रैक्टिकली देखेंगे। एफिलिएट बड़ा ही एक इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट मैंने आपको बताया था कि एक एफिलिएट मार्केटिंग होती है जिसमें हम दूसरे के प्रोडक्ट्स या सर्विसेज को हम प्रमोट कर सकते हैं, उनको हम बेच सकते हैं और उससे हम, अ, कमीशन जो है वो अर्न कर सकते हैं, उसको मैं बताने वाला हूं आपको। तो इन सारी चीज़ों को हम लोग प्रैक्टिकली देखेंगे। तो गाइज आप यहाँ पर मेरे लैपटॉप स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं, मैंने यहाँ पर गूगल ओपन कर रखा है, right. Google is a search engine, तो यहाँ सर्च इंजन मैंने ओपन कर रखा। मैं कोई भी क्वेरी करता हूँ, आप भी बहुत सारी चीज़ें जो हैं क्वेरी करते होंगे, मैं भी कोई क्वेरी करता हूँ। जैसे मैंने यहाँ पर क्वेरी करी digital marketing.
या मैं यहाँ पर लिखता हूँ what is digital marketing, ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो क्वेरी करते होंगे what is digital marketing. अब आप देखो यहाँ पर आपको बहुत सारे रिजल्ट्स दिख रहे हैं, बहुत सारे। ये पोजीशन नंबर वन पे देखो, आपको हो सकता है आपके गूगल में जब आप जाएं तो आपको ये पोजीशन नंबर वन टू थ्री ये ना दिखाई दे, क्योंकि इसके लिए मैंने एक एक्सटर्नल प्लगइन, यहाँ पर आपको जो नंबर वन दिख रहा है राइट, यहाँ पर देखो, यहाँ पर राइट में मैं जब जा रहा हूँ ऊपर अपने ब्राउजर में तो यहाँ पर मुझे नंबर वन दिख रहा है। तो ये जो नंबर वन है ये एक एक्सटर्नल जो है प्लगइन का मैंने यूज़ किया है, एक्सटेंशन का यूज़ किया है, क्रोम एक्सटेंशन का, उसकी उसकी वजह से ये नंबर्स यहाँ पर हमें दिख रहे हैं। हो सकता है आपके लैपटॉप में, आपके कंप्यूटर में ये नंबर्स आपको ना दिखे, तो कोई परेशान होने की जरूरत नहीं। The important thing is कि जब कभी भी यूजर आता है और कोई क्वेरी करता है, जैसे मैंने यहाँ पर क्वेरी करी what is digital marketing, तो ये जो कुछ सेट ऑफ रिजल्ट्स मुझे दिखाई दे रहे हैं, यहाँ पर बहुत सारे जो रिजल्ट्स दिखाई दे रहे हैं, ये सारे हमारे ऑर्गेनिक रिजल्ट्स होते हैं। अगर किसी भी रिजल्ट के आगे आपको यहाँ पर छोटा सा ऐड नहीं दिख रहा है, वैसे अभी आप देखेंगे कुछ रिजल्ट्स के आगे आपको छोटा सा ऐड भी यहाँ पर दिखेगा, अगर ऐड नहीं दिख रहा है तो ये सारे ऑर्गेनिक रिजल्ट्स हैं। गाइज आप बिलीव नहीं कर सकते कि फर्स्ट पेज के ऊपर अगर हमारी वेबसाइट रैंक कर जाए तो कितनी ज़्यादा चांसेस हैं कि हमें बिजनेस मिले। जैसे बहुत सारे लोग हैं, जैसे मैं एक और जो है कीवर्ड यहाँ पर टाइप करता हूँ, digital marketing सर्विसेज, तो इस कीवर्ड से हमें समझ में आता है कि बहुत सारे लोग होंगे जो digital marketing की सर्विसेज लेना चाहते हैं, बहुत सारे बिजनेसेस होंगे जो digital marketing की सर्विसेज लेना चाहते होंगे, तो वो इस टाइप से कुछ कीवर्ड सर्च करते होंगे। हो सकता है अपने सिटी स्पेसिफिक भी कीवर्ड सर्च करें। तो जैसे मैंने यहाँ पर टाइप किया digital marketing services in India, तो ऐसे अगर कोई सर्च कर रहा है तो यहाँ पर हम देखते हैं कुछ वेबसाइट आ रही है, जैसे digital marketing services India dot in, ये एक वेबसाइट यहाँ पर रैंक हो रही है। जैसे ये E Z rankings dot O R G, ये एक वेबसाइट रैंक हो रही है। तो ये वेबसाइट अगर रैंक हो रही है तो गाइस क्या लग रहा है आपको, क्या इन वेबसाइट्स के ऊपर लोग क्लिक नहीं करते होंगे? अगर इन वेबसाइट्स के ऊपर लोग क्लिक करते होंगे तो इन वेबसाइट्स के ऊपर भी जाते होंगे, इनकी इन्फॉर्मेशन मिलती होगी और चांसेस ज़्यादा हैं कि इनको बिजनेस मिलता होगा। तो लोग क्यों ना अपनी वेबसाइट को ऊपर रैंक करना चाहें, लोग क्यों नहीं एफर्ट करेंगे कि उनकी वेबसाइट भी टॉप में रैंक करे? क्यों? क्योंकि वो इस एफर्ट्स को करेंगे। ऐसा कोई रीज़न नहीं है जिसमें आप सोचें कि लोग ये ट्राई ना करें कि उनकी वेबसाइट भी कुछ स्पेसिफिक कीवर्ड्स के ऊपर। ये गाइस जो यहाँ पर हम देख रहे हैं इनको हम बोलते हैं कीवर्ड्स या क्वेरीज, क्योंकि यूजर क्वेरीज कर रहा है तो हम इनको क्वेरीज बोलते हैं। हर कोई, हर बिजनेस ओनर ये चाहता है कि अगर उसकी वेबसाइट है तो वो इस तरीके से ऑर्गेनिकली रैंक करे। यही मैंने आपको समझाने की कोशिश करी थी कि अगर हम अपनी वेबसाइट को इस टाइप से रैंक कराना चाहते हैं तो रैंक ऐसे ही नहीं हो जाएगी। आपने वेबसाइट बनाई, आप रैंक करना चाह रहे हैं, नॉर्मल नहीं है कि भाई यहाँ पर कहिए digital marketing services India dot in कोई वेबसाइट अगर रैंक हो रही है तो नॉर्मली रैंक हो रही, इसने एसईओ किया है, एसईओ के एफर्ट्स किए हैं और एसईओ थोड़ा सा टाइम टेकिंग प्रोसेस है। ऐसा नहीं है कि इसमें कोई भी एक चीज़ है, कोई ऐसी ट्रिक है जो मैं आपको बताऊंगा और आपकी वेबसाइट ऊपर रैंक होने लगेगी, ऐसा नहीं होता है, क्योंकि इसमें गूगल की कुछ पॉलिसीज़ होती हैं, गूगल की कुछ गाइडलाइंस होती हैं, उन पॉलिसीज़ को, उन गाइडलाइंस को आप फॉलो करेंगे और उनके अकॉर्डिंग जब आप चेंजेस करते हैं तब आपकी जो वेबसाइट है यहाँ पर रैंक होना शुरू होती है। तो ये थोड़ी सी टाइम टेकिंग प्रोसेस है, एक दिन में नहीं होती, तीन चार पाँच महीने लग सकते हैं। ये इस बात पे भी डिपेंड करता है, बहुत ध्यान समझिएगा गाइस, ये इस बात पे भी डिपेंड करता है कि ये कीवर्ड कितना टफ है।
जैसे digital marketing services in India, अगर इसके ऊपर बहुत सारे जो लोग हैं वो अपनी वेबसाइट को रैंक कराने की कोशिश कर रहे हैं तो ये टफ हो जाता है, सिचुएशन थोड़ी सी टफ हो जाती है आपके लिए, थोड़ा सा अपनी वेबसाइट को रैंक कराना मुश्किल हो जाता है। वहीं पर अगर बहुत कम लोग इस कीवर्ड के ऊपर रैंक करना चाह रहे हैं तो हमारे पास चांसेस ज़्यादा हो जाती है, हमारे पास अपॉर्चुनिटी ज़्यादा हो जाती है, हम बड़ी आसानी से जो है अपनी वेबसाइट को रैंक करा सकते हैं। तो इस बात के ऊपर भी डिपेंड करता है, वो चीज़ें हम और डिटेल में जब हम एसईओ को पढ़ेंगे तो और डिटेल में हम लोग इस चीज़ को समझने की कोशिश करेंगे। अभी हमारा समझने का मकसद क्या है कि एसईओ की थ्रू ही ये वेबसाइट्स रैंक कर रही हैं और इनको करने के लिए हमें अपनी वेबसाइट के ऊपर और भी बहुत सारे एफर्ट्स करने पड़ते हैं, वो हम करते हैं। तो ये हो गया हमारा एसईओ। इसके बाद हमने आपको एफिलिएट मार्केटिंग के बारे में बताया था। मैंने आपको बताया था कि अमेजॉन के ऊपर अगर आपके कोई प्रोडक्ट्स हैं, ठीक है, बहुत सारे प्रोडक्ट्स आप देखते हैं अमेजॉन के ऊपर हैं, तो वहाँ पर आप उन प्रोडक्ट्स को सेलेक्ट कर सकते हो और अगर उन प्रोडक्ट्स को आप किसी तरीके से बेच पा रहे हैं तो उसका आपको कमीशन मिलेगा। यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ, देखो यहाँ पर आप देख रहे हो ये जो यूआरएल है ऊपर देखो affiliate Amazon, affiliate program Amazon dot in. तो अगर आप गूगल पे भी जाएंगे, नॉर्मली अगर आप गूगल पे जाएंगे और यहाँ पर हम लोग टाइप करते हैं अमेजॉन एफिलिएट्स, नॉर्मली आप अमेजॉन एफिलिएट्स टाइप करेंगे तो देखो ये जो पहला लिंक आ रहा है आपको अमेजॉन एसोसिएट सेंट्रल, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर आप साइन अप कर लेंगे। साइन अप मतलब बेसिक सी आप आईडी बना लेंगे और यहाँ से फिर अपने प्रोडक्ट्स आप सेलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो ये वो प्लेटफॉर्म है जहाँ से आप कुछ ना कुछ अर्निंग कर सकते हैं। तो ये मैंने अमेजॉन का, उसी तरीके से फ्लिपकार्ट का भी अगर आप देखो तो ये make money by becoming a Flipkart affiliate, मतलब फ्लिपकार्ट के ऊपर जो प्रोडक्ट हैं आप उनको प्रमोट कर सकते हैं, ठीक है। तो ये प्रोडक्ट्स को आप प्रमोट कर सकते हैं, उन प्रोडक्ट के बेसिस पे आपको कुछ कमीशन मिल सकता है। अब कमीशन ये वेरी करता है गाइज, यहाँ पर देखो इन्होंने कमीशन की भी प्रॉपर पूरी लिस्ट दे रखी है। जैसे मैं व्यू मोर पे करूंगा तो आपको पता चलेगा कितना कमीशन आपको मिल रहा है। तो कुछ चीज़ों के ऊपर बहुत अच्छा कमीशन मिल रहा है, कुछ चीज़ों के ऊपर कम कमीशन मिल रहा है। अच्छा, जैसे मोबाइल वगैरह को आप प्रमोट करते हो थोड़ा कम कमीशन मिलता है क्योंकि वो चांसेस ज़्यादा होते हैं उसके बिकने के, जो प्रोडक्ट्स इनके ज़्यादा नहीं बिकते हैं उसके ऊपर ज़्यादा थोड़ा सा कमीशन मिलता है। This is very basic, वही चीज़ यहाँ पर भी होती है। तो अगर आप यहाँ पर देखो तो ये देखो eight percent small home appliances पे एट परसेंट मिल रहा है, ठीक है। और भी अगर हम लोग देखें तो जैसे सुपरमार्केट ग्रॉसरी पे आपको यहाँ पर अठारह परसेंट का कमीशन मिल रहा है, ठीक है, डेस्कटॉप से अगर कोई खरीदता है, ठीक है। और बुक्स के ऊपर अगर आप देखो तो पाँच परसेंट का जो है कमीशन मिल रहा है। अमेजॉन के ऊपर बहुत सारी बुक्स होती है ना, जैसे मैं यहाँ पर अगर आप अमेजॉन के ऊपर आएंगे भी, मैं दिखाता हूँ आपको, अगर आप अमेजॉन के ऊपर आएंगे तो आपको यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शंस दिखेंगे, उन्हीं में से आपको एक ऑप्शन जो है बुक्स का भी दिखेगा। यहाँ पर अमेजॉन जो है बुक्स भी बेचता है, तो अगर वो बुक्स आप रिकमेंड कर रहे हैं और उन बुक्स को कोई खरीद रहा है, राइट, तो आपको कमीशन मिलता है, फाइन। तो यहाँ पर अमेजॉन जो है बहुत सारी बुक्स भी बेचता है। तो मैं यहाँ अगर आपको कोई भी बुक का नाम याद है, जैसे मैं विंग्स ऑफ फायर विंग्स ऑफ फायर, मैं एक यहाँ पर बुक का नाम लिख रहा हूँ, I believe यहाँ होनी चाहिए बुक, अगर आप ये बुक किसी को रिकमेंड करते हैं। देखो यहाँ पर जैसे है ना विंग्स ऑफ फायर, ऐसे बहुत सारी बुक्स हैं गाइस, तो अगर आप इन बुक्स को किसी को रिकमेंड करते हो, खरीदता है, तो उसका कमीशन आपको मिलेगा। इस टाइप से काम करता है। जैसे मैंने बताया था ये तो बहुत बड़े-बड़े हैं, जैसे GoDaddy, GoDaddy hosting services provide करता है, राइट, होस्टिंग, ठीक है। जब कभी आप अपनी वेबसाइट बनाते हैं तो आपको होस्टिंग की जरूरत होती है, तो होस्टिंग सर्विसेज प्रोवाइड करता है। तो इनकी होस्टिंग को भी आप लोगों को रिकमेंड करके अर्निंग कर सकते हैं। बड़ा अच्छा कमीशन होता है अगर आप होस्टिंग जो है इनकी रिकमेंड करेंगे तो लगभग फोर्टी परसेंट, फिफ्टी परसेंट तक का भी कमीशन मिलने के आपके चांस है। मैंने गोडैडी का एग्जाम्पल लिया, और भी बहुत सारी आ, जो है होस्टिंग प्रोवाइडर्स हैं जो अपना एफिलिएट जो है प्रोग्राम वो लॉन्च करके रखा हुआ है। उसके बाद गाइस मैंने आपको एड्स के बारे में बताया कि फेसबुक एड्स किस तरीके का दिखता है। तो गाइस यहाँ पर देख सकते हो मैं अपने फेसबुक में लॉगिन हूँ और आप जब स्क्रॉल करते हो, जैसे कि मैं स्क्रॉल कर रहा हूँ और यहाँ पर देखो मुझे एक ऐड दिखा, ये देखो स्पॉन्सर्ड लिखा हुआ है, मैथ्यू वुडवर्ड का एक ऐड हमें दिख रहा है। और मैं अगर स्क्रॉल करते जाऊँगा तो चांसेस हैं कि और भी मुझे एड्स दिखें। जैसे मैं और ज़्यादा स्क्रॉल करता हूँ नीचे, let's see यहाँ पर कोई मुझे एक और फेसबुक ऐड, तो ये आप चलाना सीखोगे कि किस तरीके से हम ये फेसबुक के एड्स रन कर सकते हैं, क्रिएट कर सकते हैं, कहाँ से क्रिएट होते हैं। लेट मी स्क्रॉल डाउन, ये देखो एक और मुझे आरजे मैट्रोनिक्स का जो है, मार्टिनिस का जो है एक और ऐड यहाँ पर दिखा। नीचे हम लोग आते हैं और नीचे हम लोग आते हैं, देखो ऐड पहचानने का क्या तरीका है कि आपको वो छोटा सा स्पॉन्सर्ड वहाँ पर दिखता रहता है, तो आप भी इस टाइप के एड्स बना के लोगों को दिखा सकते हो। यही digital marketing है, यही फेसबुक एड्स मार्केटिंग है। ये देखो यहाँ पर भी एक रॉय डिजिटल नाम से एक यहाँ स्पॉन्सर्ड एड्स दिख रहा है। तो ये सारे गाइज वो एड्स हैं जो आप भी क्रिएट कर सकते हो, राइट गाइज। तो पेज की मैंने बात करी थी कि फेसबुक के ऊपर पेज भी होता है आपका। तो देखो ये हमारा एक पेज है, इसका ऑप्टिमाइजेशन देखो कितना अच्छा हुआ है। यहाँ पर बैनर है, यहाँ पर प्रॉपर जो है लोगो लगा हुआ है, यहाँ पर रेटिंग्स हमें मिल रही है, यहाँ पर हमारी कंपनी के बारे में है, ठीक है, और यहाँ पर हमारी सर्विसेज के बारे में है। बहुत सारे लोग इसको लाइक्स कर लाइक करते हैं, वो सारी चीज़ें, हम कौन सी सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं, कितने लाइक्स हैं हमारे, यहाँ कोई हमसे कांटेक्ट करना चाहे तो नंबर है, मैसेज है। तो ये सारी चीज़ें हमारी ऑप्टिमाइजेशन में आती है गाइस, कि किस तरीके से हम इसका ऑप्टिमाइजेशन करते हैं। उसके बाद मैंने आपको बताया था कि पेड एड्स भी होते हैं। तो यहाँ पर जैसे मैंने टाइप कर रखा है digital marketing कोर्सेज ऊपर, तो यहाँ देखो ये आपको जो दिख रहा है ऐड, ये पेड ऐड, ये एसईओ की वजह से गाइस ऊपर नहीं आया है। इस ऐड को इस कंपनी ने रन किया है गूगल एड्स प्लेटफॉर्म के थ्रू, इसलिए यहाँ पर ये शो कर रहा है। तो हम भी अपने एड्स इस तरीके से रन कर सकते हैं। इवन अगर आप नीचे आएंगे टॉप में भी कुछ दिखते हैं, यहाँ पर अभी आपको एक दिख रहा है, बट टॉप में यहाँ चार दिख सकते हैं और नीचे भी कुछ दिखते हैं हमें। तो नीचे अगर आप आएंगे तो नीचे भी आपको कुछ एड्स दिखेंगे, बट यहाँ पर अभी नहीं दिख रहे हैं। जैसे मैं दूसरे पे आता हूँ एक बार, बाई मोबाइल कवर्स पे मैं आता हूँ, तो ये जो राइट में आपको दिख रहा है जहाँ स्पॉन्सर्ड लिखा है, ये भी एड्स हैं। इनको बोलते हैं हम लोग guys shopping ads, shopping ads, ठीक है। तो इस टाइप के एड्स भी हम क्रिएट कर सकते हैं। इस पर कोई क्लिक करेगा तो हमारी वेबसाइट के ऊपर जाएगा और फिर हमारे प्रोडक्ट्स को खरीद सकता है। और ये एड्स देखो बाई मोबाइल कवर्स यहाँ लिखा हुआ है, इस क्वेरी के ऊपर हमें ये एड्स शो हो रहे हैं, तो ये भी हम कर सकते हैं। और let's see, मैंने एक और यहाँ पर लिखा हुआ है बाई इंग्लिश, let's see एक और कीवर्ड है।
Buy best English speaking course. तो यहाँ पर देखो कोई भी ऐड नहीं दिख रहा है, बट मैं एक बार नीचे आता हूँ ये कंफर्म करने के लिए कि नीचे कोई ऐड है, नहीं है। तो गाइज मैं, मेरे पास एक और ऑप्शन है यहाँ पर, जैसे digital marketing ट्रेनिंग मैंने यहाँ टाइप करी। अब देखो यहाँ पर एक और ऐड हमें दिख रहा है, तो ये हमारे पेड एड्स है। पेड एड्स से भी बहुत ज़्यादा ट्रैफिक आता है, इससे भी आपको बिजनेस आ सकता है। अगर मैं नीचे आऊँ तो गाइज यहाँ पर आप बड़ी आसानी से देख सकते हो तीन एड्स और दिख रहे हैं हमें, जैसे ये, ठीक है, एडी एड, ये आपको एक ऐड दिख रहा है, एक ये ऐड आपको दिख रहा है और एक ये बीच में आपको ऐड दिख रहा है। तीन ऐड नीचे दिख रहे हैं, ऊपर हमें एक और ऐड दिख रहा है। तो ये फिक्स भी नहीं रहता है गाइज, ये गूगल डिसाइड करता है कि आप जो क्वेरी कर रहे हो उसके बेसिस पे आपको कितने एड्स दिखेंगे। तो गाइज जो हम लोगों ने थ्योरेटिकल कॉन्सेप्ट पढ़ा था, अभी हम लोगों ने उसकी जो थोड़ा सा प्रैक्टिकल है टच कि आखिर कौन से ऐड किस तरीके से दिखते हैं, उसको भी हम लोगों ने डिस्कस कर लिया। I believe अभी आपको थोड़ी सी क्लियरिटी हो गई होगी, जो भी हमने पिछले चार पांच वीडियोज में जो बेसिक कॉन्सेप्ट कवर करने की कोशिश करी है उनकी आपको क्लियरिटी हो गई। गाइस इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं ड्रॉप शिपिंग के बारे में। हम लोग समझेंगे ड्रॉप शिपिंग क्या है और digital marketing में ड्रॉप शिपिंग किस तरीके से यूज होती है। पहले हम लोग ये समझते हैं कि ड्रॉप शिपिंग का मतलब क्या है, ड्रॉप शिपिंग बिजनेस मॉडल क्या है और इससे किस तरीके से हम अर्निंग कर सकते हैं। सो गाइस digital marketing की फील्ड में एक टाइप जो है वो ड्रॉप शिपिंग भी है, यानी कि digital marketing को सीखने के बाद आप ड्रॉप शिपिंग भी स्टार्ट कर सकते हैं। ड्रॉप शिपिंग एक बिजनेस मॉडल है और इससे आप काफी कुछ अर्निंग कर सकते हो। बहुत सारे लोग जो हैं ड्रॉप शिपिंग कर रहे हैं। तो गाइज आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे सबसे पहले कि ड्रॉप शिपिंग होती क्या है। तो मैं सबसे पहले यही चीज आपको क्लियर कर देता हूं कि ड्रॉप शिपिंग क्या है और इसमें क्या-क्या चीजें इन्वॉल्व हैं। तो गाइज ड्रॉप शिपिंग में बेसिकली तीन लोग इन्वॉल्व होते हैं, तीन लोग, you right, you as marketer, मैं यहां पर लिखता हूं you as marketer, मैं इसको डिजिटल मार्केटर भी बोल सकता हूं, आप डिजिटल मार्केटर हैं, आप होते हैं। एक होता है सप्लायर, गाइज इसमें एक होता है सप्लायर, ठीक है, और तीसरा होता है कस्टमर जो प्रोडक्ट खरीदता है, राइट। अभी किस तरीके से काम करता है गाइज, आप करते क्या हो, you as marketer आप क्या करते हो, आप एक शॉप क्रिएट करते हो, एक ऑनलाइन शॉप क्रिएट करते हैं, एक वेबसाइट टाइप की, जैसे शॉप बड़ी आसानी से ड्रैग एंड ड्रॉप मेथड से, कोई कोडिंग वगैरह की जरूरत नहीं पड़ती है, शॉप हम क्रिएट कर सकते हैं शॉपिफाई के ऊपर। गाइस शॉपिफाई एक प्लेटफॉर्म है जिसके ऊपर हम शॉप क्रिएट कर लेते हैं, या हम इसको ऐसे समझें कि हम ई कॉमर्स वेबसाइट क्रिएट कर लेते हैं। तो हमने एक छोटी सी ई कॉमर्स वेबसाइट क्रिएट कर ली, अपनी शॉप क्रिएट कर ली हम एज मार्केटर, बट हमारे पास कोई सामान नहीं है, हमारे पास कोई प्रोडक्ट नहीं, लेकिन हमें बेचना है। तो हम क्या करते हैं, हम दूसरे सप्लायर से टाई अप करते हैं, दूसरे सप्लायर, ये भी हमें ऑनलाइन मिल जाते हैं, हम दूसरे सप्लायर से टाई अप करते हैं। बड़े जो होलसेलर्स होते हैं उनसे हम टाई अप करते हैं। जैसे बड़े होलसेलर्स क्या हैं, आपने अगर नाम सुना हो तो अली एक्सप्रेस डॉट कॉम बहुत बड़ी ई कॉमर्स वेबसाइट है, ये बल्क में प्रोडक्ट्स प्रोवाइड करती है। तो अली एक्सप्रेस डॉट कॉम ये सप्लायर्स हैं, राइट, बड़े सप्लायर्स हैं। तो आप जो है आप अपनी दुकान के लिए सप्लायर से कांटेक्ट करते हो, आप, आप उनसे बोलते हो कि अच्छा ठीक है, आपके पास बहुत सारे प्रोडक्ट्स बिक रहे हैं, चलो ठीक है, मैं आपके, आ, आपके जो बहुत सारे प्रोडक्ट्स हैं उसमें से मैं पेन को सेलेक्ट करता हूं और ये जो पेन्स हैं ये मैं अपने शॉप के थ्रू बेचूंगा।
राइट। हमने बड़े सप्लायर से बात करी कि भाई हम आपके जो पेन्स हैं वो हम अपने शॉप के थ्रू बेचेंगे। तो भाई हमारी शॉप है, केवल हमारे पास एक शॉप है, एक शोरूम टाइप का, हमारे पास कोई प्रोडक्ट नहीं है। प्रोडक्ट के लिए हमने सप्लायर से कांटेक्ट किया। अब ये प्रोडक्ट पेन मैंने उससे खरीदे, इसने हमें पेन दिए कितने के, दस रुपए के। बहुत ध्यान समझना, इसने हमें एक पेन दिया दस रुपए का। अब हमने क्या किया गाइस, हमारी जो शॉप है उसके ऊपर इस पेन को लिस्ट कर दिया, यानी ये हमारी दुकान है और हमने सप्लायर से बात कर ली। सप्लायर ने हमसे कहा हम दस रुपए में आपको एक पेन दे देंगे। तो दस रुपए का जो पेन था वो हमने यहाँ पर लिस्ट कर दिया। भाई ई कॉमर्स वेबसाइट में जैसे लिस्टिंग होती है ना गाइस, वैसे हमने यहाँ पर लिस्ट कर दिया। यहाँ पर पेन जो है मैंने लिस्ट कर दिया और इसका पैसा, इसका पैसा मैंने कितना रखा, इसका पैसा मैंने रखा पंद्रह रुपए, राइट। इसका पैसा मैंने रखा पंद्रह रुपए। तो अभी आपको कुछ चीज समझ में आ गई होगी कि दस रुपए का हमने सामान लिया, पंद्रह रुपए का यहाँ लिस्ट कराया। अगर कोई लोग यहाँ से खरीदते हैं तो हमें पांच रुपए का प्रॉफिट होगा। और यही इस बिजनेस मॉडल का मेन चीज है कि आप इस बिजनेस मॉडल से किस तरीके से अर्न करते। कुछ खर्चे भी हैं गाइस, कुछ खर्चे हैं। जैसे ये जो मैंने आपको अभी यहाँ पर लिख के दिखाया था, शॉपिफाई के ऊपर जाके आप दुकान बना सकते हो, अपनी अपनी शॉप क्रिएट कर सकते हो शॉपिफाई के ऊपर। तो शॉपिफाई भी फ्री नहीं है, थोड़ा बहुत आपसे कुछ अमाउंट लेता है, दो हज़ार बाईस सौ का मंथली रेंटल टाइप का रहता है, लेता है कि भाई आप जो है इस प्लेटफॉर्म के ऊपर अपनी दुकान बना सकते हो, अपनी वेबसाइट बना सकते हो, उसका वो कुछ चार्ज आपसे लेता है। तो कुछ थोड़ा बहुत खर्चा है और यहाँ से जो आप प्रॉफिट करते हो उसी से वो सारे खर्चे आप मैनेज करते हो। तो प्रॉपरली एक बिजनेस टाइप का है। तो यहाँ पर हम लोग क्या करते हैं, अपना स्टोर क्रिएट करते हैं। और ये सप्लायर्स भी, इनको ज्यादा ढूंढने की जरूरत नहीं है गाइस, ये सप्लायर्स भी ऑनलाइन अवेलेबल हैं, ये सारे सप्लायर्स ऑनलाइन अवेलेबल हैं, आप इनको ढूंढ सकते हैं ऑनलाइन। मैं बता दूंगा आपको किस तरीके से आप ढूंढेंगे जब हम आगे चलेंगे। अभी हम समझ रहे हैं कि ये मॉडल क्या होता है। तो हम सप्लायर्स को भी ढूंढते हैं और इनसे कॉन्टेक्ट करते हैं और जो भी प्रोडक्ट हम बेचना चाहते हैं वो प्रोडक्ट यहाँ से सेलेक्ट करते हैं। देखो सिलेक्शन में भी प्रोजेक्ट, प्रोडक्ट जो है उसके सिलेक्शन में भी हमें बहुत ध्यान रखना होगा कि हमें किस टाइप के प्रोडक्ट्स जो हैं वो सेलेक्ट करने हैं, किस टाइप के प्रोडक्ट्स बिक, बिक सकते हैं। प्रोडक्ट हमने यहाँ से सेलेक्ट किया, थोड़ा सा उसमें हमने अपना अमाउंट ऐड करके यहाँ पर हमने लिस्ट करा दिया। अब देखो दुकान में हमारे सामान आ गया, किसी भी चीज़ की हमें टेंशन की जरूरत नहीं है, इन्वेंट्री मैनेज करने की जरूरत नहीं है, वेयर हाउस किस तरीके से जो है शिप होगा प्रोडक्ट, मतलब कस्टमर अगर कोई खरीदता है तो वो भी किस तरीके से, कोई भी हेडेक हमें लेने की जरूरत नहीं है। बस हमने क्या काम किया, हमने प्रोडक्ट को यहाँ से सेलेक्ट किया, उस प्रोडक्ट को यहाँ पर लिस्ट करा दिया, यानी प्रोडक्ट को यहाँ पर शो करा दिया। अब प्रोडक्ट यहाँ पर अवेलेबल है। अब हमें इसको बेचने की जो है टैक्टिक्स यूज करनी। तो बेचने की जो टैक्टिक्स है गाइस, वो हम टैक्टिक्स यूज करेंगे फेसबुक एड। हम लोग फेसबुक के ऊपर एड चलाते हैं कि देखो हमारे पास ये पेन है, आप चाहो तो खरीद सकते हो। तो यहाँ पर हम लोग एड्स रन करते हैं, जो हम लोग सीखेंगे फेसबुक के एड्स। तो देखो digital marketing यहाँ इंप्लीमेंट हो रही है इस बिजनेस मॉडल में। तो हम यहाँ पर फेसबुक एड्स चलाएंगे और जब फेसबुक एड्स चलेगा तो लोग इस पेन को खरीदेंगे। अब जैसे ही लोग खरीदेंगे तो क्योंकि आपके पास तो पेन है नहीं, आपने केवल लिस्ट कराया, अभी ये पेन आपके पास भी नहीं है, आपकी इन्वेंट्री में भी नहीं है, आपकी शॉप में कहीं कुछ कुछ भी फिजिकल प्रेजेंस नहीं है, आप तक पेन आए नहीं, आपने ऐसे खरीदा, आप तक पेन आए नहीं, पेन वहीं पर है।
ठीक है, इससे बात हुई केवल कि दस रुपए में ये आपको पेन दे देगा। अब जब यहाँ से ऑर्डर प्लेस होता है, जैसे ही कस्टमर ऑर्डर करता है, तीसरी जो एंटिटी है इसमें वो कस्टमर है। अब कस्टमर क्या करता है, ट्रैफिक के थ्रू यानी फेसबुक ऐड के थ्रू जो भी आपने सोर्स लगाए हैं ट्रैफिक लाने के अपने स्टोर के ऊपर, उसके थ्रू कस्टमर आपके स्टोर के ऊपर आता है। स्टोर के ऊपर ये प्रोडक्ट उसे दिखेगा, इस प्रोडक्ट को वो खरीदेगा। कितने में खरीदेगा गाइस? पंद्रह रुपए में। तो पंद्रह रुपए आपको मिलते हैं, ठीक है। आप इन पंद्रह रुपए में से दस रुपए जो इसके साथ आपका जो है कॉन्ट्रैक्ट हुआ था, जो ये म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग या एग्रीमेंट हुआ था, उसके बेसिस पे ये आप क्या करते हो कि आप दस रुपए इसको फॉरवर्ड कर देता है और ये इसके पास जो पेन पड़ा हुआ था वो इसको पैक वैक करके इस कस्टमर के जो शिपिंग एड्रेस है उस पे भेज देता है। तो आपकी हेडेक क्या है? कुछ नहीं, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल जीरो हेडेक है आपकी। केवल आपको अपनी शॉप बनानी है, शॉप के ऊपर इस बात का ध्यान रखना है कि किस टाइप से जो है हम सप्लायर्स के प्रोडक्ट को चुने, कौन से ऐसे यूनिक प्रोडक्ट चुने जो बिक सकते हैं। बहुत सारे, बहुत सारे ऐसे प्रोडक्ट्स हैं, जो है टॉयज हो सकते हैं, कोई घर के सामान हो सकते हैं, बॉटल्स हो सकती हैं, इस टाइप के पेन हो सकते हैं, कारपेट हो सकती है, चेयर्स हो सकते हैं, बहुत सारी ऐसी चीजें हो सकती हैं जो आप सेलेक्ट कर सकते हो। बट आपको ध्यान रखना है कि आपका स्टोर एक टाइप के प्रोडक्ट का हो। जैसे अगर आप स्टेशनरी बेच रहे हो तो स्टेशनरी ही चीजें वहाँ पर हों, स्टेशनरी की ही चीजें हों। ऐसा ना हो कि आप स्टेशनरी भी बेच रहे हो, उसके साथ साथ आप जो है हाउस होल्ड आइटम्स भी बेचने लगे। तो ये थोड़ा सा चीजें हमें ध्यान रखनी पड़ेंगी कि एक ही टाइप का स्टोर हो और उस स्टोर के ऊपर अब आपकी लड़ाई है ट्रैफिक लाने की, यानी लोगों को स्टोर के ऊपर लाने के लिए। तो उसके लिए हम क्या करते हैं, एड्स रन करते हैं। एड्स रन करेंगे तो बहुत सारे लोग जो हैं हमारे स्टोर के ऊपर आएँगे। जब लोग स्टोर के ऊपर आएँगे तो सामान खरीदेंगे, जितने का मैंने लिस्ट किया उतने का सामान खरीदेंगे। हमने तो कम का खरीदा था, वही हमारा प्रॉफिट है। और लेकिन ये देखने में तो आपको बड़ा आसान मॉडल लग रहा है, बड़ा ईजी टू अंडरस्टैंड लग रहा है, बट ये सारी चीजें थोड़ी सी कॉम्प्लेक्स होती हैं। यहाँ से प्रोडक्ट का सेलेक्ट करना, फेसबुक के ऊपर एड रन करना, अगर आप फेसबुक में एड रन करने में एक्सपर्ट नहीं है या एड रन करना आपको नहीं आता है, वो स्किल सेट नहीं है, तो आप क्या करोगे, यहाँ पे सारा पैसा आप वेस्ट कर दोगे, तो आपका सारा अमाउंट वेस्ट हो जाएगा। हमें वो तो करना नहीं, प्रॉपरली हमें एड्स रन करना है जिससे ट्रैफिक आए, सामान खरीदें और यहाँ से पांच रुपए का हमें प्रॉफिट होगा। तो ये एक सिस्टम है, राइट। जैसे मैंने बताया सप्लायर्स बहुत सारे हैं। तो यहाँ पर आप देख रहे हो यही चीज यहाँ पर मैंने डायग्राम से एक्सप्लेन करने की आपको कोशिश करी हुई है। ये जो आप यहाँ पर देख रहे हो कि इसमें कितने लोग होते हैं, कस्टमर होता है जो वो पंद्रह रुपए का हमारा सामान खरीद रहा था। ये स्टोर था हमारा जो हम शॉपिफाई के ऊपर बनाएँगे अपना स्टोर, ठीक है। और ये सप्लायर था जो हमें पेन को सप्लाई कर रहा था। हम इसे होलसेल रेट में खरीदते हैं और हम इसे रिटेल रेट में बेचते हैं और यही गैप हमारा प्रॉफिट होता है। बट ये मॉडल तब सक्सेसफुल है जब आपको digital marketing आती हो, यानी digital marketing को कहां अप्लाई करना है उसमें एक तरीका हमारे पास ड्रॉप शिपिंग भी है। यानी अगर हमें digital marketing आती है, अगर हमें फेसबुक एड्स आते हैं, ये सारी चीजें अगर हमें चलानी आती हैं, तो हम ड्रॉप शिपिंग कर सकते हैं और वहां से कुछ अर्निंग कर सकते हैं। गाइस बहुत सारे ऐसे स्टोर्स हैं, ऐसी ऑनलाइन शॉप्स हैं जो केवल और केवल ड्रॉप शिपिंग मॉडल पे चल रही हैं, क्योंकि इसमें हेडेक नहीं है। मतलब इन्वेंट्री मैनेज करने का, पेमेंट का, बहुत सारा वेयर हाउस वाला जो स्टफ होता है वो सारी चीज़ें, ये सब कुछ नहीं करना। फिजिकली आपके हाथ में प्रोडक्ट आता ही नहीं है, बस एक चीज़ के ऊपर आपको स्किल लगानी है पूरी की पूरी कि जो आपने स्टोर बना दिया उस पर कैसे ज़्यादा से ज़्यादा और इफेक्टिव और बड़ा एक्यूरेट जो है ट्रैफिक आप ला सके। जो लोग स्टेशनरी में जो है इंटरेस्ट रखते हैं, अगर आपका स्टेशनरी से रिलेटेड, तो उस तक आप लोगों को ला सके। तो गाइज इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। गाइस इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं digital marketing को इंडिया के कॉन्टेक्स्ट में हम किस तरीके से समझ सकते हैं, इंडिया में जो digital marketing को किस तरीके से इमर्ज कर रही है, क्या स्कोप है, अभी अपॉर्चुनिटीज वगैरह हम लोगों ने ये सारी चीज़ें कवर करी, स्कोप भी digital marketing का कवर किया, लेकिन थोड़ा सा इसको हम इंडिया के कॉन्टेक्स्ट में लेकर समझते हैं कि आखिर digital marketing इंडिया में किस तरीके से इवॉल्व होने वाली है और किस तरीके से digital marketing इंडस्ट्री जो है वो इंडिया में ग्रो करने वाली है। गाइस digital marketing इंडिया में बहुत तेजी से ग्रो कर रही है, बहुत तेजी से ग्रो कर रही है। और जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया था कि यहाँ पर अभी भी स्किल्ड डिजिटल मार्केटर्स की कमी है, जो बहुत सारी कंपनीज को लग रहा है, राइट। बहुत सारी कंपनी जो डिजिटल मार्केटर्स की अभी जिनको ज़रूरत है, बट उनके पास डिजिटल मार्केटर्स है नहीं, और हैं भी तो स्किल्ड डिजिटल मार्केटर्स नहीं है। यानी इंडिया में अभी भी स्किल्ड डिजिटल मार्केटर्स की कमी है। स्कोप बहुत ज़्यादा है, स्कोप के रीजंस बहुत ज़्यादा हैं। अगर हम बात करें, जैसे यहाँ पर आप देखेंगे कुछ पॉइंट्स आपको दिखेंगे कि why future of digital marketing in India is very bright. मैं कह रहा हूं कि digital marketing का फ्यूचर जो इंडिया में वो बहुत ब्राइट है, बट क्यों? पहली बात तो ये कि people are getting aware of digital marketing and the power of digital marketing in India. पहले लोग ई कॉमर्स इंडस्ट्री पे इतना बिलीव नहीं करते थे, लोग ई कॉमर्स से रिलेटेड इतनी शॉपिंग नहीं करते, मतलब लोग जो है ऑनलाइन प्रोडक्ट्स नहीं खरीदते थे, ऑनलाइन सर्विसेज नहीं लेते थे, ऑनलाइन बुकिंग्स नहीं करते थे। आज आप देखिए अपनी डे टू डे लाइफ में कि आप कितनी बार ओला को बुक करते हैं, कितनी बार ऊबर को बुक करते हैं, बट क्या ये पहले चीज़ें थी? आज के टाइम में जो हमारे फूड डिलीवरी प्लेटफॉर्म्स हैं, स्विगी है, जोमैटो है, ये कितने पॉपुलर हो गए, क्या ये पहले थे? क्या इंडियंस पहले इन चीज़ों पे बिलीव करते थे? क्या इंडियंस पहले कभी कोई जो क्लॉथिंग से रिलेटेड चीज़ें हैं, एसेसरीज हैं, घड़ी है, मोबाइल कवर्स है, ये सारी स्टेशनरी की चीज़ें, ये क्या सारी चीज़ें वो ऑनलाइन मंगाते थे? नहीं। अब लोगों ने चीज़ों को ऑनलाइन मंगाना शुरू कर दिया। लोग बिलीव करने लगे हैं कि इंटरनेट मार्केटिंग नाम की भी कोई चीज़ होती है। ये तो मैंने आपको कंज्यूमर एंड पे बताया, मतलब वो एंड कंज्यूमर जो digital marketing का रिजल्ट देख रहा है, वो एंड कंज्यूमर जो ई कॉमर्स से चीज़ें खरीद रहा है, अभी भी बिजनेसेस जो थे वो बहुत ज़्यादा जो है digital marketing को फॉलो नहीं कर रहे थे, बहुत ज़्यादा digital marketing के ऊपर ट्रस्ट नहीं करते थे। बट पिछले कुछ 2-3 सालों में बिजनेसेस ने भी digital marketing के ऊपर बहुत ज़्यादा ट्रस्ट करना स्टार्ट कर दिया। उनको लगा कि अगर उनका जो annual marketing spend for example 1 crore रुपए है, तो उसमें से उन्हें कुछ शेयर जो है वो digital marketing वाले डिपार्टमेंट को देना पड़ेगा।
मार्केटिंग बिना digital marketing के आज नहीं हो सकती, ये चीज़ लोगों को समझ में आने लगी। अब ये जो सारी चीज़ें हैं, लोगों का जो है नज़रिया बदला, लोगों ने जो ट्रेडिशनल मार्केटिंग है लोगों ने उसको छोड़ा, राइट, उसके, उसको भी पैरेलली करते गए और साथ ही साथ उन्होंने digital marketing को भी जो है अपनाया, digital marketing को भी स्टार्ट किया। तो ये जो लोगों का ट्रस्ट है इसने क्या किया, इसने मार्केट में एकदम से बहुत ज़्यादा डिजिटल मार्केटर्स की जो रिक्वायरमेंट है उसको क्रिएट कर दिया, नीड क्रिएट कर दिया। अब मार्केट में उतने ज़्यादा लोग तो थे नहीं, स्किल्ड लोग थे नहीं, लोगों को एड्स चलाने आते नहीं थे, लोगों को ई कॉमर्स समझ में नहीं आता, लोगों को नहीं समझ में आ रहा था कि प्रोडक्ट्स ऑनलाइन कैसे बेचे जा सकते हैं। बट बिजनेसेस ने क्योंकि इस चीज़ को समझा तो वो अपने बिजनेसेस को ऑनलाइन ले जाने लगे। जब लोग अपने बिजनेसेस को ऑनलाइन ले जाने लगे, जैसे किसी की भी छोटी सी शॉप है तो उसने भी अपनी छोटी सी वेबसाइट बना ली। बट वेबसाइट बनाने से क्या होगा, मैंने पिछले वीडियोस में आपको बताया, वेबसाइट बनाने से कुछ नहीं होगा। इंडिया में बहुत सारे लोगों ने वेबसाइट बना दी, बट उसको मार्केट भी तो करना है, लोगों को वेबसाइट तक लाना भी तो है। वो कैसे आएगा? वो आएगा एसईओ से वेबसाइट तक हमारी, या वो आएगा गूगल एड्स से, फेसबुक एड्स से, पेड एडवर्टाइजमेंट के थ्रू वो हमारी वेबसाइट के ऊपर आएगा। तो ये जो सारी चीजें बनती गई, ये सारी चीजें इस तरफ इंडिकेट कर रही हैं कि फ्यूचर जो है इंडिया के अंदर digital marketing का वो बहुत ही ज्यादा ब्राइट है। और कुछ पॉइंट समझते हैं हम लोग। ये तो मैंने पहला पॉइंट बताया। अब गवर्नमेंट भी इसमें जो है पार्टिसिपेट कर रही है। गवर्नमेंट ने भी बहुत सारे जो है इनिशिएटिव लिए, जैसे डिजिटल इंडिया कैंपेन गवर्नमेंट ने शुरू किया। तो ये जब गवर्नमेंट इनिशिएटिव लेती है तो इंडियंस की मेंटेलिटी इस टाइप की है कि जब कोई चीज गवर्नमेंट बैक्ड होती है, किसी चीज पे गवर्नमेंट का ठप्पा लग जाता है कि गवर्नमेंट इस चीज को प्रमोट कर रही है, तब इंडिया की जो पॉपुलेशन है वो और ज्यादा ट्रस्ट करने लगती है, या इंडियन पॉपुलेशन की एक मेंटेलिटी है। यही रीजन था कि जब गवर्नमेंट ने डिजिटल इंडिया को प्रमोट करना शुरू किया तो यहाँ के जो पॉपुलेशन है, यहाँ के जो लोग हैं, उन्हें भी और ज्यादा विश्वास होने लगा कि डिजिटल इंडिया होने वाला है, यानी कि बिजनेसेस जो है डिजिटली प्रमोट किए जा सकते हैं। बहुत सारे बिजनेसेस को जो डिजिटली, अ, स्टैब्लिश होना चाहते हैं या digital marketing करना चाहते हैं, अब उनको बेनिफिट मिलने वाला है। तो ये दूसरा रीजन था जो इस तरफ पॉइंट करता है कि digital marketing का फ्यूचर इंडिया में बहुत ज्यादा है। तीसरी चीज देखो, institutions and universities are recognizing the power of digital marketing and working on the course for the same. बहुत सारी यूनिवर्सिटीज ने, बहुत सारे प्रोग्राम्स ने, इंस्टीट्यूशंस ने आज के टाइम में क्या किया कि digital marketing को एज अ सब्जेक्ट इंट्रोड्यूस कर दिया। बहुत सारी स्टेट लेवल की यूनिवर्सिटीज हैं, बहुत सारी डीम्ड यूनिवर्सिटीज हैं, जिन्होंने अपने करिकुलम में, अपने सिलेबस में, अपने कोर्स में, चाहे वो, अ, मान लेते हैं कि जैसे कि कोई अगर बीबीए का कोर्स है या एमबीए का कोर्स है, तो अब उसमें एक सब्जेक्ट digital marketing का भी आ गया। यानी जो लोग एमबीए इन मार्केटिंग कर रहे हैं उनके पास एक अपॉर्चुनिटी और थी कि वो digital marketing भी सीखें। तो यूनिवर्सिटीज ने, अ, जो एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस हैं उन्होंने इस बात को समझा कि ये एक बहुत ही कंपलसरी सब्जेक्ट आज के टाइम में बहुत ही कंपलसरी सब्जेक्ट बन गया है, हम इसको इग्नोर नहीं कर सकते। लो-, तो जो यूनिवर्सिटीज हैं उन्होंने अपने सिलेबस में भी इसको इंक्लूड किया। अब जब ये सिलेबस में इंक्लूड हो गया तो हमें समझ में आ गया कि ये एक ऐसी मार्केटिंग की टैक्टिक है, ऐसी मार्केटिंग की फील्ड है, ऐसी मार्केटिंग का सब पार्ट है जिसको आज मार्केटिंग में किसी भी तरीके से इग्नोर नहीं किया जा सकता। जब यूनिवर्सिटीज इसको अपने करिकुलम में लेकर आ रही हैं, इसका मतलब इसका फ्यूचर बहुत ज्यादा ब्राइट है।
Next, reach of internet to remote locations of India. मैंने पहले भी आपको बताया कि digital marketing जो है वो हर तरीके से इंटरनेट से जुड़ी हुई है। मतलब digital marketing कहें या हम इंटरनेट मार्केटिंग कहें या हम ऑनलाइन मार्केटिंग कहें, ये तीनों ही चीजें एक हैं। अब जब जो इंटरनेट है उसकी रीच जब इंडिया के रिमोट लोकेशंस में, जहाँ पर आज के टाइम में बहुत सारी ऐसी चीजें नहीं पहुँच पा रही है, ट्रांसपोर्ट वगैरह बहुत प्रॉपर नहीं पहुँच पा रहा है, एयरपोर्ट की फैसिलिटी नहीं है, वहाँ पर भी आज की डेट में जो है इंटरनेट पहुँच रहा है। तो जहाँ पर इंटरनेट है वहाँ पर लोग इंटरनेट को यूज करके जो अपने बिजनेसेस हैं उनको डिजिटली प्रमोट कर रहे हैं। बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो ब्लॉगिंग कर रहे हैं, बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो ऑनलाइन आर्टिकल लिख रहे हैं, बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स हैं, लोग हैं जो यूट्यूब के ऊपर वीडियोस बना रहे हैं और बहुत ज़्यादा उससे अर्निंग कर रहे हैं। अगर आप इसको गूगल पे सर्च करेंगे तो आप देखेंगे बहुत सारे ऐसे वीडियो क्रिएटर्स हैं जो जिनके पास कोई भी नॉलेज, बहुत सारे ऐसे टीचर्स हैं जिनके पास कोई भी नॉलेज है, तो वो क्या कर रहे हैं, वो कैमरे के सामने आके ऑनलाइन वीडियोस रिकॉर्ड कर रहे हैं और उसके बाद वो यूट्यूब के ऊपर उसको अपलोड कर रहे हैं। किसी भी टाइप के किसी के अंदर स्किल है तो उसको यूट्यूब के ऊपर अपलोड कर रहा है। ये क्या है, ये कैसे पॉसिबल हुआ, ये डिजिटलाइजेशन किस तरीके से पॉसिबल हुआ? अब यूट्यूब के ऊपर अगर वो वीडियोस अपलोड कर रहे हैं तो लोग उनको देख रहे हैं, वहां मार्केटिंग हो रही है, बहुत सारी चीजें हो रही हैं। तो यही सारी चीजें घूम फिर के digital marketing. ये तो मैंने आपको एक एग्जाम्पल रिमोट लोकेशन का दिया। digital marketing केवल रिमोट लोकेशन या छोटे शहरों तक नहीं है, बड़ी-बड़ी कॉर्पोरेट्स, जो बड़ी-बड़ी कंपनी, जैसे मैंने जब मैं जॉब वाली बात कर रहा था आपसे कि कौन सी कंपनीज हैं, कौन सी ऐसी एमएनसीज हैं जो digital marketing की फील्ड में जॉब प्रोवाइड करती हैं, तब मैंने आपको ये बात बताई थी कि एसेंचर, विप्रो, आईबीएम, टीसीएस ऐसी बड़ी कंपनीज, कॉग्निजेंट ऐसी बड़ी कंपनीज, इंडिया की टॉप एमएनसीज जो IT field में टॉप एमएनसीज मानी जाती हैं, वो एमएनसीज आज के टाइम में digital marketing से जुड़ी जो स्किल्स हैं उसके लिए लोगों को हायर कर रही हैं क्योंकि उनके पास प्रोजेक्ट है। तो अगर हम देखें, मेरा जो बताने का मतलब था वो ये था कि इंडिया में किसी भी लेवल पर, किसी भी टाइप ऑफ बिजनेस के लिए, किसी भी टाइप ऑफ कंपनी के लिए, आज के टाइम में किसी और टाइप ऑफ सिटी के लिए आज के टाइम में digital marketing का स्कोप है। क्योंकि हम ये जो वीडियो देख रहे हैं ये इंडिया के कॉन्टेक्स्ट में थोड़ा सा है। इंडिया में इंटरनेट आज के टाइम में इतना ज़्यादा सस्ता हो गया है और यहाँ की पॉपुलेशन इतनी ज़्यादा है, इंडिया की पॉपुलेशन इतनी ज़्यादा है, यहाँ पर स्कोप बहुत है, यहाँ पर स्कोप बहुत है। आप कोई भी चीज़, मतलब बहुत सारे जो बाहर की कंट्रीज हैं, बाहर की कंपनी है, आज वो इंडिया को एम कर रही हैं, तो अपने प्रोडक्ट, अपनी सर्विसेज इस चीज़ को ध्यान में रख के लॉन्च कर रही हैं कि उन्हें इंडिया में उस चीज़ को बेचना है, उन्हें अपने प्रोडक्ट को या सर्विस को इंडिया में बेचना है। क्यों? क्योंकि यहाँ पॉपुलेशन है, यहाँ वो कंजम्पशन हो सकता है, यहाँ के लोग उस चीज़ को एब्जॉर्ब कर सकते हैं, राइट। तो यहाँ पर इंटरनेट भी बहुत ज़्यादा सस्ता है और इसी वजह से digital marketing की अपॉर्चुनिटी भी बहुत ज़्यादा बढ़ गई। क्योंकि देखो, इंटरनेट सस्ता होने का मतलब क्या है, सब तक इंटरनेट पहुंच रहा है, सब तक इंटरनेट पहुंच रहा है और अब हमें कोई अपने प्रोडक्ट या सर्विस के बारे में बताना है तो क्योंकि इंटरनेट सब तक है तो हम आसानी से इंटरनेट को एज अ माध्यम यूज करके, एज अ मीडियम यूज करके हम अपना एड उन तक पहुंचा सकते हैं। ये पूरा सिस्टम है जो इंडिया में digital marketing के स्कोप को और ज़्यादा ब्राइट करा और ये कोई चीज़ अभी रुकने वाली नहीं है गाइस, क्योंकि आप देख रहे हैं जैसे इंटरनेट इतनी तेज़ी से पहुँच रहा है और रिमोट लोकेशन में पहुँच रहा है, लोगों को और आसानी से इंटरनेट अवेलेबल हो रहा है और ये जो नंबर्स हैं कि इंटरनेट यूजर्स इंडिया में कितने हैं, day to day day to day बढ़ते जा रहे हैं। तो जैसे जैसे नंबर्स बढ़ते जाएँगे वैसे वैसे हमारे प्रोडक्ट, हमारे सर्विस के बारे में जो इन्फॉर्मेशन है उसका स्कोप बढ़ता जाएगा, वो इन्फॉर्मेशन ज़्यादा से ज़्यादा रिलेवेंट से रिलेवेंट लोगों तक पहुंचती रहेगी। तो ये था हमारा फिफ्थ पॉइंट। और उसके बाद हम बात करते हैं investment of Facebook like giants into Jio. Jio और फेसबुक ने कुछ आपस में कोलैबोरेट किया है। फेसबुक ने कुछ अमाउंट, बहुत ही हैवी अमाउंट जो है जियो में इन्वेस्ट किया है। अब ये दो इतनी बड़ी टेक्निकल कंपनीज, राइट, फेसबुक जैसा विजन और जियो जैसी इंडिया में जो रीच है, अगर ये आपस में मिल जाएँगे तो digital marketing का तो स्वरूप ही बदल जाएगा, राइट। तो आप देख रहे हो किस तरीके से जो ग्लोबल कंपनीज हैं, फेसबुक जो मतलब वर्ल्ड लेवल की जायंट है, मतलब ये कोई ऐसी कंपनी नहीं है जो किसी एक कंट्री लेवल पे ऑपरेट करती है, वर्ल्ड लेवल, ग्लोबल लेवल पे ऑपरेट करने वाली कंपनीज हैं। मतलब वर्ल्ड की जिसके पास 50% पॉपुलेशन जिस प्लेटफॉर्म को वर्ल्ड की यूज कर रही हो, आप समझ सकते हो वो प्लेटफॉर्म आज के टाइम में कितना पावरफुल होगा। और ऐसे प्लेटफॉर्म का इंडिया की सबसे बड़ी टेलीकॉम कंपनी में इन्वेस्ट करना which is जियो, ये बहुत ही बड़ी अपॉर्चुनिटी है कि कितनी ही नई चीजें आगे टाइम में आने वाली हैं, क्योंकि ये फेसबुक और जियो आपस में कोलैबोरेट कर रहे हैं। अगर फेसबुक का अपॉर्चुनिटी ना दिखती तो वो जियो में इतना बड़ा इन्वेस्टमेंट ना करता। फेसबुक का विजन और जियो की जो इंटरनेट प्रोवाइड करने की फैसिलिटी इंडिया में है, या जो यूजर का बेस जियो ने बना लिया शुरुआत में फर्स्ट मूवर्स एडवांटेज लेके डेटा को सस्ता करके, उसका अब फेसबुक जैसी और बड़ी जो कंपनीज है, माइक्रोसॉफ्ट जैसी कंपनीज अब इस चीज का फायदा उठाएँगी और बहुत सारा जो पैसा है वो अब जियो में इन्वेस्ट होगा। तो अगर पैसा इन्वेस्ट होगा तो नए वेंचर्स भी आएँगे, बहुत सारे प्लेटफॉर्म्स आएँगे। जियो ने ही अपने बहुत सारे प्लेटफॉर्म्स जो हैं वो लॉन्च कर दिए हैं। जैसे हम बात करें जियो मार्ट की, तो ये सारे जो प्लेटफॉर्म्स लॉन्च हो रहे हैं, जैसे जैसे प्लेटफॉर्म्स लॉन्च होंगे वैसे वैसे डिजिटल मार्केटर्स की नीड और ज़्यादा बढ़ती जाएगी, digital marketers, skill digital marketers की ज़रूरत मार्केट में होती जाएगी। उसके बाद इट इज़ अफोर्डेबल, जैसे मैंने ये चीज़ आपको पहले ही बताई है कि digital marketing अफोर्डेबल है, बहुत ज़्यादा हमें पैसे की ज़रूरत नहीं है। Businesses equipped with digital marketing are generating enormous amount of revenue. आज के टाइम में भी वो बिजनेसेस जिन्होंने digital marketing को अडॉप्ट कर लिया, जो digital marketing को प्रैक्टिस कर रहे हैं, वो आज के टाइम में भी बहुत अच्छा रेवेन्यू जनरेट कर रहे हैं, बहुत अच्छा आरओएस जनरेट कर रहे हैं, यानी कि जो उनका एड स्पेंड है, जो वो पेड कैंपेन चला रहे हैं, पेड एड स्पेंड कर रहे हैं, उसके ऊपर वो बहुत अच्छा रेवेन्यू जनरेट कर रहे हैं। सो गाइज ये एक फाइनल वीडियो है इस पर्टिकुलर मॉड्यूल का, जहाँ पर बेसिकली हम लोगों ने, अ, जो है बात करी कि इंडिया में जो digital marketing है उसका स्कोप क्या है। जॉब वगैरह के पॉइंट ऑफ व्यू से, कंपनीज वगैरह के पॉइंट ऑफ व्यू से मैं आपको पहले ही बता चुका था, बट ये जरूरी है आज के टाइम में समझना कि अगर आज आप समझ रहे हो कि digital marketing का पीक आ गया है, तो अभी भी digital marketing का पीक नहीं आया, ये पीक भी अभी आने में बहुत टाइम है। यानी अभी ग्राफ ऊपर की तरफ ही बढ़ रहा है। तो digital marketing में अगर आप राइट टाइम पे एंटर हो जाते हैं, यानी राइट टाइम पे, तो एक दो साल के अंदर आपके पास ऐसी स्किल्स होंगी कि जब मार्केट पीक पे होगी, जब डिजिटल मार्केटर्स की बहुत, आज भी डिजिटल मार्केटर्स की बहुत ज्यादा डिमांड है, बट प्रॉब्लम क्या है, स्किल्ड लोग हैं नहीं। तो गाइज एक और चीज मैं आपको बता देता हूं, जब कभी भी डिमांड बढ़ती है और स्किल कम होती है, राइट, मतलब स्किल्ड लोग कम होते हैं और डिमांड बढ़ती है, उस केस में उस स्किल के पैसे बहुत ज्यादा हो जाते हैं। ये मैं थोड़ी सी जॉब के पॉइंट ऑफ व्यू से आपको बता रहा हूँ, एक बहुत ही जनरल सी चीज है कि जब कभी भी किसी चीज की डिमांड बढ़ेगी, राइट, जैसे मैंने माना डिजिटल मार्केटर्स की डिमांड बढ़ रही है बट डिजिटल मार्केटर्स के स्किल वाले लोग कम हैं, तो क्या होगा, लोग जो तीस हजार रुपए मंथली दे सकते थे अब वो कह रहे हैं मेरे को मैं fifty thousand rupees per month दे दूंगा, मैं eighty thousand rupees per month दे दूंगा। तो जब कभी भी कोई स्किल जो बहुत रेयर, मतलब परफेक्ट स्किल लोगों में है नहीं, बट उसकी डिमांड बहुत ज्यादा है, ऐसे में जो जॉब अपॉर्चुनिटीज हैं, जो पेइंग कैपेसिटी है ओनर की हम मान लें यहाँ पर, या जो जॉब प्रोवाइडर है उसकी जो पेइंग कैपेसिटी है वो काफी बढ़ जाती है, क्योंकि अभी भी स्किल्ड लोग मार्केट में नहीं है। यही सारे रीजन है, इन सारे रीजंस को अगर हम कंपाइल करें, जो शुरुआत के कुछ वीडियोस में हम लोगों ने समझा, उसके बाद मिड के कुछ वीडियोस में भी हम लोगों ने थोड़ा जॉब वगैरह के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करी, और इस वीडियो में हमने समझा, ये सारी चीजें इस तरफ इंडिकेट करती हैं कि digital marketing का फ्यूचर इंडिया में बहुत ब्राइट है। गाइस इस पर्टिकुलर वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then good bye.